इस वीडियो में एक नया चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं क्लास 9 फिस्ट्री का चाप्टर नाजिजम एंडी राइज ओफ हिटलर काफी अवेटेट चाप्टर था बहुत दिनों से बच्चे कमेंट्स कर रहे थे इस चीज के लिए कि नाजिजम वाला चाप्टर स्टार्ट कीजिए तो लीजिए हमने नाजिजम वाला चाप्टर ले आये हैं अभी बेसिकली क्या है यह जो पार्ट होने वाला यह जो वीडियो होने वाला है यह है एक introductory video है जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि basic idea क्या है इस chapter में हम क्या पढ़ने वाले हैं ठीक है तो this is going to be a introduction video जिसमें हम introduction देखेंगे कि क्या-क्या है इस chapter में content wise सबसे पहली चीज क्या है कि अगर आप history पढ़ते हैं और Hitler का नाम हर बच्चे ने सुना है तो उस sense में एक interesting chapter हो जाता है कि चलो Hitler के बारे में जानेंगे Hitler ने क्या किया वो जानेंगे तो हम वो सारे perspective देखेंगे Hitler कौन थे क्या किया उन्होंने ये सारी चीज उसी के साथ साथ उनकी ideology उन्होंने कैसे power में आए ठीक है क्या current थे क्या favorable conditions थी क्या unfavorable conditions थी ये सारा सब कुछ हम इसी chapter में पढ़ने वाले हैं अब यहां पर दो चीज देखिया आपने क्या Nazism and the rise of Hitler तो ये Nazism क्या है वाट इस Nazism ये हम देखेंगे इस chapter में who is Hitler तो Hitler हम आपको दिखाते है रुखो ये हैं इतलर ठीक है इतलर अंकल और इसी के साथ में जैसे हैं इनके साथ में ये आपके NCIT की बुक से फोटो लिया गया तो ये कुछ फोटोज हैं अब जो Nazism के हम बात कर रहे हैं तो Nazism इसी के साथ में और क्या पढ़ने वाले हैं तो नाजिसम को समझेंगे हिटलर कौन है उन्हें समझेंगे वाइव ये सब क्यों पढ़ रहे हैं क्योंकि ये सारी एक्टिविटीज हुई थी हिटलर के टाइम पीरेट पे उसमें कहीं ना कहीं हमारी हिस्ट्री को शेप दिया तो आज वर्ड का जो आप स्ट्रक्चर देख रहे हो और कुछ और होता तो इस संस में क्या है कि पूरी की पूरी वर्ड हिस्ट्री जो है वह एक अलग डायरेक्शन में चल गई थी हिटलर के आने से और हिटलर के द्वारा जो चीज़ें की गई थी उसके बाद में तो उस उस परस्पेक्टिव में सब कुछ पढ़ना जरूरी है ठीक है फिर और देखते हैं कि जर्मनी और उसके साथ साथ में पूरा इशू समझेंगे हम ठीक तो आप सबसे पहला सवाल या था जर्मनी कहा है जर्मनी कहा है कॉंटिनेंट आप बताएंगे मुझे कॉंटिनेंट है हम किस कॉंटिनेंट में हैं इंडिया एशिया में तो ऐसे साथ कॉंटिनेंट है तो हम देखते हैं कि यूरोप में भी जर्मनी कहां पर है यूरोप में जर्मनी यह रहा ठीक है यह है जर्मनी देख सकते हैं आप यलो कलर में जो विजिबल है फ्रांस है बेल्जियम है अभ वेस्टरन कंट्री कौन सा है जर्मनी का फ्रांस हो गया और इस्टरन अगर कंट्री दिखा जाए तो पॉलेंड हो गया इसके बाद में तर लगा हुआ रश्या और दूसरी कंट्रीज है तो आपको लोकेशन एक बेसिक लोकेशन ध्यान रखना है अभी अगर कुछ बच्चे पर आगे हो देखते हैं क्या क्या पढ़ने वाले हैं तो जर्मनी और उसके सांसाथ में रिलेटेड होल इशूस को समझेंगे कि कैसे फर्स्ट वर्ड वार से सेकेंड वर्ड वार के बीज में चीजें बदली हिटलर का वहां पर राइस देखने को मिलता है ठीक है और उसके प्रॉब्लम्स थी वहां पर एकनॉमिक डिप्रेशन चल रहा था वह भी समझेंगे फिर इन सारी प्रॉब्लम्स के साथ में देखेंगे कि इन प्रॉब्लम्स से जन्म किसको मिला था हिटलर को मिला था तो हिटलर राइस टूद पावर ठीक है तो हिटलर किस तरह से पावर हिटलर में आए हैं और क्या किया तो हॉश्ब Bak Y वाला समझ वाला डांशन समझेगे घ्रेयर क्यों किया फिर वाट वाला ठीक तो क्या क्या था आप तो कुल सबुछ इसके साथ में क्या है जैसे अल्टिमेटली हम Chemistry को क्यों याद करते हैं कि कि he committed crime against humanity यह से कहा जाता है ठीक है नहीं माना हुता के अगेंस्ट में उन्होंने एक तरह से क्या किया एक अपराद किया था तो क्या अपराद था इस चाप्टर में तो यह एक बेसिक इंट्रोड़क्शन वीडियो था जिसमें मैं आपको यह सारी चीज़े बता दिये पोजिशनिंग बताईए कहां पर जर्मनी है उसी के साथ में हिटलर भी मैंने आपको दिखा है तो यह सारा सब कुछ पढ़ चुके है नेक्स्ट वीडि मैगनेड्रेंज.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं मैगनेड्रेंज.com पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट्स सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्माट में एविलेबल हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हमारे चैप्टर का बैग्राउंड डिसकुट्स करेंगे चैप्टर कौन सा है हमारा नाजीजम इंडी राइज ओफ हिटलर पिछले वीडियो में लोगों ने चैप्टर का कुछ एक इंट्रॉड़क्टरी पार्ट डिसकुस किया था ज इसा नहीं है कहानी किसी और की है लेकिन हम उसे समझेंगे कि किस तरह से नाजीजम और दी राइज ओफ हिटलर जो चैप्टर है वह हम क्यूं पढ़ रहे हैं उसमें सिच्वेशन क्या थी उस समय पे एक कहते हैं जिसे फ्लेश बैक वाली जो बात होती है तो वह फ्लेश ब अपका है 1945 की आसपास का ताइम पीरिड की इस समझ लीजें गरने में तो इक जीज घाती है एक पावर कॉनसे जीत ते आलाइस जीत यह और हारने वाली जो पावर रहती वह एक्सिज में कौन थे है एक्सिस में जर्मनी थी ठीक है तो अभी के अपको तमा धेनकना कि जर्मन ही अँआ गई है अब क्या होता है तो हेलमत की कहानी मैं आपको बताता हूँ यांसे कि हेलमत के पापा, हेलमत की ममी से कह रहा है होते हैं साथ क्या करेगी वैसा ही करेगी जैसा हम लोगों ने जियूस के साथ किया था जियूस कौने अलाइस कौने ये सारी चीज़े में आपको बताने वाला हूं लेकिन अभी के लिए इतना जान लीजे कि हलमत के जो पापा थे वो कौन थे एक नाजी थे नाजी मतलब हिटलर ने लाजिए कृलावर ते अब क्या साथ होता हैं आपको बताता हूं आगे मिन तो अब हमकि वहुत का थे हैं किलमत को बाते सुनते हैं ओई को डर लगता है थोड़ा साथ अब क्या होता है next day वो सारे लोग पिकनिक पर जाते हैं family के सबी लोग वह quality time spent करते हैं ठीक है family के साथ में helmet के parents जो थे तो सबी लोग आपस में एक अच्छा समय बिताते हैं फिर क्या होता है फिर अगले दिन ख़वर आती कि helmet के father ने अपने तो खाना इसलिए नहीं खाता है क्योंकि हलमत को एक डर बैठ जाता उसके जहन में कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि पापा जो बात कर रहे थे कि अब पुरी फामली को सुसाइट करने चाहिए तो उसकी मम्मी उजे पॉइजन दे दे आया समझ में तो यह पुरी कहानी थी अभी अ सवाल यह उठता है what does it says about the situation of that time यह जो कहानी हमने समझी यह कहानी उस समय की परिस्थिती के बारे में क्या बताती है तो कहानी यह बताती है कि एक फियर का एक दर का पुरा माहूल बना हुआ था ठीक है देर वाज एट्मोस्फेर देर वाज एट्मोस्फेर ओफ फियर सॉर होगी क्या सफ्रिंग्स रही होगी उस समय पे आप लोगों ने छोटी क्लासिस में जैसे बहुत सारी अलग-अलग स्टोरी सुनियोगी नाजी टाइम पिरेट की या फिर सेकेंड वल्ड वर के बात की तो डाइरी ऑफ यंग एन फ्रेंक के आपने बुक्स पढ़ी होगी य फिर आप कहीं चैप्टर में इंग्लिश लिट्रेचर वगेरा में पढ़ा होगा आपने तो ये बताती है कि उस समय पे टरिफिक सिच्विशन थी ठीके ना बहुत जादा परिशानिया थी वाई इसी सिच्विशन थी क्यों ठीके तो ऐसी सिच्विशन होने का कारण था न जर्मनी को फिर से क्या बनाया जाए महान बनाया जाए अब जर्मनी को महान बनाने के लिए उन लोगों को शिचे कई अपने लेवल पर ठीकिये उनकी कंटरी में दूसरी कम्यूट के लोग रहते थे उन्हें क्या किया प्रॉसी ceremony कर दिया उन्हें मारना cinq-टार्डीय का सामना पड़ा बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ा World War 2 हो गया ठीक है और भी कारण थे दूसरे बहुत सारे वह भी मैं आपको बताऊंगा तो World War 2 जब होता है तो World War 2 में हिटलर अपने mindset के साथ में अपने idea के साथ में कि यहां we should make the Germany great power again तो उसके चलते क्या हिटलर मैदान में उतरते हैं but they were not successful नाजीज और हिटलर successful नहीं हो पाए अब आपके मन में सवाल आया होगा कि successful क्यों नहीं हो पाए ठीक है तो इस चीज़ का एक पूरा का पूरा मैं आपको background कहां से देता हूँ पूरा का पूरा background हम देंगे आपको second world war के बाद हुआ क्या था ठीक है कैसे हारे हारने के बाद में क्या चीज़े बदल गई और यह जो डर का एक atmosphere बना था सवाल यह उठता है कि helmet के जो पिता थे उन्होंने suicide क्यों किया ठीक है उन्होंने अपने आपको गोली क्यों मारी वो क्या डर था तो second world war के बाद क्या ऐसी कहानी हुई वो मैं आपको समझाता हूँ यहां तक आपको background समझ में आगे helmet के story में थी अभी देखे क्या है अभी यहां पर क्या होता है अभी यहां पर में 1945 में world war खतम हो जाता है एक तरह से ठीक है कब खतम होता है जब hiroshima नागा शाकी पर atom bombs drop कर देता है कौन US तो उसी के साथ world war खतम होता है world war खतम होता है और यह दिख जाता कि कौन हार गया और कौन जीत गया ठीक है तो Germany surrender to allies अभी allies फिर से आगया आपको tension हो रही होगी allies क्या है जर बताओ ठीक है तो allies आपको समझाते हैं देखो क्या है allies simple सा कुछ नहीं है world war जो चल रहा था हमारा तो second world war में क्या है second world war 1939 से 1945 तक चला है अब second world war में दो teams थी team A team B ठीक है team A का नाम क्या था allies ठीक allies जो थे तो उसमें कौन-कौन सी countries थी allies में थे Russia, France, US और UK UK ने बाद में entry ली थी ठीक है यूएस ने बाद में entry ली थी तो Russia, France, UK और US ये चार country थी किसमें second world war में एक team में team का नाम क्या था allies जो क्या थी जो winner थी जो जीतने वाली country थी उसमें कौन थे Russia, France, UK और US ध्यान रखना है ये अब आते हैं दूसरी side पे जो हारने वाली country थी ठीक है हारने वाली country कह सकते लेकिन इन्होंने नाक में दम कर दिया था किसकी नाक में दम कर दिया था जीतने वाली country की वो तो कुछ situation बदल गई जिसके चलते हैं ने हारना पड़ा ठीक है तो इसमें Germany, Italy और Japan ये तीन country थी ठीक है ये जीच जाएंगे ऐसा नहीं और भी दूसरे कारण थे मतलब USA कह सकते हैं कि financially भी और military भी ठीक है बहुत powerful country था तो उसके चलते एक pressure create हुआ है किसके उपर axis के उपर और axis हार गए तो अभी basically मैंने आपको ये बताना था कि world war 2 में जो दो countries लड़ रही थी तो दो group थे axis group था एक allies group था axis group में ये 3 countries थी allies group में ये 4 countries थी और जीतते कौने allies जीतते हैं जीत गए और इसलिए हमने हमारा statement जो पढ़ा था कि जर्मनी सरेंडर टू अलाइस ठीक है जर्मनी को सरेंडर करना पढ़ता है क्योंकि वह हार चुकी थी उसका जो block था axis block वह हार चुका था अब जर्मनी जब हार जाती है तो उसके बाद में क्या होता है हारने के बाद में एक international military tribunal को establish किया जाता है नरंबर्ग में ठीक है नरंबर्ग जगा है तो अब international military tribunal जो establish किया जाता है इस international military tribunal के द्वारा क्या किया जाता है इस international military tribunal के द्वारा prosecute किया जाता है नाजीव और क्रिमिनल्स को नाजीव और क्रिमिनल्स क्या है देखो एक चीज में आपको बत तो इसी के चलते क्या है कि International World Tribunal को establish किया जाता है यह International World Tribunal इसलिए establish किया जाता है कि Under the shadow of Second World War Second World War के नाम पे जिस प्रकास से अत्याचार किये थे तो जो लोगों ने अत्याचार किये थे हितलर ने सुसाइड कर लिया था जब Second World War में यहार सरिंडर कर देताँ जर्मणी जर्मन आर्मी सरिंडर कर देती यहाई से हाथ से बरलीन अंडर ग्रॉंड कर जहां पर छुटने की जगा रहती है तो हिटलर अपने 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 आपको अपनी फैमिली के साथ क्या कर लेते हैं। को हिटलर भी क्या हो गए। एक तरह से रेस से बाहर हो गए। लेकिन सारे लोग सुसाइड नहीं करेंगे ना कुछ नाजी क्रिमिनल्स अभी भी बच्चे थे तो नाजी वार क्रिमिनल्स जो थे उन्हें क्या किया जाता प्रोसिक्यूट किया जाता हूं जैसे इंडिया में देखते हैं अप अलग अलग कम्यूनिटी से तो यह एक परस्ट वर्ड र ? अब एक चलेंगे तो तो ऋने इसे लगता था कि अगर जर्मनी हारा है तो जर्मनी की हार के पीषे क्या कारण रहा होगा जर्मनी की हार के पीषे कारण था जीश को पसंद नहीं करते हैं। कि इतने दूसरे undesirables थे उनके हिसाब से उन्हें क्या किया जाए ऐलिमिनेट किया जा सरिफ एक ही रेस के लोग रहें एक लोग रहें ताकि क्या हो वो अपने हिसाब से चीजों को control कर पाए और उसारे सुपीरियर लोग रहें उसा रहता मतलब शिक्स मिलियन जियूस समझते हैं आप कितना सहांट लाग जियूस को मार दिया गया ठीक है इतनी भी रेज थी क्या करना सटार्ट कर दिया उनका मास लेवल पर मडर होता था था ठीक है तो अलदल यक्जूस के अगयरा बना दिये गईiger भाद पर अम्ला करने के बाद में के लोगों को मार दिया था पॉलिश्य टॉजविलियंस को सेवंटी थाज हडंगों को हुज़ गार दिया तो है यह जिस और जिपसी यह भी गर्मन तो इस तरह से mindset के साथ में Hitler ने और नाजी पार्टी के लोगों ने काम करना start किया और why कमें आपको कारण बता दिया कि इतने लोगों को क्यों मारा बस इसलिए क्योंकि वो एक तरह की race चाहते थे ठीके तो यह crime उन्होंने humanity के against में conduct किया था और उसी चीज़ को justify करने के लिए कि इतना जो अन्याय हुआ इस अन्याय के towards क्या न्याय दिलाने के लिए International Military Tribunal को establish के गया थे नरंबर्ग में अब इंटरनाशनल को मारने के बाउजिद भी सजा कितनों को हुई है सिर्फ घारानाजी लेडर्स जो थे उन्हें क्या होगा उन्हें ने Death Sentence दिया जाता हा गती दूसरों को imprisonment दे देते हैं वाकि बहुत सारे लोगों को jail में डाल देते हैं तो ऐसा क्यों इतने कम लोग क्यों ठीक है because allies did not because allies का एक capital होगा because allies did not want to be as harsh on defeated Germany as they had been after first world war अब यहाँ पर एक और नहीं चीज़ आती है क्या allies harsh नहीं होना चाते थे Germany के against में कैसे जैसे वो first world war में हुए थे अब यहाँ पर बात आती है first world war की ठीक है first world war की बात आती है अब आप सोच रहे होंगे कि यहाँ पर क्या बोलना चाहरे है यह बोलना simple सी चीज़ यह चाहरे है कि इन्होंने क्या किया था allies first world war में भी जीती थी defeated Germany के towards जैसा कि वो first world war में हुए थे first world war में क्या harsh हुए थे क्यों harsh हुए थे कैसे harsh हुए थे तो एक अभी idea बताता हूँ कि first world war में क्या हुआ कि जीतने वाली टीम थी allies उन्होंने हारने वाली टीम के उपर बहुत humiliating treaty sign करी थी इसका नाम था treaty of Versailles ठीक है अलग-अलग country के उपर अलग-अलग treaty sign करी थी तो उसके चलते क्या है हिटलर को अगर हम देखेंगे हिटलर के मन में discontent क्यों develop हुआ तो कारण यही था क्या कारण था कि हिटलर को ऐसा लागा कि first world war में जीतने वाली parties ने allies ने उनके साथ में क्या किया है ठीक नहीं किया और इसी के लिए उन्होंने हिटलर में सेकंड वर्ड वार में फ्रांस के पसीने छुड़वा दिये थे ठीक है फ्रांस को कब्जा कर लिये थे एक तरह से देखा जाए सेकंड वर्ड वर्ड में दूसरी country जो जो जीतने हाली थी उनके भी नाक में दम कर दिया था तो सेकंड वर्ड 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 वी हिटलर एक समय पर बहुत डॉमिनेटिंग दिख रहे थे लेकिन यूएस के एंटरी के बाद में चीज़ें चेंज हो गई है तो हम वह देखेंगे इस chapter में पूरा वही पढ़ने वाले हैं background में मैंने आपको एक पूरी story outline बता दिया कि हुआ क्या था ठीक है अब जो हम देखने कि पूरी story चालू कहां से हुई है तो Hitler एक बता है बहुत अच्छा statement है क्या Hitler was not born, he was made हिटलर पैदा नहीं हो थे उन्हें बनाया गया था हिटलर को हिटलर किसने बनाया तो first world war के बाद से पूरी कहानी चालू होती है हम वही चीज़े पढ़ेंगे the whole story begins from here ठीक है मतलब first world war के बाद में तो कैसे तो यह कैसे का सवाल हम आपको next video में बताएंगे birth of vmr republic के सांद में मतलब मैं आपको बताऊँगा कि world war के बाद में किस तरह से चीज़ें बदली first world war के बाद में first world war से हम background में लेके पूरी कहानी को पढ़ने वाले हैं next video में the birth of vmr republic हमारा topic होगा उसमें मैं आपको समझाऊँगा vmr republic क्या है और कैसे उसने ये पूरी situations को out turn करने में एक important role play करा था clear है तो मिलते है next video में एक नए topic के सांद इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub topics एक arranged format में available है जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और download कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you, thank you very much इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे birth of vmr republic पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था पिछले वीडियो में हमने आपको कहानी को यहां तक ले आये थे कि जो भी हुआ जर्मनी में ठीक है, हिटलर ने जो भी किया तो उन सारी चीजों की roots कहा थी उन सारी चीजों की roots थी first world war में ठीक है, तो अब मैं आपको इस वीडियो में वही बताने वाला हो कि किस तरह से first world war में हम कह सकते हैं कि second world war की roots थी हिटलर की roots थी, nazism की roots थी जो भी हुआ जर्मनी में वो कही न कहीं first world war के experience से हुआ था, मतलब first world war में हमने जैसे पढ़ा था कि allies ने क्या किया था defeated Germany के साथ में harsh treaty नहीं sign करी थी जैसे उन्होंने first world war में करी थी तो first world war में आखिर किया क्या था वही चीज हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में तो birth of vmr republic से मैं आपको चीजे relate कर वाऊंगा आपका topic birth of vmr republic के नाम से vmr republic क्या है वो भी आपको इस वीडियो के देखने के बाद में clear हो जाएगा पहले कहानी हम समझते है first world war की देखो first world war में क्या था first world war में भी दो ही blocks की बीच में लडाई हो रही थी मतलब दो party थी हमने second world war पढ़ा था चलो आपको है और एक और एली थी तो इली के लीडर कौन है जिन्होंने बहुत इक्ते में सकते हैं कि अपने आपको बना के रखा था तो कौन थे उनका नाम हो आप भूगल क्या सर्च करो क्यों मुझे बदाओगे Kurven सेक्षन में देखो तो क्या है किर लेकिन first world war में alliance power तो लगबगग लगबगग वैसी ही है लेकिन axis power जो थी तो axis power किस नाम से जानी जाती थी Central powers के नाम से जानी जाती थी और उसमें जो participants थे मतलब जू टीम इंबर्स थे वह टीम मैंबर्स विधी अलग थे कौन कौन थे team members ठीक है टीम members यहाँ पे जर्मनी तो था जर्मनी रहेगा औस्ट्रिया हंगरी था ठीक है औस्ट्रिया हंगरी क्या है तो देखो अभी क्या है कि second world war में countries लड़ रही थी ठीक है यहाँ पे क्या है empire लड़ रहे थे जैसे आपकी book में लिखा है Austrian empire तो वो क्या है कि जर्मनी और यह ऑस्ट्रिया हंगरी जो देखते हैं तो यह सब एक ही empire थे मतलब राजा के एंडर में हुआ करते थे तो राजा लड़ रहे थे ottoman Turkey यह जो था तो यहाँ पे भी खलीफा रूल करते थे खलीफा कौन है तो यह वहाँ के ruler थे उस समय पे खलीफा रूल करते ति करने सारी इंग्लेंड में डिमोक्रीटिंटी कंट्री यह यूएश यूइस एंट्री लेटा है बाद में ही चेंज होता है इनिशालई कशिन में हमेशा से powerful रहा है वो तो किसमत खराब है विचारे की जो दोनों world war हार गया ठीके तो जर्मनी ने शुरुआत में क्या किया था कि फ्रांस और फ्रांस के बाजू में जो Belgium इनमें और भी countries थी major powers बता रहे हैं आपको छोटी छोटी और भी countries होती थी अलाइस के साथ के साथ तो फ्रांस जो था नः तो फ्रांस ने क्या किया फ्रांस और फ्रांस के बाजुमें जो कंट्री पे बेल्गियम तो जर्मनी ने शुरुआत में तो फ्रांस और वैल्जियम पर कभज LET ने लेकिन फिर क्या होता है यूज के अंट्री रहा ने चीज बदल जाते हैं और यह अंट्री के बाद में क्या होता है कौन जीच जाता है अलाइस पावर जीच जाती है अब अलाइस पावर के जीचने के बाद क्या चीजें बदलती है सिद्धे की से बदलती है क्या होता देखो मैंने आपको पिछले वीडियो में अगर आपको ध्यान हो तो हार्श्टी शाइन करिवाई थी तो वह आर यहां नहीं होना चाहिए तो वह रूड हो गए थे थी थोड़े से लाइस तो इस तो यह यह तो न स्टोरी ओफ फर्स्ट वर्ड और आपको समझ में 1914 से 1918 तक जो भी पूरी कहानी चली उस कहानी में हमने देखा कौन जीतता है अलाइस पावर जीत जाती है अलाइस पावर के जीतने के बाद क्या होता है आफ टी डिफीक्ट ऑफ इंपीरियल जर्मनी मतलब क्या है कि जो रूल पीरिम नाम था यूजफित तो के सर्विलियम के हारने के बाद में क्या है अब जर्मनी हार गया अब जर्मनी में जो Emperor थे तो उन्हें अपना सिंहासन छोड़ना पड़ा जब एम्परर नहीं उसोता है कि तो इंपरनेमेंटरी वी फर्स रल डवार में जर्मनी हारता है जर्मनी का राजा हारता है क्योंकि वेन आपको बता दिया था कि लड़ाई बेसीकली किसके बीच मन चल रहे हैं यह डेमोक्रिटिक कंट्रीज थे इधर और इधर एंपरर्वर थे तो जब इंपीरियल जर्मनी की हार हो जाती है उसक हमारे भी क्या होता है कि जब बरिटिश गहें तो हमने पॉले फिर जबजा कर क्या हमें देश चलाना है तो देश चलाने के लिए हम क्या बनाएंगे एक National Assembly बनाएंगे National Assembly मतलब जैसे Parliament होती ना वो तो उन्होंने Parliament बनाई जो तो उस पार्लेमेंट का नाम क्या था वियमर रिपब्लिक आया समझ में क्यों कि वियमर में मीटिंग हुई थी और जो National Assembly बनी तो उन्होंने नाम क्या रख दिया कब बनती है तो यह Second World War First World War की हार के बाद बनती है आगे समझ में First World War की हार के बाद में जर्मनी गरा जाजा चोड़ता है राजा की जगह छुटने के बाद जितने ही आपके विम्री पॉब्लिक बनाए जाती है कि यह जो व्यम्री पॉब्लिक बनती है तो अब यह मट रिपब्लिक बन गए उन्हें स्टेट्स को थोड़ी ऑटोनोमी दी कि हाँ पूरा कंट्री पूरे कंट्री में अलग-अलग स्टेट्स ने ऑटोनोमी दी हमने तो वह क्या स्टैब्लिश करते हैं स्टैब्लिश्ट डेमोक्राटिक एक पार्लेमेंट को क्या कहा जाता है तो इस तरह से क्या होता है आपने जैसे चैप्टर 2 पड़ा है कि रश्या की जो पार्लेमेंट इससे क्या कहा कहा जाता है तो पार्लेमेंट के नाम है तो जर्मनी की पार्लेमेंट को क्या कहा जाता है रिस्टैक कहा जाता है तो इस रिस्टैक पार्लेमेंट में क्या होता है डेपिटीज को इलेक्ट किया गया कि कौन क्या काम समालेगा अब राजा तो है नहीं अब क्या है सभी काम Democratic Constitution 587 बना दिया देमोकरेटिक कांट्री बना दिया इस अब विएमर रिपब्लिक वस नॉट रिसीवड वेल बाइट्स ओन पीपल अब आपके मन में बहुत बड़ा सा कुशिन मार्क आया होगा क्या कि क्यों वाय ठीक है विएमर रिपब्लिक ने इत्ता अच्छा काम किया उन्होंने राजा के जाने के बाद में कंट्री को समहला है हावेवर विएमर रिपब्लिक वस नॉट रिसीव वेल बाइट्स ओन पीपल क्यों विएमर रिपब्लिक को लोगों ने अच्छे से रिसीव नहीं किया क्यों विएमर रिपब्लिक का सपोर्ट नहीं किया होगा तो इसके पीछे कारण है कारण मैं आपको समझातू देखो तो व्यम्र पब्लिक को लोगों ने एक्सप्ट नहीं किया उसे अप्रिशेट नहीं किया क्योंकि उसके पीछे कारण थे तो यह इस पे अपने हाब स्पेसिफिक कोश्यन बन जाता है ऐसा है अब यह क्या है अभी आप इतना ध्यान रख लो मतलब कुछ डिफेक्ट थे उसमें क्योंकि इस पे पूरा वीडियो में आपको बना के दूँगा जो आपको कोश्यन में मदद देगा ठीक है तो व्यम्र रिपब्लिक में क्या थी इ थी पीस टटीक वर्सेलिउ्स क्या है ये मैं आपको समझाता हूं वर्सेल्स क्या है अंद्शन अन्द क्या है फ्रांस अας जगा रहा है तो इसंदियक अडर्वा जीवा कैशल उस्प्रेटीृज Too हमारे साफ सेट कर लेंगे ठीक है तो क्या होता है ती main reason why the main reason was that Wemer Republic accepted signed the peace treaty of ενवर्सेल Peace Treaty को sign किया था अब कहने को यह peace treaty थी लेकिन जीतने वाली जो party थी अब यहाँ पर हम हमारे पिछले चीजों को connect करेंगे कि जीतने वाली जो party थी उसने यह क्या हार्ष ट्रिटी शाहिन करी थी. अब यह हार्ष ट्रिटी क्या है? वही है. ट्रिटी ऑफ वर्सल्स जिसे पीस्टी कहा जा रहा हूँ है. लेकिन इसने येडि़ सेल्टेंप जर्मनी को बहुत बूरी पार्टीज ने क्या किया हमारे साथ में अंजस्ट और यह कह सकते हैं बहुत क्या करते हैं गलत काम किया हमारे साथ में हमारे साथ में एक ऐसी ट्रीटी साइन करवाई ट्रीटी का उतलब संदी होता है एक एग्रिमेंट एक ऐसा एग्रिमेंट साइन करवा है जिसमें जर्मनी को बहुत ज़्यादा सफर करना पढ़ा तो इसके चलते क्या है इसके चलते हैं हिकलर तो घुसा हुए थी अभी बात यह आती कि जर्मनी के लोगों को ऐसा लगा कि जो Treaty of Versailles है यह बहुत हार्ष है जर्मनी के लिए गलत है और इसे एकसेप्ट नहीं करना चाहिए था लेकिन एकसेप्ट किस ने किया एकसेप्ट विमर रिपब्लिक ने किया अब विमर रिपब्लिक के पास भी कोई ऑप्शन नहीं था वि पैन किसका दिग गया है विमर रिपब्लिक का पैन दिग गया तो इस कारण से लोग इन को उप्रिशयेट नहीं थे यह फिए रपेशेट तो आप ऐसा लिख सकते हो इंहरेंट डिफेक्ट्स में आपको भी पढ़ा दूगा तो वह भी लिख सकते हो अंदर ठीक है टीटी ओवर्सेल्स एक्सेप्ट करी थी किसने विमर रिपब्लीक ने और इसी कारण से लोग विमर रिपब्लीक से खुश नहीं थे कि आपको ऐसी टीटी साइन नहीं करना चाहिए थी ठीक है और उसके बाद में क्या है मैंनी जर्मन्स हेल्ट दी न्यू विमर रिपब्लीक रिस्पॉंसिबल फॉर नॉट ऑनली डिफीट इन दी वार बटी डिस्ग्रेस एडवर्सेल्स तो वह क्या बोलते हैं कि लड़ाई में जो हुआ इन कारणों से क्या है कि वीमर रिपब्लीक को बिल्कुल भी अच्छी तरह से अप्रिशेट नहीं किया गया था इट वाइट्स ओन बीपल जर्मनी के लोग वीमर रिपब्लीक को पसंद नहीं करते थे ठीक है अब आपके मन में क्या सवाल है वह मैं समझ गया हूं क्या वा रिपब्लीक के उपर यह पूरा का पूरा क्या हो गया यह रिस्पॉंसबिलिटी चलेगी कि उन्हें ट्रीटी साइन करना पड़ेगी और लोगों को तो यही दिख रहा है कि वेमर रिपब्लीक ने किया है तो वही फ्रंट एक्टर जो है हम बोलते ना कि कुछ भी होगा त ह है कि दो ग्लेसिक लिए तो कुछ वेसिक लगा आपको आसकते वहूं मैंने क्लियर कर chcia ने के बाद में गर्चारा राजा को हुटाया गया परलेमेंटर इसने करी ने क्ना इसनम्ली में विमर रिपब्लिक बना एक और जक्ट्र एक जो question मन सकता है कि Wemer Republic was not welcomed by its own people तो वो भी कारण मेंने आपको समझा दिया अब ही सवाल क्या है, Treaty of Versailles क्या है तो next video में हम यही पढ़ेगे, Treaty of Versailles क्योंकि उस पर specific question मन सकता है ठीक है, तो next video में आपको Treaty of Versailles समझाने वाला हूँ तो next video में हम Treaty of Versailles पढ़ेंगे इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते है magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub-topics एक arranged format में available है जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और download कर सकते हैं फिल फ्री तो विजित आर ओफिशिल वेपसाइट magnetbrains.com मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू, थैंक यू बेर मच इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Treaty of Versailles के बारे में पिछले वीडियो में हमने कहानी को कहा तक ले आये थे पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से VMA Republic बनती है VMA Republic क्या थी मैंने आपको बताया था कि वहां कि जो एक parliamentary parties थी उन्होंने national assembly बनाई थी उसका नाम था VMA Republic ठीक है VMA Republic ने बहुत अच्छे काम किये हमने देखा कि वोटिंग राइट ले आये उन्होंने वोटिंग राइट लेने के साथ साथ में क्या देखा कि उन्होंने constitution मना दिया federal structure के साथ में सारी चीज़ अच्छी करी लेकिन फिर भी हमने क्या पढ़ा था वीडियो में हमने ये पढ़ा था कि it was not received well by its own people मतलब जर्मनी के ही लोगों ने क्या किया VMA Republic को accept नहीं किया वो खुश नहीं थे उससे कारण क्या रहा होगा तो कारण था कि VMA Republic ने Treaty of Versailles sign करी थी और इस Treaty of Versailles के कारण लोगों को ऐसा लगता था कि Germany को बहुत जादा disgrace का सामना करना पड़ा बहुत जादा problems को face करना पड़ा तो सवाल यहीं आता कि Treaty of Versailles में था क्या ऐसा ठीक है तो वही सारा सब कुछ हम इस वीडियो में पढ़ेंगे इस वीडियो को देखने के बाद में आपको चीज़ें क्लियर हो जाएगी कि Treaty of Versailles क्या है डारेक्ट कुशन ऐसा ही बनता है What were the provisions under Treaty of Versailles Why Treaty of Versailles is being considered as harsh and humiliating peace treaty ठीक हमारी treaty छूट गई यहां पर तो यहां पर हम treaty लिख लेते T-R-E-A-T-Y तो क्या था Treaty of Versailles में देखिए तो it was considered as harsh and humiliating peace treaty Harsh मतलब क्या बहुत जादा rude हो गया थे Germany मतलब ऐसा सोचना चाहिए था थोड़ा सा कि एक country world war में हार गया है और जीतने वाला मतलब हम देखते ना कि जो जीतता है match में वो मिठा ही बटवाता है तो यहां पर क्या हो गया जो हार गया थो उससे मिठा ही चीन ली गई मतलब जर्मनी से बहुत सादा वो लिया गया पैसे लिया गया क्या क्या किया गया था मैं आपको बताओंगा अब यह बता रहा हूँ अब था क्या इस टीटी में वो मैं आपको तो प्रोविजन सिंदी टीटी तो जर्मनी लॉस्ट इट्स ओवर सीज कॉलोनी इंडिया था ठीक है फर्स्ट ओल्ड ओर के बाद में भी हम तो कॉलोनी बने रहे हैं क्यों क्योंकि ब्रिटेन कभी हारा नहीं था फर्स्ट ओल्ड ओल्ड ओर में तो उनके हसाब से अंजस्ट तरीके से जो भी उनको एग्रिमेंट करवाना जो भी ट्रीटी करवाना वो तो करवा ही लेगी आप करो या ना करो तो सेंस में क्या है जर्मनी ने अपनी कॉलोनी को खो दिया और इसी के चलते लोगों को बड़ा गम हुआ हिटलर को भी इसी चीज़ पर घुसा आया क्या कि ट्रीटी ऐसी ट्रीटी साइन करवाई हमारे उपर जो जीतने आली कंट्रीज ने जिसके चलते हमारी एकोनोमी को अब क्या होगा एक सेटबेक फेस करना पड़ेगा तो जर्मनी लॉस्ट इट्स ओवर्सीज कॉलोनीज वन 10th of its population लड़ाई में डथ हो गई उसके बाद में क्या है कि अभी हम आगे देखेंगे territory भी छुडा ली तो जैसे आप मान लीजिए इंडिया के अगर territory छुडा ले हम छुडाने नहीं देंगे डरों मत तो अगर इंडिया की territory छुडा ले तो हमारी population भी चले जाएगी ना उ उसी के साथ साथ जो territory छुडाए गई थी तो उसके चलते उसकी population भी छुडा ली उससे 1 10th of its population 13% of its territory तो जर्मनी की territory थी ना तो जर्मनी की territory का 13% छुडा लिया किसने छुडा लिया अब वो मैं आपको दिखा दा हूं देखो तो यह मैप देखिए आप लोग कि यह जर्मनी है जर्मनी कौन सा है तो जितनी भी बॉर्डर है यह पूरी बॉर्डर यहां से लगा क्या आप ऐसे लगा सकते हो ठीके बनाओं क्या मैं पूरा यह पूरा जो बॉर्डर है यह वाला जो की बनाए गया है तो इस तरह से पूरा जो बॉर्डर है यह बॉर्डर जर्मनी की ब कि इसकी को अगर हम समझें तो इसकी में हमने क्या देखा था कि जर्मनी ने थर्टीन परसंन जो ठोई ये तो कहां खोई Εंटो आप यह देखो यह जो लाइट कलर में है यह वाला कलर क्लर क्या बताता है कि जर्मनी से याली टैरिटरी चुड़ा ली गई ठीक है land taken from Germany तो जर्मनी का ही हिस्सा था इस जर्मनी के हिस्से को क्या कर लिया गया ले लिया अब आप मुझे बताइए कि अगर कोई इंडिया का जिस्सा छुड़ा लेता तो आपको कैसा लगेगा ठीक वैसे ही लग रहा हो गो समय जर्मनी में जर्मन्स को और उसी के चलते क क्या है वह बोलते थे कि विमर रिपब्ली को ऐसी ट्रीटी साइन नहीं करना था यार हमारी टैरिट्री चले गई है ठीक है आज कोई किसी का एक स्क्वेर फिट जगा भी ले लेता तो लड़ाई हो जाती है अब सोचो यहां पर तो सेकेंड वल्डवार होना तय ही था कि इ लीग ऑफ निशन भी एक क्या थी एक और डिशन ते निट्रल जैसे उनाइटेट निशन है आज इसे उस समय पर लीग ऑफ निशन तो उसने क्या किया था उसने भी जर्मनी की कुछ टरिट्री इसको न्यूट्रल नूट्राली के लिए रख लिया था कि यहां इतनी जमीन सो जर्मनी को अपनी इतनी तरी को की करना पड़ेगा दूसरी कंट्री को कुछ फ्रांस को देना पड़ा था ठीके कुछ पॉलैंट को धेना पड़ा से आधको का करना पड़े अपनी तरी wakes factor को के लिए गख बिख परस सेट अजसे लाइन जान बशको जितना भी स्टर्मनी छोड़ा लिया लिए City तरीटरी में फ्रांस पॉलेंड डैन्मार के कंट्रीस ने क्या कर लिया चुड़ा लिया टुनिक्स पर्सेंट रेंगे तो इसके चलते क्या है कि जहां से चांसे dip जर्मनी को ये वाला जर्मनी का मतलब क्या है कि जर्मनी को ये वाला जो पूरा एरिया था एक से न मैं आपको बताता हूं थोड़ा क्लियर करके जर्मनी का जो वाला एरिया था बाइन मतलब वहां की जगा है तो जर्मादी का जो रई लेन्ड वाला एरिया था कि सही शीडिमानी जह नारमी बहुत कंडी ती कि सुर्फ कुछिशी नंबर कुछी सोल्जसर्ण रहेंगे जो जर्मनी को demilitarize कर दिया और demilitarize करने के पीछे कारण क्या रहा होगा तो अलाइज पावर ने सुचा जर्मनी है तो बढ़ा ख़दरनाक ठीक है आज इससे demilitarize कर दें तो पता लग रहा है कल को फिर से ही आर्मी अपनी खडी कर लेगा फर्स्ट वल्ड वर में हा रहा है उसक जर्मनी हिटलर के अंडर में आपको पता हूंगा कहानी क्लियर तो राइनलेंड पर आइनलेंड वाला एरिया से demilitarize कर दिया demilitarize मतलब वहां पर आर्मी नहीं रख सकते आर्मी क्यों नहीं रख सकते उसका कारण में आपको बता है न क्या कि ऐसा सोचा था अलाइस पावर पे करना पड़े थे जर्मनी को क्यों अब मैं बताता हूं वार गिल्ट क्लॉस के हिसाब से कि जितना भी नुकसान हुआ है लड़ाई में अब ऐसा तो नहीं कि लड़ाई डांडिया जैसे लड़ रहे हैं वो लोग की कुछ होई नहीं रहा है ठीक है लड़ाई में क्या होग बॉमबाड्मेंड होगी गोलियां चलेगी बिल्डिंग्स डिस्ट्रक्ट हो जाएगी बहुत सारी चीज़ होगी तो जब लड़ाई होगी तो लड़ाई के चलते क्या होगा लॉस होगा डिस्ट्रक्शन होगा अब उस लॉस डिस्ट्रक्शन के लिए किसी को तो क्या करन पढ़ेगा compensate करना पढ़ेगा तो पैसे कॉन कांवरे गवा तो compensation तो था जर्मनी को पैसे को देना पढ़ेगा पैसे देना पढ़ेगा जो जीतिवी कंट्री ये तो फ्रांस ने ठीक हम रोलिए मोगों ने अपनी पार्टी बनाई यह सभी लोगों ने पैसा लिया जर्मनी से वार गिल्ट क्लॉस के चलते हैं कि हमारा जितना लॉस हुआ उसके लिए पे कॉन करेगा जर्मनी पे करेगा अलाइट आर्मी ऑक्यूपाइड ती रिसोर्स रिच राइनलेंड फॉर लॉंग टाइम अभी क्या होता है जो म कि बसक्राइब वसक्राइब तो इन सारे कारों से हम क्या कह सकते हैं कि ट्रीटी ऑफरसे बहुत हार्ष और हुए पीस ट्रीटी रहीं जर्मनी के लिए आप देखो कितना जाथा इंजस्टिस हुआ जर्मनी के साथ और इसी के चलते लोग जो थे जर्मन्स जो थे जर्मन्स बड़े परिशान थे किस चीज से परिशान थे कि ट्रीटी गलत थे इसे साइन नहीं करना चाहिए थी और वियमर रिपब्लिक ने विचारी ने ये ट्रीटी साइन कर दी और इसी क आपके यह चाप्टर को साइन करने के बाद में किस तरह से सिटवेशन बिगरती चलेगी जर्मनी में वो सारा सब कुछ हम पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में इस चाप्टर के नोट्स आप हमारी ओफिशल वेबसाइट MagnetBrainz.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं MagnetBrainz.com पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंच्ट फॉर्मैट में अविलेबल हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों डाउनलोड कर सकते हैं फील फ्री तो विजिट आर ओफिशल वेबसाइट इस वीडियो में थेंक यू थेंक यू बेरिमच हलो आवरी बडी इस दिग्राश सिंह राजपूद वेलकम टू मैगनेट बीज इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे भी इस वीडियो में क्या प्रोविशन थे वह उने पढ़ लिए अभी क्या है अभी अलग डाइमेंशन में लेके चलते हैं डिसकेशन को कि वार तो हो गई है कौनसी वार ठीक है वार रितिक रोशन और टाइगर शरॉफ वाली नहीं है यहां पर वार मतलब क्या है कि जो फर्स आपको साइकलोजिकली और फाइनशियली टीक है तो लोगों के मानसिक स्थिती पर भी क्या हूँ एक बहुत नेगेटिव इंपक्ट हुआ एक डिवास्टेटिटिंग इंपक्ट हुआ financially भी लोगों की उपर क्या हुआ बहुत जादा burden आ गया क्यूं वह मलता तो अब देखो क्या लड़ाई लड़ना है आपको मजाक नहीं करना है तो उसके लिए आपको क्या लगेंगे हतियार लगेंगे आपको बहुत सारा पैसा लगेगा और पैसे ऐसा नहीं कि आप लड़ो यह जो फस्ट वर्षिव वर्षिया देवास्टेटिंग इंपक्त्रों साइक्व और फइनिशली भी और फइनिशली बहुता है कि लोगों के उपर बुरा इंपक्ट रहा है वार का ठीक है लोगों को बहुत जाला सफर करना पड़ा है यूरोप को क्या कहा जाता था यूर वह बहुत पैसा ले जाओ तरह से क्या करता था यूरोप बहुत ज़्यादा लोगों को पैसा दिया करता था बहुत-था-ब सीट टू-बी- कांट्रीजित्ट-अ-वडी वह पैसा लेती थी यूरोप से लेकिन आज नौबत ये यह आगई है मैंने बताया ना डिवास्टीटिंग इंपेक्ट था फाइनेशली भी तो आज नौबत यह आ गई कि लोगों को उधार लेना पड़ रहा था यूरोप की जो कंट्री थी यूरोप जो कॉंटिनेंट था इट टरन इंटु दी कॉंटिनेंट ऑफ डप्टर अब पैसे ले रहे हैं उधार लेने लोगों से तो इस तरह से क्या है कि फाइनेशली बहुत बुरी कंडिशन हो गई पूरे यूरोप की खुब लड़तों लिए ये शॉक शॉक में ठीक है यूरोप की कंट्री आपस में लड़ रही थी फ्रांस जर्मनी ठीक है आपस में सारे अब इनके लड़ने से क्या हुआ कि बहुत सारा पैसा क्या हो गया व्यर्थ बह गया और व्यर्थ बह गया उसके चलते फाइनेशली क्या हो गया यूरोप की सिच्वेशन बहुत पतली हो गई और पैसा कमाया किसने ता पता है इस टाइम पर यूएस ने बहुत पैसा माद चोंच सबस्राइब कर लिख और यहां पर उतके सप्रक्राइब को बहुत सारी problem face करना पड़ रही थी अभी situation ऐसी थी कि unemployment हैं बहुत सारी problems हैं परिशानी हैं पैसा नहीं है देश में ठीके और उपर से अब पुरा घुस्सा कहा निकलेगा पुरा घुस्सा निकलेगा दीमर रिपब्लिक के उपर तो जितने भी socialist थे जो भी Democrats थे यह लोगों का गुरूप है अलग अलग डेमोक्रेट्स मतलब जो तो पूरा का पूरा जिम्मा किसके सुरपर डाल ढाल दिया था उर भी रिपब्लिक हो रहा है तो बहुत नॉर्मल था क्योंकि लोग गुकि हुझा थै तो तो आपको कही दिखे गी जाते होगे कि यह पकल के मारो इसे ठीक है लोग किसमे अमला करेंगे जो इसके supporter जो इसके members है तो इस तरह से विमर रिपाप्लिक विकेम यह असा कहेंगे कि supporters of the VIMR Republic became the easy target of people लोग उनको पर हमला कर दिया करते थे यह प्राबलम करना पड़ रही थी मौकिंग ली दी सपोर्टर्स ओव्यमर रिपब्लिक वर कॉल्ड नवेंबर क्रिमिनल्स यह अच्छी चीज़े नवेंबर क्रिमिनल्स क्या होता है ठीक है वह समझाता हूं आपको कि ट्रीटी ओफ व आपुब्लिक जिंक्योपर हमला होता था उन्हें नवंबर क्रिमिनल्स कहा जाता था क्योंकि नहां आकगारडिंग टुद फीपल उफ Criminals, आया समझ में November Criminals क्यों कहा जाता था, किसे कहा जाता था, Women Republic के Supporters को कहा जाता था, क्लियर है November Criminals में Question आता है, One Marks में, Three Marks में, तो अब वो लिख लेंगा, I hope आप समझ गए हैं, ठीके, यह हो गया, अब क्या बोलते हैं, The first world war had dipped deep imprints on European society How? सवाल यहाता कि कैसे? Deep imprints मतलब क्या है कि बहुत गहरे प्रभाव छोड़ गया था First World War पूरी की पूरी European society के उपर, जर्मनी के उपर कैसे? हमने यह देखा कि परिशानी तो थी financially भी, psychological भी लोग परिशान थे psychology किस तरह से परिशान थे? उनको एक अंदर से घुसा था हमेशा हर इंसान अब यह चारा था बदला बस और कुछ नहीं चाहिए हमें बदला चाहिए तो अब उसके चलते क्या होता है? Trench life was glorified Trench life glorified का मतलब क्या है? कि अब Trench क्या होता पहले वो मैं आपको समझा देता हूँ इस तरह से चीज़ देखो बड़ी मुश्किल से फोटो मिला है मैं आपको समझा तो बहुत अची चीज़ है Trench क्या होता है? तो उस समय पे आज देखो आज तो लड़ाई का तरीका बिलकुल बदल गया Aircrafts होते हैं और पता नहीं कितने intelligent तरीके से लोग लड़ाई लड़ते हैं तो आर्मी पता ही नहीं चलती कब कहां लड़ लेती है लेकिन उस समय पे One man army वाला system रहता था कि मतलब man to man आपको लड़ना होगा अब man to man जब लड़ना रहता था तो ऐसे सीधे आप अगर खड़े रहोगे जमीन पे तो आपको कोई भी गुली मार देगा तो ऐसे trench बना लिए जाते थे Trench क्या किया जाता है तो ऐसे गड़ा ठीक है इस तरह से trench डिक की जाती थी लग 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 यहां तो यह तो यहां तक आ जाएगा अब यह तो अंदर है पता लग रहे हैं बैटके लंच ब्रेकफास्ट कर रहे हैं और कोई इधर से आ गया और विद्वाद क्या बार्बेट वायर्स होते थी कोई पैदल पैदल दोड़के यहां सीधे अब यह तो अंदर है पता लग रहे हैं बैटके लंच ब्रेकफास्ट कर रहे हैं और कोई इधर से आ गया और इनके उपर कूद के सीधे गोलिया चला दी तो इस तरह से वायरिंग वगेरा कर ल इस तरह से लड़ाई लड़ी जाती थी यह ट्रेंच सिस्टम था ट्रेंच सिस्टम ओफ वार्ड अब क्या होता था मैंने स्टेटमेंट क्या बताया आपको ट्रेंच लाइफ ग्लोरिफाइड मतलब ट्रेंच लाइफ को ग्लोरिफाइड किया जाता था एक सोलडर की लाइ एक लोजिकल वो बनाने की कोशिश की जाती कि नहीं सबसे अच्छा जीवन आपका ट्रेंच में होगा क्यों कि आप देश के लिए कुछ सयोग करोगे अब क्या है कि बहुत जादा परिशानी का सामना पड़ना पड़ता था खाना नहीं मिलता था जो सोल्जर्स लड़ रहे थे उनको ठीक है कि मिलता था नहीं पर आर्वा मिलता खुंत कर थे अब तो हमारे मैंटटेट का बन जाता नहीं बस अब तो बदला लेना और कुछ ous यहां पर भी चल रहा था कि में जो थे तो इट वस प्रिजियूम्ट एट में शुट भी एग्रेसिव दे शुट भी स्ट्रॉंग एड मस्कुलिन ताकि वह क्या रहे ताकि वह अपने आपको सोलजर की तरह रिप्रेजेंट कर पाएं लड़ पाएं देश के लिए कुछ कर प लगा उसी की बात सुनी जाएगी तो इस तरह से एक सिच्वेशन पूरी कैसी बन गई है बहुत होस्टाइल सिच्वेशन डवलप होगी थी जर्मनी में और पता है कैसा कहते हैं कि एक बैग्राउंड बनते जाता है इंसान का तो उसी कारण से आज भी हम देखते तो जर्म लिया अब इस बीच में कोई एक संत बनके जाता है आदमी ठीक है वो क्या बोलता है कि नहीं डेमोक्रेसी सबसे अची चीज़ है तो डेमोक्रेसी बिकीम यंग और फ्रजाइल आइडिया इन दिस सिच्वेशन यह जो इफेक्ट ऑफ वार देख रहे हैं कि वार के बात में इसे किसी अची तरह से यूटिलाइज करी सकते हैं कि कंजरवेटिव डिक्टेटर्शिप लिए सपोर्ट बढ़ता जा रहा था तो दिखती बात है अब सपोर्ट बढ़ गया है किसी चीज का तो बहुत आसानी से डिक्टेटर्शिप आ भी सकती है तो मैंने आपको यह बताया, the effect of war, war के बाद में क्या effect रहा आया ध्यान में, यह कहानी आपको ध्यान रखना है कि किस तरह से जो situation थी मैं अभी आपको एक statement आगे जब rise of Hitler वाला topic पड़ेंगे तो उसमें बताऊंगा कि जो वहां की economical, political situation थी, it provided a fertile ground for Hitler to grow ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है कि Hitler किस तरह से grow कर पाते है, situation का फायदा कैसा उठाबाते है, तो यह सारा सब कुछ हमने इस वीडियो में पढ़ा है, next video में हम क्या पढ़ेंगे, next video में हम पढ़ेंगे political radicalism, कि politically भी बहुत unevenness थी कहां पर जर्मनी में, तो यह political radicalism क्या था, वो आपको मैं next video में समझाने वाला हूँ इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub-topics, एक arranged format में available हैं, जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे political radicalism, पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा थे एक बार कहाने recap कर लेते थोड़ा था, देखो हमने पढ़ा war होती है, war के बाद में treaty of vessels क्या होता है वो देखा, फिर हमने देखा what were the effect of the war, हमने इस सारी चीज़े देखने के बाद में इतना conclude करा था कि situation change हो चुकी थी जर्मनी में भी और पूरे के पूरे यूरोप में भी, सारे यूरोप में क्या था एक तरह से हम देख रहे हैं कि financially भी लोग परिशान थे, उसे जादा focus मिलाया जाता था अभी अब हम क्या करते हैं जर्मनी की situation को समझते हैं अलग-अलग sphere में तो political और economic sphere में समझेंगे इस वीडियो में political sphere मतलब जो वाजनेतिक शेत्र था उसमें क्या बदलाव आया था किस तरह से चीज़ें बदल रही थी वो देखते हैं तो इसे political radicalism कहा गया है political radicalism मतलब क्या है कि radicals जैसे हमने पढ़ा था Russian Revolution वाले chapter में कि radicals कौन होते हैं जो change चाहते हैं तो उस तरह से politics में भी क्या बदलाव की बात की जा रही थी एक sudden change की बात की जा रही थी कैसे क्यों तो आप लोगों को ये तो कहानी दिहान होगी कि विमर रिपब्लिक जो थी तो उससे लोग खुश नहीं थे बिलकुल भी ठीक है विमर रिपब्लिक से लोग बहुत ज़ादा क्या थे डिससैटिसटाइड थे आफ विमर रिपब्लिक से लोग डिससैटिसाइड थेए और उसी की सांसात में क्याइब हो चाहते थे जाते थे चाहते थे चाहते ऑर रहे पिंचन बी अब जालोग एक बना रहे ते लोग तो दूसरे ऐल्टरनेटिवट क्या थे जिसे वीमर रीपब्लिक थी ना तो स्पार्टिस्स लीग भी एक पॉलिटिकल पार्टी थी एक ऑर्गनाईजिशन थी जो क्या चाहती थी जो जो इसे अपोस्ट करें थी वर्सस लिखाने तो मैच होने वाला है इन दोनों की बीच में कौन सा मैच political power को अपने हाथ में लाने के लिए match होने वाला है ठीक है वेमर रिपब्लीक के पास में अभी power थी लेकिन उस power को challenge कौन कर रही थी Spartacist League कर रही थी क्या थी Spartacist League तो it was a group on the pattern of Bolshevik revolution in Russia जो हमने Bolshevik revolution, Russian revolution chapter में पढ़ा था कि Bolshevik party power में आती है वालदे मेर लेनिन जो है वालदे मेर लेनिन के आते हैं पावर में आते हैं तो वो पावर में आने के बाद में जो जिस तरह कि पार्टी रश्या में थी ठीक है रश्या में मतलब हम देखते ना communist style of governance चल रहा था कि सारी चीजे क्या है लोग कंट्रोल करेंगे लोग आपरेट करेंगे जो हमने रश्या में सारी चीजे पड़ी थी तो उस लाइन पे लोग क्या चा रहे थे उस लाइन पे उस पैटरन पे ग्रुप बना था जर्मनी में उसका नाम क्या था उस ग्रुप का नाम था स्पार्टसिस लीग ठीक है यह स्पार्टसिस लीग के बारे में हम क्या करेंगे पढ़ेंगे स्पार्टसिस लीग के बारे में प्रश्राइब और तो आप इतना आइडिया समझने आ गया होगा कि पॉलेटिकली सिच्वेशन क्या थी पॉलेटिकली वीमर रिपपलिक के पास में पावर जरूर थी लेकिन वीमर रिपपलिक को चैलेंज कौन कर रहा था इस पासिट लिग जो क्या चाहती थी जो रुशिय थी कि तरह से जो सोविएट यूणियन था पहले जहां वो जिस तरह से अपनी कंट्रिक को चला रहे थे सेंट्रलाइच्ट प्लानिंग होती देमोक्राइसी नहीं थी तो सारी चीजह न उस तरह से गवर्नेंस चाहते थे कहां पर जर्मनी में आप देखो क्या है वियमा रिपब्लिक अपोस देख तो जितने भी वियमा रिपब्लिक के जो भी सपोर्टर्स थे जैसे डेमोक्राइट्स जो थे जो तो उन लोगों ने वह पावर में जिसके पास पावर रहती तो थोड़ा सा क्या करता थोड़ा सा टशन में रहता है तो वह चीज यहां पर भी थी कि विमा रिपब्लिक भी तरशन में थी उन्होंने बोल रहती है इसा कोई स्वेट स्टाइल और वगवर्नेंस वगराँ नही स्वेट वर्ड वार में जिन लोगों ने लड़ाए लड़ी थी जिंदा बच गए थे ठीक है तो जिंदा बच गए थे उनलोगों की मदद से क्या करती थी विमा रिपब्लिक यह स्पार्ट असिस्स लीग यह रैडिकल लीग थी मतलब यह क्या करती थी हमलें बगे अभी अखिए थी लोगों के ऊपर इन लोगों को सप्रस करने के लिए प्रफियर क्रने के लिए इस वार वेटरेंस थे उनकी मदद लेती थी और इनकी मदद से वीमा रिपब्लीक क्या करती थी सोविय इस्टाईल की डिमाड किसने रखी है स्पाटैस्ट लीगड् ने और यहां पर हम देखते हैं यह पलिक्ता वांटेटीक रिप geben लोग दोक्रेंटीक चाता था दोनों का सिस्टम अलगा आलग है तो इसके बीच Spartacist League और Vimmer Republic के बीच में जो conflict था उस बारे में और उस conflict के कारण क्या डबलप हो गया उस conflict के कारण जो situation डबलप हुई वो कौन सी थी Political Radicalism वाली situation डबलप हो गई जिसमें जो political sphere था पुरा वो change हो गया अबरप्टली change हो गया क्लाइश थी दोनों के बीच में socialist मतलब क्या है हमने देखा वीमा रिपब्लिक के जो supporter थे वो कौन थे catholics, democrats, socialist यह शब्द समझते चलिएगा शब्द समझा जरूरी है catholics मतलब क्या है catholics मतलब जो christianity की एक wing थी जो क्या कर रही थी जो वीमा रिपब्लिक को support कर रही थी बाइट्स थे, democrats मतलब जो democracy में विश्वा सकते तो यह सबी लोग के Supporter थे लेकिन वीमा रिपब्लिक का support लेग कर रही थी जो क्या चारी थी Soviet style of governance चारी थी इसलिके चलते उनके बीच में clash हो गया अब मैंने आपे Communist क्यों लिखा है क्योंकि जो Spartacist League के लोग थे वो क्या थे Communist थे लेटर दे founded Communist Party of Germany तो जो Communist Party of Germany बनी है वो भी किस ने बनाई थी वो Spartacist League के लोगों ने बनाई थी तो इसके चलते हम क्या कह सकते हैं कि आपस में आपे तालमिल नहीं बन रहा है अब देखो क्या है आपने सुनाओका ना कि दो लोग आपस में लड़ता रह गया तीसरा इंसान जो है वो फाइदा उठा गया तो वही चीज़ यहाँ पर हिट्लर ने भी करी अब देखो ऐसा नहीं कह सकते हैं कि हिट्लर ने सारा सब कुछ अपने दम पर किया है हिट्लर को बहुत सारे advantages मिले हैं हमने क्या देखा कि the effect of study war में हमने क्या पढ़ा था कि situation ऐसी बन गई थी आपको अब aggressive leader चाहिए democracy एक fragile idea था वहाँ पर conservative dictatorship जो थी तो उसका support अपने आप करने लगे थे लोग एक कारण वो था दूसरा कारण क्या है कि यहाँ पर आपस में लड़ रहे हैं सब ठीक है तो उसमें अब कहीं पर भी ऐसा नहीं दीख रहा था कि कुछ भी reconcile हो पाएगा कहीं भी compromise हो पाएंगे तो उस चीज का situation का advantage हिटलर उठाते हैं और यह जो situation prevail कर रही थी जर्मनी में उस situation का advantage उठाते वह हिटलर क्या करेंगे हिटलर अपने आपको पावर में establish करेंगे एक पॉइंट यह भी ध्यान रखना है आपको आगे बताऊंगा कि राइज ओफ हिटलर में सारी चीज़ें पढ़ेंगे तो आपको ध्यान रखना है कि पॉलेटिकल सिच्वेशन क्या थी जिसने हिटलर को मदद करी तो पॉलेट में पॉलेटिकल स्वेर की में इकन। मैक भीच कॉन बहुत जादा परेशान थी जर्मनी मैने आपको यह दिखाना है देखो यह छीआइ मा वहالم spark वह उतना वाली Guvernance छहा रहे थे तो वह Communist के कम्योनियस्त पार्टी की complex का थे थे के और यह वहमर corporate का फ्लाग है तो अम नेक्स्ट वीडियो में क्या पढ़एंगे Nasty हुम पढ़ेंगे political radicalism के बारे में political radicalism थो हमारा complete हो गया है हम economic problems के बारे में पढ़ेंगे किस तरह से economic situation जो थी वो बहुत bigger चुकी थी कहाँ पर Germany में इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub topics एक arranged format में available हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और download कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com में देखा था कि किस तरह से political situation जो है जो political atmosphere था कहां का Germany का वो change हो रहा था हमने विमर रिपब्लिक और स्पार्टसिस्ट लीग के बीच में क्या conflicts थे वो समझे थे और देखा था कि दो लोग लड़ रहे हैं तीसरा advantage लेके जाने वाला है कौन है यह तीसरा इंसान? Hitler ठीक है तो हम अगर आपको ध्यान हो तो अभी तक क्या पढ़ा है हमने अभी तक हम यह पढ़ रहे हैं कि कैसे एक बैग्राउंड डेवलप हुआ था बैग्राउंड किस चीज के लिए बैग्राउंड डेवलप हुआ था Hitler के आगे ग्रो होने के लिए ठीक हैं? हमने देखा कि लोग डिसकंटेंट थे किससे विएमर रिपब्लीक से वार के बाद में जो इफेक्ट थे वह भी बहुत जादा भयानक थे पॉलिटिकल रेडिकलिविजम पॉलिटिकल सिच्वेशन पूरी चीज हुआ थी अब देखते हैं एकनॉमी में तो एकनॉमिक सिच्वेशन जो है एकनॉमिक सिच्वेशन किस तरह से बिगड़ चुकी है कहां पर एकनॉमिक सिच्वेशन किस तरह से बिगड़ चुकी है जर्मनी में वह देखते हैं हम चलिए तो एकनॉमिक क्राइस में क्या है जर्मनी एन वार रिप्रेशन ठीक है वार रिप्रेशन स कौन पे करेगा उसका कंपंशेशन पे करेगा जर्मनी जर्मनी याद करो रिकॉल करो कितना कंपंशेशन था सिक्स बिलियन पाउंड ठीक है तो अब इतना कंपंशेशन पे करना था किसे इतना कंपंशेशन पे करना था जर्मनी को किसको पे करना था अलग अलग कंट्री थी को डेन्मार्क को ठीक है बेल्जियम को तो बहुत सारी कंट्रीज को पे करना था जहां-जहां नुकसान हुआ था तो अब यह जर्मनी रिप्रेशन्स पे कर रहा था कंट्र कोरिंग जो कंट्रीर के करना था जर्मनी को का अंडर थी वार गल्डेशनी श्क्मार और फ्रांस मिफाइट प्रांस मेन ने रिजल तो बहुत सारा तो जर्मनी को दिखती बात है कि जर्मनी वार के बात मैं अगे डवलप होने की कोशिश करेगा तो बहुत सारा कोल हमने देखा 25% कुछ इतना कोल तो छुड़ा भी लिया था अब जो बचा कुछ आता उस कोल में वो डवलप करने के अपने आपको कोशिश कर लेकिन यह भी अच्छा नहीं लगा लाइस पावर को तो फ्रेंच मतलब फ्रांस जो था तो फ्रांस को क्या लगा कि हमारे कंपंसेशन रिपे नहीं कर रहा ऐसे कैसे रिपे नहीं करेंगा जर्मनी तो उन्होंने उनका रूरी रिजन था जो इंडस्ट्रेल एरिया था ठी है क्यों क्योंकि इस एरिया उनकी इंडस्ट्री अगर topicsζ लेख अब एक डेवलपिंग इंड्या को अगर आप क्याुक् plu फ्रांस को मारन सकते कि जर्मनीगों कुए करना पढ़ेगा जीतिवी कंट्यॐ मांना पढ़े रहे था हमारे उन्ह तेखने को मिलता है तो यह तो तो में तो हमारा रूर रिजन तुम अपने पास रखो हम क्या करेंगे हम पैसे ले लिए तो हम पैसे और प्रिंट करते जाएंगे लेकिन यहां पर कड़बर हो जाती है अच्छा कितने लोगों ने ऐसा सोचा है ठीक है मैं भी वच्पन में ऐसा सोचता था कि printing machine है हमारे पास में paper printing machine note printing machine मतलब ठीक है तो हम पैसो की कमी क्यों है देश में पैसा print करते जाओ बहुत सारा पैसा print कर लो पैसो की कमी नहीं होना चाहिए ना लेकिन उसके पीछे कारण ह आपको बताता हूं समझाता हूं क्या जैसे आपकी economy है लाट के मैं देश है अब के देश में क्या होता है आपके देश में अगर आप cutlashly currency print करोगे क्या है किया आपके बीडिक मशिन मेरे पास भी प्रिंटिक मशिने अम जोनवu पैसे प्रिंट करने अब ये जैसे मार्क ह ह요 तो अब इसे मार्केट में ब Lapka फरीदने जाएंगे 10 रूपर की कीमत है मुझे अच्छा लगा आपको अच्छा लग आपके घर मेंसे 20 रूपर प्रिंट करके लिहांगे आप कियोता किणा क्या है इक हटो ता इस तो में किम इस कीमत बहुत जबाओइगी अगर हम क्या करेंगे सिर्फ पैसे शापते जाएंगे तो इसी कारण से गुवर्मेंट मतलब इतनी बुद्धु नहीं है जो पैसे प्रिंट नहीं कर रही है गुवर्मेंट को भी ऐसा खयाल आया होगा कि अपने घर की मशीने खुब पैसा प्रिंट करो पैसो की कमी नहीं होना चाया है वर्ल्ट की सब्सक्रीमीर कंट्री बशाओ लेकिन ऐसा नहीं है क्या होता है कि जब आप रेकलसली करण सी प्रिंट करते हो तो गुड्थ सी है आपकी एकनोमी में उसकी कीमत क्या होने रगती है जैसे जो goods होते हैं तो goods की कीमत बहुत जादा बढ़ जाती है तो इसी के चलते क्या है यह इस चीज का ध्यान नहीं दिया जर्मनी ने मतलब वो करने के बाद में समझ आती है चीजे जर्मनी ने क्या सोचा कि compensation pay करना है हमारा industrial area भी इन्होंने छुड़ा लिया है अब हमारी economy में पैसा कहा से लाएंगे तो पैसा print करते जाओ पैसा print करना start कर दिया लेकिन यह जो पैसा print करा तो इससे problem थी what was the problem in that तो मैंने आपको समझा दिया problem यह थी कि जितने भी goods होते तो goods की कीमत बहुत जादा बढ़ने लगी इससे क्या कहते है inflation कहते है inflation मतलब क्या होता है कि चीजों की कीमत बढ़ना ठीक है तो अब चीजों की कीमत बढ़ रही थी और चीजों की कीमत बढ़ रही थी साथ साथ में वैल्यू ऑफ जर्मन मार्क सेल अब देखो क्या है dollar से compare करते हैं हम सारी currencies को तो dollar से compare कर जाएगा तो देख रहेंगे वह million billion तक पहुंच गया था मतलब एक dollar equal to millions of marks जर्मन मार्क ठीक है तो जर्मन मार्क की value बहुत ही अबरप्टली गिरना स्टार्ट होती है आपकी बुक में जो fact दिया आप उन्हें पढ़ लीजेगा कि over the period of five six years ठीक है पांच-चे increase ठीक है अब आपने फोटो देखा होगा आपने पढ़ा होगा आपकी बुक में कि आप ब्रेट शॉप पर जा रहे हैं ठीक है ने ग्रॉश्री शॉप पर जा रहे हैं अगर तो आपको क्या करना पड़ रहा है कि एक बहुत बड़ा बक्सा उस बक्से के अंदर उस बॉक् ही है आया संच में तो चीजों की कीमत बढ़ी अचाइब कि इस चोटी से चोटी प्रेटी बहुत जादा कीमत पर मिलगा इसे ब्रेड का में आपको एक बाक्स पूरा फुल अफ मनि झाए आप कहांपे दुकान पे और फिर वहां से ब्रेट खरीद के लाएंगे तो इस से क्या है लोगों को जीना मतलब लोगों के लिए सरवाइफ करना बहुत डिफिकल्ट हो गया था इतनी जादा वैल्यू गिर गई थी मांग जर्मन मांग की अब क्या होता है कि यार जैसा भी यह लोगों को थोड़ी सी सेंपती आ गई कि जर्मनी ने ऐसा क्या कर दिया बस व जो हैं ठीक है अंकल की फोटो देखिया आप यह कौन है यह हैं चार्स जी डेविस ठीक है यह एक बैंकर है कि एकनॉमिस तेक तरह से कह सकते हो ठीक है कहा के यूएस के तो इन्होंने क्या किया इन्होंने देखा कि यह फ्रांस में और जर्मनी में आपस में तालमेल नहीं बन पा रहा हे फ्रांस भी ताकत दिखा है जर्मनी को घर्मनी भी कुछ करा जारा है करेंशी प्रिंक करें रहा है इससे तो और सिटूइशन बिगरती जाएगी दिसां एडिय को से यह दो टूर्झ प्लान का इस यह प्ल險 का झाया किया गया कि तो अब रिप्रेशन टे कि क्या हो सारा सब कुछ smoothly हो जाए तो यूएस ने बीच में इंटर्वीन करा डावेस्ट प्लान इंट्रिड्यूस करवाया जिसमें फ्रांस और जर्मनी दोनों एगरी हो जाते हैं जिसके चलते जो जो कंडिशन थी जो टर्म्स थी टर्म्स ऑफ रिप्रेशन जो थी तो उसे इस कर दिया गया थोड़ा सा आसान कर दिया गया आया समझ में तो अब हमने एक चीज़ यह देखी है आप कंक्लूड क्या करना है हमें कि एकनॉमिकली परस्त हो चुकी थी जर्मनी ठीक है परस्त हो में आएगा ठीक है यहां तक कहानी ध्यान रखना है अब आपको अभी क्या होता है लेकिन कि यह जो खुशी थी थोड़े समय के लिए खुशी आई थी डैवेस्ट प्लान के थूख यह ज्यादा लंबे समय तक चल नहीं पाएगी क्यों क्योंकि यहां पर सिट्वेशन बि बिल रहे थे ठीक है अब हम क्या पढ़ेंगे अब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे इयर ओफ डिपरेशन की इकनॉमी और किस तरह से और बद से बत्तर होते चले जाएगी ठीक है नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ऑफिशल website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंग्ज फॉर्माट में अविलेबल हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं दो डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में थेंक्यू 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 बेरिमच हलो एवरीबडी दिस दिग्राश सिंह राजपूद वेलकम तो magnetbrains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे the year of depression part 1 सारी चीज़े अनीवन थी conflicts देखने को मिल रहे थे किस किस के बीच में conflicts देखने को मिल रहे थे स्पार्टसेस लीग और व्यमर रिपब्लीक और उसी तरह से और भी दूसरी political parties थी जिनकी बीच में कहीं भी क्या तालमिल बनता दिख नहीं रहा था फिर हमने क्या देखा था फिर हमने देखा था कि economic crisis भी है economic crisis है economy पूरी तरह से खराब हो चुकी है जर्मनी की मतलब उस समय पर खराब हो चुकी थी जर्मनी की बहुत जादा महंगाई थी hyper inflation वाली problem देखने को मिल रहे थी और उस बीच में हमने ये भी समझा था कि दया आ जाती है किसे US को US को दया आ सकते हैं कि एक तरह से डूबते को तिनके का सहारा जर्मनी की economy जो थी वो डूब रही थी वहाँ पर US ने इंटर्वीन किया US ने इंटर्वीन करने के बाद में क्या किया है US ने सहारा दे दिया एक तरह से जर्मनी की economy को ठीक है चलो तो economic recovery अगर हम गहें तो वह धीरे-धीर देखने को मिली जर्मन economy में लेकिन यह stability जादा लंबे समय तक नहीं चल पाएगी क्यों क्योंकि stability during 1924-1928 was built on sand built on sand का मतलब यह मतलब imagine ऐसे मत करने लगना कि पूरी जर्मनी को rate के उपर बनाया होगा ठीक है built on sand मतलब कि यह लिखने का तरीका है मतलब आपको एक कह सकते है presentable way में लिखके दे रहे हैं चीजों को built on sand मतलब बहुत कमजोर थी economy उस समय fragile economy थी एक तरह से बनी रही थी under construction economy थी अभी देखो तो अभी इतना ज्यादा hyper inflation था US ने थोड़ी से मदद करी war reparation को कम कर दिया उनके लिए आसान कर दिया अब वो धीरे धीरे recover करना start कर रहे थे लेकिन ये लंबे समय तक चल नहीं पाया है क्यों क्योंकि ये उतना अच्छा plan रहा नहीं प्लान तो अच्छा था लेकिन situation तो अतनी favorable नहीं रही क्या होता है why this is said that stability during 1924 to 1928 was built on sand तो ये कहने के पीछे कारण है कारण क्या है कि German recovery जो थी जर्मनी की economy अगर grow करेगी तो वो क्यों करेगी क्योंकि US loan दे रहा है अगर US loan देना बंद कर देगा तो क्या कर्मनी की recovery हो रही थी short term loans by USA ठीक है यहां तक ध्याना है आपको फिर क्या होता है बड़ वाल स्ट्रीट exchange crashed in 1929 ठीक है यह चीज समझने वाली है क्या कि वाल स्ट्रीट exchange crash हो जाता है 1929 में अब आप यह सोच रहे होंगे crash हो जाता है कोई helicopter होगा इस helicopter में पैसे आ रहे होंगे और वह crash हो गया तो ऐसा कुछ भी नहीं है ठीक है वाल स्ट्रीट exchange क्या है वाल स्ट्रीट exchange जो है तो यह वर्ल्ड का सबसे बड़ा stock exchange है stock exchange क्या होता है जैसे अभी हो सकता है कुछ कुछ लोगों को पता भी हो कुछ लोगों को पता ना हो तो एक basic idea में बता देता हूं कि शेयर market वगेरा के बारे में आपने सुना होगा newspaper वगेरा में आप बोलते हो कि share market में points बढ़ गए share market के points घट गए ठीक है share market में मंदी है share market में क्या क्या बोल रहें उता रहें चड़ाओ यह सब सुनते हैं हम newspaper में पढ़ते हैं तो यह क्या होता है कि एक तरह से लोग पैसा invest करते हैं अलग-अलग companies जो होती है तो companies क्या करती है अपने share market था Wall Street exchange वो crash हो जाता है 1929 में अब crash क्यों लिखा है यहां पर crash होने का मतलब क्या कि इसकी performance खराब होते जारी थी और दिन पर दिन पर दिन क्या होते जारी थी शेर सारे बिखते जा रहे थे मतलब लोग क्या कर रहे थे पैसा नहीं लगा रहे थे अब महनलो में एक business स्टार्ट करता हूं मतलब में एक तरह से क्या करता है यूसे का जो share market था Wall Street exchange तो उसमें से लोगों अपना पैसा निकालना वापिस चालू कर दिया था सारे शेर बेच दिये क्यों क्योंकि लोगों को ऐसा लग रहा था कि जो जर्मनी में economic recession हो रहा है और यूरोप में हर जगा देख रहे थे हम कि क्या वार के बाद में situation उतनी अच्छी नहीं थी जब situation उतनी अच्छी नहीं थी तो लोगों को विश्वास नहीं था कि आर आगे पता नहीं क्या होगा क्या नहीं होगा ठीक है people sold their share fearing the falling fearing the falling the price falling in the price है ठीक है falling in the price तो अब यहां पे क्या होता है देखो कि लोग जो थे तो लोगों को इडर था कि जिस तरह से चीजों की commodities की कीमत गिरती जा रही है उन चीजों की commodities की कीमत गिरती कीमत के चलते क्या है हो सकता है कि हम जितना पैसा लगाएंगे कल को हमारा पैसे की value कम हो जाए तो लोगों को इडर था कि अभी इस समय वाल स्टीट एक्षेंज शेयर मार्केट थोड़ा सा रिस्की होता है ठीक है आपने अगर एडविटाइजमेंट वगरा सुनोंगे टीवी पे तो यसा वह बहुत तीजी से बोल दीते ना शेयर मार्केट अर सब्जेक्ट वार्केट रिस्क इस तरह से तो यह वही ची करेंगे लोगों को डर था या मरें हो सकता है कि चीजों की कमोडिटी कमोर मेरे पैसे की किमत कम हो जाए तो उसके चलते क्या होगा उसके चलते यूईस की एकोनॉमि के उपर एक बुरा इंपक्ट पढ़ेगा मैंने आपको भी बतायते हैं कि एकोनॉमी की पर्फॉरमेंस क मतलब economy depression के और जा रही थी अब depression देखो दो तीन चीज़े होती है geography में आपने पढ़ा होगा depression एक वो आला होता है ठीक है मतलब जो गहराई में गड़े में होता है वो depression आपने psychology वाला depression सुना होगा depression में चले गए लोग ठीक और यह depression जो यह economic depression तो चीज़ों का मतलब वही है कि एक तरह से slowdown में जाना ठीक है तो यहां पर economic slowdown हो गया अब देखो बहुत सारी बार क्या होता है कि एक ही शब्द की अलग-अलग subject wise context मदल जाते है ना सिर्फ depression का मैंने आपको तीन subject में बता दिया और तीनो subject में अलग-अलग तरह से deal किया जाता है बाकि एक basic crux है तो वो यही है कि नीचे की तरफ जाना ठीक अब क्या होता है जब share market में share की value कम होने लगी तो जो national income of US से fell by half तो लोगों की income बिकम हो गई जो country का जितना GDP होता ठीक है वो क्या हो गया वो आदा हो गया आदा हो गया तो आप देख सकते हो कि US की economy इतनी बड़ी थी तो अब वो श्रिंक हो क्या आदी हो गई है तो इसका impact क्या पड़ेगा क्या अभी भी US की economy Germany को लो मतलब US से की जो government है वो Germany को लोन देते रहेगी नहीं देगी क्यों क्य पैसा नहीं है इनके पास पैसा क्यों नहीं क्योंकि इनका पूरा का पूरा economic system जो वो क्या हो गया है collapse हो गया है आया समझ में तो the effect was felt worldwide अभी आपके मन में एक सवाल आ रहोगा कि worldwide कैसे effect को feel किया गया तो उसके पीछे कारण है worldwide इसलिए feel किया गया क्योंकि जैसे आपको पत अब जैसे इंडिया से क्या होता है आज अगर हम देखें कि हमें ग्लोबलाइस कंट्री मतलब क्या है कि सारी कंट्री आपस में connected है ट्रेड होता है पैसा इदर सुधर होता है तो इसके चलते सारी कंट्री अगर क्या करती सफर करती है तो दूसरे के ओपर impact पड़ता ही पड contributor था तो उसके चलते क्या होता है कि जो effect था this effect was felt worldwide worldwide एक economic depression face करने को देखने को मिल रहा था जहां पर worldwide सारी कंट्री सफर कर रही थी अब worldwide सारी कंट्री कर रही तो जर्मनी तो करेगी ही करेगी क्यों कि जर्मनी तो जर्मनी की जो recovery it was totally dependent on short term loans by USA USA से जो short term loans मिल रहे थे उसके उ तो what was the impact on Germany यह हम next video में continue करेंगे तो year of depression के topic के अंदर ही मैंने इसलिए दो सब parts में कर दिया इसे ताकि एक part में आप पूरी कहानी समझ लो कि यह depression आया कहां से और Germany क्यों effect होगा क्योंकि Germany किसके उपर dependent था USA के उपर USA के हलत खराब Germany के हलत खराब होगी अब वो देखेंगे ह समयने आपको यह बता है था ना कि Wall Street Exchange crash हो गया लोगों ने शेयर बेचना स्टार्ट कर दिये तो जैसे 24th October का date दिया गया हमें आपे 24th October में क्या हुआ 13 million shares were sold 13 million shares मतलब 13 million पैसे नहीं बोल रहे है शेयर बोल रहे है number of share 13 million share कितना होता एक करोड़ तीस लाग कुश सेल किया ग इसा जब लोगों ने क्या कर लिया वापस निकाल लिया अपना तो उसके चलते दिखती बात economic crash होगी यह photo है कहा का Wall Street Exchange का आज ऐसा नहीं दिखता हो ठीक है लेकिन यह उस समय का बता रहे है कि उस समय पर जैसे रश था बहुत ज्यादा सारे लोग आज तो सारी चीजे transaction करते थे तो उस तरह से आप देख सकते हैं कि कितनी भीड लगी हुए सारे लोग शेयर बीचने आगाए अपने यह सारा सब कुछ पड़ा हमने the year of depression part 1 में part 2 में इसी को continue करेंगे हम देखेंगे what are the impact on Germany ठीक है impact क्या रहा जर्मनी पर उस सारा सब कुछ हम next video में पढ़ने व topics एक arranged format पर available है जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हो डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्रास सिंह राजपूद welcome to magnet brains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the year of depression part 2 पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था पिछले वीडियो में हमने the year of depression part 1 पढ़ा था जिसमें मैंने आपको एक basic outline बता दी थी कि depression है क्या चीज़ ठीक है क्यों आया था हमने यह देखा था कि Germanic economy धीरे धीरे recover कर रही थी recover क्यों कर रही थी क्योंकि US loan दे रहा था ठीक ह लेकिन क्या होता है कि US की ही economic collapse हो जाती है क्यों collapse होती है क्योंकि वहाँ पे जो उनका Wall Street Exchange था वो crash हो जाता है अब वो crash होता है तो US की हालत परस्त है भी ठीक है US की ही economic हराब है तो क्या वो लोन दे पाएगी नहीं दे पाएगी तो अब हम उसी कहानी को आगे बढ़ाते हैं कि जब लोन देना बंद हो जाता है तो Germany में क्या impact होते हैं ठीक है तो हम year of depression जो पढ़ रहे हैं तो उसमें हमने last point ये भी पढ़ा था कि the effect was felt worldwide ठीक है worldwide सारी countries ने feel किया था इस चीज़ को तो अभी हम वही discuss करेंगी कि worldwide कैसे feel किया था क्या हुआ था worldwide ठीक है तो जो economic crisis थे तो economic crisis had a deep impact on German economy ठीक है economic crisis जितने भी थे तो उनका अगर German economy के उपर प्रभाव देखा जाए तो बहुत गहरा प्रभाव था ठीक है अभी आपको क्या करना है अभी आपको सबसे पहले question लिखना ही है question इस तरह इससे पुछा जा सकता है how did the economic crisis had a deep impact on German economy या फिर what were the impact of great depression या फिर the economic depression on German economy तो question किसी भी sense में पुछा जाए आपको ध्यान क्या रखना है आपको ध्यानी रखना है content अलग अलग शब्दों में पूछा जा सकता है अब यह question पूछ लिया what was the impact when US stopped giving loan to Germany ठीक है तो question किसी भी शब्दों में आ सकता अगर आपको इतना पता है keywords क्या होना चीए loan ठीक है या फिर economic depression year of depression इनमें से keywords है यह शब्द के साथ में अगर question पूछा जाता तो question समझो और सारा content जो हम discuss करेंगे वो लिख दो clear है तो इसमें मैं आपको दो perspective दूंगा ठीक है एक तो हम impact दे industrial production was reduced to 40% 1932 ठीक है 1932 आते आते क्या होता है कि industrial production जो था तो 40% तक reduced हो गया 1929 में जितना था मतलो 1929 में अगर यह 100 रुपे का products produce करते थे तो 1932 आते आते इनका product अब मातर 40 रुपे में produce हो रहा था मतलब 40 रुपे के product produce कर पा रहे थे तो इस तरह से क्या हुआ है हमने देखा क की industrial production जो था वह reduce हो गया कितना reduce हो गया 40 पर्सेंट तक रडियूस हो गया ठीक है अब जब इंडस्टरी में production नहीं होगा प्रदक्शन नहीं होगा तो क्या अब जैसे production नहीं हो नहीं हो रहाँ तो कि्या लोग cream वेर्योजगारे गूम रहे हैं तो इस तरह से unemployment बढ़ जाए reduced wages तो वरकर्स बहुत सारे वरकर्स ने तो अपनी जॉब छोड़ दी जॉब छोड़ दी किया उन्हें निकाल दिया गया मतलब अब मेरी इंडस्ट्री में काम ही नहीं होगा तो मैं वरकर्स को क्यों रखूंगा दिखती बात है मैं अपने जेब से पैसा कब तक लगाऊंगा तो वो क्या करेगा वो इंसान ज्यादा वरकर्स को अपने रखी नहीं सकता है उसे वरकर्स को निकालना पड़ेगा क्यों क्योंकि वरकर्स को पैसे कहां से देगा उसका प्रोडक्शन ही नहीं हो रहा है आया समझ में तो यह एक प्रॉब्लम हो गई और अगर कुछ वरकर् कितना साहंट लाग साहंट लाग लोग बेरोजगार घूम रहे थे उनके पास कोई काम नहीं था अब यह बेरोजगार हैं तो क्या करेंगे खाना-पीना-बंद कर देंगे क्या सब तपस्या में बैठ जाएंगे ऐसा भी नहीं है आप काम करो या ना करो आपकी बेसिक पैसा है नहीं, government कुछ कर नहीं रही है, job मिल नहीं रही है, तो लोग क्या करेंगे, people will, देखो सारी चीजे, relate करो, उपर वाला point हमने नीचे से relate करेंगे, जब unemployment बढ़ गई है, now people will take up criminal activities, ठीके, क्या हो गया, तो लोगों ने people started indulging themselves in criminal activities, तो criminal activities increased, criminal activities बढ़ गई है, क्यों पैसा नहीं है काम भी नहीं है चलो ठीक है अगर पैसा नहीं होता लेकिन अगर काम दे रहो आदमी काम करके पेट पाल लेगा लेकिन यहां पर आप ना तो पैसा है ना काम है तो लोग क्या करेंगे जिसके पास उससे छुड़ाएंगे क्रिमिनल एक्टिविटीज बढ़ गई है बहुत जारा चोईया होने लगी बहुत जादा मडर होने लगी यह सारी प्रॉब्लम्स देखने को मिल रही थी ठीक है और इसी के अगेंस्ट में लॉइन और पूरा एक तरह से क्या हो जाता है डिस्टर्ब हो जाता है लाइन और घुसा रहेगा गुसा किस रहेगा गुशा रहेगा गवर्मेंट के अगेंस्ट क्यों मैंने बता है कि कुछ भी होता हम किस की कौलर पकड़ेंगे हम पकड़ेंगे तो यहाँ वही अपर पीने जाधा कि लोग लाइन में को जाए कि जॉब मिल जाए अब यहाँवे से कि इन सारी चीजों के कारण लोग इंगरा अगया तो प्रोटेस्ट कॉमन है यहां पर लिखा है और लोगों के पास ठाने पास जौब नहीं था और इस सारा सब कुछ क्यों हो रहा मतलब गले में प्लकाड वगरा लटका लेते थे उस पर क्या लिख लेते थे विलिंग टू डू एनी वर्क ठीक है कुछ भी काम दे दो हमें काम दे दो बस काम करने के लिए इतना जाद इतना जादा परिशानी थी इतनी जादा अनिम्प्लाइमेंट थी उस समय पे अब यह कि मतलब आप इस फोटो को देखके मुस्कुरा रहे हैं लेकिन उसी के साथ साथ इसका मैसेज भी समझो कि एक बच्चा एक छोटा बच्चा घर में परिशानी को समझ रहा है वाय कांट यू गिव माई डैड आ जॉब क्यों कि उसके पापा को जब जॉब मिलेगी तभी उ इकनॉमिक क्राइस वाले टाइम पीरेड में फॉलिंग वैल्यू ऑफ करंसी ठीक है उनकी जो करंसी जर्मन मार्क हमने पताया था आगे डिसकस किया था कि एक डॉलर में लाखों मार्क्स के वराबर वैल्यू हो गई थी कब डैवेस प्लान इंटेडियूस होने के बाद में फिर डैवेस प्लान इंटेडियूस के गए चीज़ें थोड़ी सुधरी लेकिन अब जब डिप्रेशन वापिस आगया तो करंसी की वैल्यू फिर गिनने लगी ठीक है अब जब करंसी की वैल्यू गिर रही तो उसके चलते क्या होता है इंकम सेविंग ऑफ दी पीपल डिम कि कलको काम आ जाए लेकिन अभी क्या होता है आप अगर देखोगे तो आज से 20 साल पहले क्या होता था कि upain dol Bright coming Bank बहुत कुछ आता नहीं विंदी लगता था ठीक है एक लाग रुपे में आप क्या कर सकते तो एक घर खरी सकते थे आज से 20 साल पहले लेकिन आज भी क्या एक लाग रुपे की उतनी ही वैल्यू है नहीं है इसका मतलब क्या है कि इन वैल्यू गिर गई ना पैसे की तो वह यहीं पर बताया कि फॉलिंग वैल्यू तो नहीं आएगा मतलब उसके कंपेरिजन में नहीं आएगा तो इस संस में क्या बोलेंगे इस संस में बोलेंगे कि लोगों की सेविंग्स लोगों की इंकम अपने आप डिमिनेश हो गई डिमिनेश याने अपने आप कम हो जाना अपने आप कम कैसे को या गया से मैं क्यू तो आपका business चलेगा क्या नहीं चलेगा लोगों के पास पैसा होगा तब ही तो आपके product खरीदेंगे तो business got ruined, fall in the agricultural price, affected peasantry, अब क्या है agricultural commodities जो थी तो उनकी भी कीमत गिरते जा रही है और उससे में पर ज्यादा industries नहीं हुआ करती थी, अधिकतर लोग किस चीज़ पर dependent होते थ तो जो peasantry वाला sector है ठीक है जो peasants थे जो भी किसान थे तो agricultural side में पूरे जो rural areas था वहाँ पर बहुत जादा परिशानी देखने को मिली बहुत जादा मंदी देखने को मिली ठीक है अब इन सारी चीज़ों के चलते problem क्या ही feeling of proletarianization ठीक है अब यह proletarianization क्या होता है वो समझा मतलब proletarianization का मतलब यह simple सी चीज़ है कि जैसे मैं आज जिस लेवल में हो जिस ब्रैकेट में हुमानलो सोसाइटी में हम रह रहे हैं आपको बोल देते मिडल क्लास या फिर आज जो बहुत अमीर लोग है तो ठीक है उन लोगों का क्या है उन लोगों को हम कहेंगे कि ठीक है है अपने लेवल से नीचे उतर के ठीक है तो डेकम इम्प्रोवेस्ट टू अफ टू लेवल ऑफ टू लेवल ओफ वरकिंग क्लास ठीक है तो टू ति लेवल ऑफ डब लोगया शाय़ color to the level of working class तो बिकम इमप्रोवेस्ट टू लेवल ऑफ वरकिंग लास यह नहा किПрो ले이지 आप देखो पिछले वीडियो में मタ töप मोटा नीचा जा सकता था वह नेशीगा हुआ क्या होता है थे पूछा जा सकता है मैं आपको आपold पाई किटो करो मियंचे आगया उनका लेवल अपने जो economic depression आये जो economic crisis आये उसका impact क्या रहा जर्मनी के उपर तो हमने जर्मन सोसाइटे के उपर यह impact देखा अब सवाल है आती हमने इस photo में देखा कि एक चीज़ और हाँ यह what was the result of all this problem तो यह जो सारी समस्या हो रही थी इन समस्याओं के चलते परिणाम क्या देखने को मिलें इन समस्याओं के चलते क्या impact हो सकता है तो देखो हमने देखा photo में कि किस तरह से strikes वगेरा हो रही है ठीक है चीजों की कीमत कम होगी लोग unemployed है बहुत जादा तो लोगों के अंदर एक घुसा था और उस घुसा चलते क्या है कि चीजें बदली जो जर्मणी की political atmosphere था उसमें changes आए लोगों का जो देखने का नजरिया था चीजों को लोगों का जो country को चलाने का नजरिया था वो बदल गया लोगों सिंबल सी चीज है क्या होता है कि आज हमारे देश मगर कुछ हो रहा है और आपके हिसाब से जनता के हिसाब से सही नहीं हो रहा है तो जनता क्या चाहेगी कि government बदल दी जाए क्योंकि हम expect काता है कि कोई दूसरी government आईगी हो कुछ दूसरा अच्छा काम करेगी तो इस sense में क्या है इस sense में यही हुआ है है कि लोगों ने देखा कि यार बहुत बुरी condition होगा कि अब बदलावचछाहिए तो बदलाव की चाहा में लोगों ने कया क्या क्या वहाद है मतलब conclusion में हम वो देख लेंगे कि changes क्या मिले लेकिन यहां पर बीच में question निकल के आता है जो हमने आगे भी discuss किया था वो क्या था मैं आपको भी बताता हूं आगे ठीक तो problem of economic depression had changed the political atmosphere of the Germany मतलब जर्मनी का political atmosphere था political atmosphere समझते ना political atmosphere मतलब कि जिस तरह से political चीज़ें चलती है वहाँ पर वो सारा सब कुछ बदल दिया किसने बदल दिया economic depression ने जो economic depression हो रहा था तो उस economic depression में क्या problem थी उस economic depression में यह problem थी कि लोग परिशान थे अब लोग परिशान थे तो लोगों ने सोचा कि आप जो government है government को बदल देना चाहिए ठीक है तो कैसे change किया how वो मैं आपको बताता हूं ठीक है जो अभी तक कौन control कर रहा था चीज़ों को विमर रिपब्लिक कर रही थी ठीक है हमने starting में क्या पढ़ा था विमर रिपब्लिक had some inherent defect पढ़ाया था अभी inherent defect क्या थे वो मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूं तो आपको विमर रिपब्लिक के पारे में देखो कितनी सारी चीज़े पता चल गई मैंने पूछा था विमर रिपब्लिक में inherent defects थे उसने treaty of ourselves को sign करा था और सी के साथ साथ में क्या है कि लोगों को मानना था कि जो disgrace ourselves में आई ए उसका responsible विमर रिपब्लिक है ठीक है तो इस sense में विमर रिपब्लिक को लोगा support नहीं करते थे उसको appreciate नहीं करते थे तो inherent defects को मैंने सिर्फ वहाँ प depression हमने देखा तो यह जो economic crisis में जितने भी परेशानी हो रही थी इन परेशानियों के अगेंस्ट में विमर रिपब्लिक ने कोई solution नहीं दिया विमर रिपब्लिक मतलब कुछ एक बोल सकते alternative नहीं ले पाई लेके आप आई जिसके चलते वह economic depression से country को बाहर निकाल सकें लोग and effects देखो सबसे पहला था proportional representation proportional representation क्या होता इसे समझे proportional representation का मतलब यह होता है कि जर्मनी का जो constitution था उसमें सिस्टम था कि election होते हैं जैसे आज हमारी country में election होते है हम क्या रहते हैं कि जिस party को majority मिली यह ठीक है जिस party को majority मिली वो क्या तो करेगी government है मान लो अब जर्मनी में क्या election होना है जर्मनी में election होने के बाद में मान लीजिए कि 1234567 तो अब जर्मनी में क्या करना है अगर eight leaders है ठीक है तो eight leaders को क्या करना है elect करना है तो 8 leaders elect होंगे लेकिन क्या होगा कि अगर मानलो 8 अलग अलग party के आ गए तो हम क्या करते हैं यहाँ पे यहाँ पे तो बड़ी दिक्कत आ गई है अब किसको आप leader बनाओगे किसको power दोगे तो उसके चलते क्या होता था कि सभी लोगों को power मिलती थी यहाँ पे proportional representation था मतलब जिस party को जितने vote मिले जिसे मानलो 10 party ने participate किया election में और 10 party में से क्या एक party को 20% मिल गए एक party को 10% मिल गए एक party को 5% मिल गए एक party को 30% मिल गए तो उसके चलते क्या है कि जिसको जितने percent vote मिल रहे हैं उस हिसाब से क्या करेगी participate करेगी proportional representation है मतलब हर party को क्या मिलता था proportion मिलता था जिसके चलते वो politics में participate करती थी government में participate करती थी अब जब हर party को participate करने की आजादी दे दी तो अब आप सोच सकते हो कि एक ऐसी government बना के देखो imagine करो Indian context में एक ऐसी government बनेगी minister हो गए तो उसके चलते क्या है कि ऐसी government मनेगी जिसे मिली जूली सरकार बोलेंगे जिसमें हर party का इंसान होगा क्यों क्योंकि उनका जितना vote मिला उस proportion में उनको seeds दे दी जाएगी तो इसके चलते क्या होगा इसके चलते no party can achieve majority तो majority तो कभी आना ही नहीं है तो उसके लिए failure पता है कौन साबित हुआ उसके लिए failure यह साबित होता है proportional representation क्योंकि कभी कोई decision नहीं ले पाते थे decision क्यों नहीं ले पाते थे मानलो चलो Nazi party जैसे example ले रहे नाजी party में आ गई है majority में मतलब नाजी party को मानलो 40% vote मिल गए लेकिन 60% vote आज भी किसके रहेंगे अलग-अलग दूसरी parties के रहेंगे अगर दूसरी parties नाजी party को post कर रही तो नाजी party कुछ काम नहीं कर पाएगी तो हमेशा क्या रहता था हमेशा एक तरह से collision बना रहता था तो यह सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता था कब यह सारी समस्याओं का सामना करना पड़ रहा था जब यह मर रिपब्लिक यह पिर कह सकते जो विमर constitution चल रहा था जैमनी में विमर constitution के अंदर कुछ inherent defects थे पहला हमने समझा क्या था पहला था प्रपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन क्लियर है अब प्रपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन हो गया अब कोलीजन नहीं मिल पाएगा तो कोलीजन मतलब यहां पर क्या बोलते है गवर्मेंट बनाते हैं सारे लोग एकसान मिलके बना तो लेंगे गवर्मेंट लेकिन चला पाएंगे क्या वो देश को नहीं चला पाएंगे पहला inherent defect दूसरा क्या है दूसरा inherent defect है आर्टिकल 48 अभी आर्टिकल 48 क्या है आर्टिकल 48 यह वियमर constitution के अंदर एक provision था जिसके चलते है इस चीज को समझना यहां पर डिकरी क्या है एक इस तिन और दोनों चीज समझाता हूं article 48 के हिसाफ से क्या है कि President जो होगा, कहां का President इंडिया का? नहीं, जर्मनी के बारें में पट रहे हैं तो जर्मनी का President होगा जर्मनी के President के पास में पार थी कि वो क्या कर सकते हैं President the power to impose emergency, emergency लगा सकते हैं देश के अपर अब emergency लगा देंगे तो उसमें क्या होता जिसे इंडिया में भी emergency लेगी थी तो emergency के चलते हैं कि जो civil rights जितने भी जितने भी civic rights है जो भी नागरिकों को अधिकार है वो सारे अधिकार क्या कर लिए जाएंगे उनसे छुड़ा लिए जाएंगे ठीक है suspended civil rights ठीक है suspended civil rights and rule by decree rule by decree मतलब क्या है कि अब आपको Parliament में कोई भी law pass करवाने की जरुवत नहीं है कि क्या रहती है बहुत सारी parties रहती थीए तो सब की सहमती लेना पड़ेगी सब का approval लेना पड़ेगा लेकिन आर्टिकल 48 के आने के बाद में क्या मतलब आर्टिकल 48 क्या लगा करता था कि अगर एमर्जंसी लगा देते हैं अगर वो इसके चलते दोनों चीज़े एक समय पर आपने पावर को क्या करते हैं बहुत ज़ादा डिवाइड भी कर दिया तो यह सब कुछ क्या बताता है यह सब कुछ बताता कि विमर्जंसी जो बना था वो अपने आप में क्या था इनहरेंट डिफेक्ट लेके चल रहा थे इनहरेंट मतलब उसके अंदर ही डिफेक्ट थे और इनहीं डिफेक्ट के कारण क्या है लोग बहुत परिशान थे कोई भी स्टेबल केविनेट नहीं मिल परिशान थे और उसके चलते वहां का पॉलिटिकल इस फियर जो था उसमें चेंजेश देखने को मिले चेंजेश क्या देखने को लोग अभी बताता हूं में फिर मैंने आपको यह चीज़ भी डील कर दी साथ ही साथ कि विमर कॉंसीशन जो था विमर कॉंसीशन विच क्या कहते हैं therefore we can say vulnerability to dictatorship ठीक है मतलब we can say there exist a vulnerability to dictatorship मतलब क्या है कि अब ऐसी पूरी सिच्वेशन है जहां पे लोगों को लग रहा है क्या democracy में तो कुछ मतलब लोगों ने पूरी आशाये छोड़ दी थी ठीक ना आशाये किस चीज़ से छोड़ दी थी democratic constitution से democracy से ठीक है लोगों असकती थी मतलब Germany was vulnerable to dictatorship dictatorship कभी भी लागू की जा सकती थी जर्मनी के उपर at the same time people lost confidence in democratic parliamentary system ठीक है वलने बलीटी ठीक्टेटर्शिप की उसी के साथ साथ में लोगों ने confidence भी छोड़ दिया था किस चीज़ में जो मैंने आपको भी बता है democratic parliamentary system democracy से विश्वास उट गया था आया समझ में तो यहां तक हमने चीज़े पड़ी the year of depression part 2 तक clear अब देखो क्या है हमने जर्मनी का एक पूरा background समझ लिया अभी तक आप बोलोगा अभी तक हिटलर तो आई नहीं कहानी में हिटलर के बारे में पढ़ रहे हैं chapter क्या हमारा Nazism and the rise of Hitler तो वह मैं आपको समझाता कि हमने background पड़ा starting में मैंने आपको क्या बताया था कि जो भी हुआ second world war तक की कहानी हिटलर ने suicide किया तो उन सारी चीजों की roots कहां मिलती है में first world war में roots कैसे first world war में मिलती है यह part important है हाँ ठीक है यह आपको summarize करवा रहा हूँ पूरी चीजे या फिर next video में करवा हूँ ठीक है मेरे साब से यहाँ पर थोड़ा सा बता देता है एक background तो आपको next video में connect करने में आसानी रहेगी ठीक है क्या होता है कि हमने देखा कि सारी परिशानी जो होती है first world war के बाद में treaty of ourselves के कारण आती है treaty of ourselves के बाद में किस तरह से पूरा का पूरा political atmosphere change हो जाता है political atmosphere change होता है political atmosphere के change होने के कारण वो तो हम देख रहे थी कि political radicalism चल रहा है country में conflict चल रहा है political parties stable नहीं है उल्टा यह वेमर constitution अपने आप में क्या था एक तरह से कह सकते हैं कि परिशानी थी फिर हमने देखा economy की situation बिगड़ती है और यह economy की जब situation बिगड़ती है ठीक है economy पूरी तरह से क्या हो lost the confidence in किसके अंदर confidence खो दिया democratic parliamentary system अब जब democratic parliamentary system के अंदर confidence खो दिया और हिटलर तो behind the curtain काम करी रहे थे वो अपनी power को मजबूत करने की कोशिश करी रहे थे तो अब हम देखतें कि हिटलर ने कैसे took over किया है यहां से जो हम topic start करेंगे वह होगा the rise of Hitler ठीक हिटलर किस तरह से command मे आते हैं किस तरह से power में आते हैं वो अब हम next video से start करने वाले हैं clear तो इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों download कर सकत feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्राश सिंग राजपूत welcome to magnetbrains इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस video में हम पढ़ेंगे Hitler's rise to power part 1 Hitler's rise to power देखिए अभी तक हमने Hitler के बारे में कुछ नहीं पढ़ा चाप्टर लगबग लगबग हम आदा चाप्टर कर चुके हैं आदा नहीं कहेंगे तो भी हम 33% कहीं सकते हैं अब जब इतना चाप्टर हमने पढ़ लिया है और इस बीच में हिटलर के बारे में कुछ नही बताया था कि Second World War में जो भी हुआ जितना भी destruction हुआ जो भी परिशानी हुई उन सारी चीजों के roots को अगर आप trace करोगे तो कहां मिलेगी आपको First World War में तो हमने देखा कि First World War में ऐसा क्या हो गया था कि Second World War करना पड़ा जर्मनी को ठीक हैं तो हमने पड़ा कि Treaty of Versailles किस तर Government चल रही थी जो system चल रहा था वेमर Constitution का यह साही चीजे देखिए अब उस बीच में क्या है यह जो हमने पूरी कहानी पड़ी अभी तक इस पूरी कहानी में एक इंसान बन रहा था क्यों कहां मैंने बन रहा था कारण है इसके बीचे ठीक है मैंने आपको स्टाइटिंग मे चुआ फर्स्ट वर्ड वार के बाद में जितना भी परिशानी जर्मनी को जहिलना पड़ी तो उन सारी परिशानी को जर्मनी में जर्मनी थूरी जहिल रहा था जर्मनी को इंसान थूरी ना है जर्मनी की लोग जहिल रहे थे ना और जर्मनी के लोगों में कौन था जर्मन लोग बोलेंगे और बोलना भी चाहिए क्यों विकॉसी कमीटेट क्राइम अगेंस हुमेनिटी ठीक है लेकिन एक परस्पेक्टिव यह भी होगा मतलब आप यूशूड सी बोड़ी साइड्स ओफ कॉइन तो एक परस्पेक्टिव यह भी था कि हिटलर ने जो भी किया अभी बताओंगा मैं कैसे ठीक है तो अपने देश को फिर से महान बनाने के लिए किया तो हो सकते हैं कि उस समय पे जो लोग उन्हें सपोर्ट कर रहे थे तो उनका सपोर्ट करने का कारण ही रहा होगा पेट्रियोटिजम नैशनलिजम की फिलिंग के अंदर आके उन्हें क्या किया होगा सपोर्ट किया होगा हिटलर को ठीक है चलो खिर उस चीज को बाद में और डिसकस करेंगे अभी क्या है अभी इस वीडियो में पढ़ेंगे बैग्राउंड किसी चीज का बैग्राउंड पढ़ेंगे कि हिटलर पावर में कैसे आए का मतलब क्या है कि देखो सबसे पहली चीज़ सबसे अच्छा वह बाद मापको एक idyat दिता हो में किसी भी इंसान को समझना है तो उसका जीवन समझो सबसे पहले उसका जीवन समझो मतलब देखो की इंसान का जन्म कहा हुआ कैसे की कहां पर क्या किया ठीक है और उसने उसके lifetime period में किन-किन चीजों को देखा क्या सीखा क्या नहीं किया आप अगर यह सब कुछ पता कर ले तो एक इंसान के बारे में तो 50% काम आपका हो जाता है ठीक है कि you have known the person 50% ठीक है आपने उस person को 50% तक समझ लिया कि इंसान कैसा होने वाला है क्या होने वाला है ठीक तो भाई चीज यहां पर होती है क्या कि हम एक हिटलर का पहले बैग्राउंड डिसकस करते हिटलर पावर में आये ठीक है बहुत अची बात है हम उस चीज को भी पढ़ेंगे इसके पहले हम पढ़ते कि हिटलर का बैग्राउंड क्या रहा है ठीक तो ही वास बार इन 1889 इन आस्ट्रिया अब आप सोचेंगे आस्ट्र ऐसा लग रहा है बजपन की फूटो देखें कि यह बंदा कुछ कर जाएगा अब क्या होते हैं कि हिटलर का जन्म होता है और आस्ट्रिया कहा है देखिए यह जर्मनी है ठीक है अब जर्मनी के पास में यह यह यलो कलर में जर्मनी है और यह ब्राउन कलर का कुई साथ इक लरते नहीं क्या था कि और भी तरह से जब हमने देखा था स curds के पहले पहले कॉन रूल करता था सब कर दो जब ओकनर को क्या दो यहां के लोगों के आपस में थो क्या रहती है बहुत ज्यादा क्नेक्टिविटी रहती एक दुसरे से अटैश्ट थे तो वही चीज यहां पर थी कि ऑस्ट्रिया में भी जर्मन स्पिकिंग लोग होते हैं ठीक है यहां पर लेंग्वेज कौन सी बोली जाती थी जर्मन बोली जाती थी तो संस में कहा जर्मनी और ऑस्ट्रिया पॉलेटिकल यह अलग दिख रहे हैं तो फिरोन अपने प्लांस बदल लिए फ्यूचर प्लांस बदल लिए तो वह सोच वह एक आदमी अगर वह आर्टिस बन जाते तो क्या चीज़ें होती क्या वर्ल्ड हिस्ट्री आज हम जैसी देख रहे हैं ऐसी होती नहीं बहुत कुछ बदल गया होता तो इस्ट्री में ह हमेशा यह पढ़ते हैं कि क्या हुआ क्या हो सकता था वो कभी नहीं पढ़ते हैं क्यों अब ऐसे बहुत सारी चीज़ होती है महात्मा गांदी अगर देश में नहीं आते हैं साउट अफरिका से तो इंडियन नैशनल मूमेंट क्या होता है तो क्या हो सकता था वो कभी स्ट first world war first world war जब चल रहा था तो समय पर हिटलर उतने मतलब बड़े तो हो गए थे लेकिन अब देख लो आप 89 से फर्स वल्ड वार 1914-1918 तो उस टाइम पर बड़े तो हो गए थे लेकिन उनके पास उतना पावर नहीं था तो क्या किया उन्होंने लेकिन फिर भी जो कर सकते थे अ मतलब गलत ऐसे मिस्जज्मत कर लेना आपकी जो आर्मी में अन्रॉल करेगा वही पेट्रियॉट कहलाएगा ठीक हम आलसो पेट्रियॉट क्यों क्यों कि हम हर इंसान क्या होता देश के लिए कुछ ना कुछ करना चाहता है मैं आपको एक एक ग्जामपल बता रहा हूं कि उ सबस्क्राइब अठ्रेश कर वाई अच्छा काम किया मेसंजर का काम करते थे मतलब मेसेज पहुंचाना इदर से उदर एक जगा जिन्दा बज़ गए वो ठीक जिन्दा बच गए की बीकेम कार्पोरल एंड आन्ट मेंडल स्फॉर ब्रिवरी तो उनका प्रमोशन होता है क् ठीक, he was very disappointed with German defeat और उससे ज़्यादा disappointed वो क्या थे German defeat and the treaty of vessels ठीक है, treaty of vessels और German defeat से बहुत ज़्यादा परिशान थे German defeat से क्यों थे वो तो सभावी है, treaty of vessels से क्यों परिशान थे, why आप दे सकते हैं इसका जवाब, जी हाँ, बिल्कुल दे सकते हैं, मैं उमिद करता हूं आप से, क्यों क्योंकि हमने देखा था, जैसे treaty of vessels की provision discuss करें, तो कितना ज्यादा injustice हुआ था जर्मनी के साथ में, अब being a German, मतलब कह सकते हैं, जर्मन पेट्रियोट, हिटलर को बहुत बुरा लगा, किया ये तो गलत हुआ है, क्या गलत हुआ है, कि आपको इस तरह से, हमारे देश के साथ में इतना ज्यादा rude इतना ज्यादा harsh नहीं होना चाहिए था, और हिटलर ने उसी समय मनी मन ठानी होगी, एक दिन पावर में आऊँगा, और ये फ्रांस और जितनी भी allies country, जिन्होंने मेरे देश के साथ में ऐसा किया है, बदला जरूर लेके रहूँगा, ठीके, ये हो गया, उसके बाद में क पकड़ बढ़ती जाती है उस party में, he took over it and renamed it the National Socialist German Workers Party, ठीके, तो उन्होंने इस party का नाम बदल दिया, ठीके, नाम करन कर दिया, फिर से, क्या किया, पहले German Workers Party थे अब उसे National Socialist German Workers Party कर दिया, ठीके, अब National Socialist German Workers Party को हम क्या कहते हैं, नाजी party कहते है, आगे समझ में नाजी party क् पार्टी है, जिसमें हिटलर ने कभी अपने आपको अन्रोल करवाया, मतलब कभी पार्ट बने उस party का, उस party का पार्ट बनने के बाद में, धीरे धीरे काम करते गए, उस party के उपर पूरी कमांड ले ली, उस party को नाजी party के नाम से, नाम बदल दिया, अब धीरे से वो क्या पतला है, आप बार-बार सोच रहोंगे, सर यह सा क्यों बोल रहे है, क्योंकि देखो, अगर second world war नहीं होता, second world war नहीं होता था, चीज़ें कुछ होती, second world war हुआ क्यों, aggression of Hitler के कारण, और भी कारण है, लेकिन Hitler का aggression ने उस चीज़ को क्या किया, उस चीज़ को ignite किया था, ठी यह है, ठीक है, he was a very powerful speaker and good orator, अब Hitler के बारे में और कुछ समझते, बहुत अच्छा बोलते थे वो, ठीक है, काफी अच्छा बोलते थे, he was a good orator, orator मतलब क्या है, जो काफी अच्छा बोल सकता है, आपको influence कर सकता है, तो he is known as orator, तो he was a very powerful speaker and a good orator, और इसी चीज़ से वो क् mobilize करते थे, लोगों को क्या करते थे, अपने विचार के towards attract करते थे, अपने ideas के towards attract करते थे, लोगों को अपने साथ काम करने के लिए प्रेदित करते थे, ठीक, he focused to undo all the injustice done with Germany, जितना भी injustice हुआ था जर्मनी के साथ में, उन्होंने उस चीज़ पर focus किया, कि मैं सारी चीज़ों को undo कर दूँगा, ठीक है, undo कैसे होता है देखो, यह है, ठीक है, इसे undo कहते है, बापस से सुधार देना चीज़ों को, तो Hitler ने क्या किया, Hitler ने ये promise किया लोगों से कि जितना भी जो भी गलत हुआ जर्मनी के साथ में, मैं सारी चीज़ों का बदला लेके रहूँगा, ठीक क्यों कि देख रहे थे कि दूसरे देश क्या करे थे, डरा रहे थे, हमने पिछली वीडियो में पढ़ा था ना, कि जब रिप्रेशन देरां बंद कर दिया था जर्मनी ने, तो France ने क्या करा, France ने रूर रीजन, जो इंडस्ट्रेल रीजन था पूरा कबजा कर लिया, तो इस तरह से जर्मनी को बहुत डर के रहना पड़ता था लोग डराते थे दूसरे देश डराते थे ठीक है तो उन्हें बोला कि हमें एक स्ट्रॉंग नेशन मनाएंगे कि कोई हमारे तरफ आख उठा के ना देख पाए वीड आउट ऑल दी फॉरेंड इंफ्लूएंसेस एंड इंफ्लूएंसेस करते हैं हमारे साथ कुछ ना कुछ इंजस्टिस करते हैं तो हम क्या करेंगे उन सब को खतम कर देंगे वीड आउट देम ओल ठीक है एंड कॉंपरेंड इंफ्लूएंस जर्मनी तो इस सेंस में प्रॉमिस दियान रखना आप किसका हिटलर का प्रॉमिस हि लोगों के बीच में इस तरह से प्रजेंट किया जैसा हर पॉलेटिकल पार्टी का कुछ ना कुछ आइडिया होता है ना इलेक्शन से पहले वह आपको आइडिया के बारे में बताती है और आप वोट भी उस इस पर देते हैं अभी तो वोट नहीं देते हैं लेकिन आगे जब वोट देंगे तो हमेशा ध्यान रखना एक पार्टी के आइडियोजी के सांस साथ में यह भी देखना कि वह क्या काम कर रही है तब उसे वोट देना सिर्फ आइडियोजी में बहें के मत चले जाना ठीक है तो आप चलो ठीक है अब क्या होता है कि इस तरह से फॉरें इंफ्लेंसेस को मतलब जितने फॉरें इंफ्लेंसेस थे जो भी कॉंस्प्रेसिस हो रही थी जर्मानी के अगेंस्ट में उन्हें खतम करने की बात करते हैं और अब यह सारा सब कुछ करेंगे कैसे खवाबी पलाओ थुरी ना पका रहे थे वो तो उनके पास में एक प्लान सवाल याता है अभी तक हमने क्या देखा अभी तक तो हमने यह देखा कि वह पेंटर बनना चाहते थे आर्मी में चलेगा यह सारी चीज़ें हुई है ठीक उन्होंने एक प्लिटिकल पार्टी भी बना ली लेकिन अब वह पॉलिटिक्स में घुसते कैसे हैं पावर में कैस यह सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में स्टाट करेंगे क्योंकि हिटलर्स राइस टु पावर पढ़ने नहें विए सीई ठीक उन्होंने क्यां क्या क्या है केश किया hints ऑसारा सब topics बिल्कुल इसी तरह एक arranged format में available है जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हो डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्रास सिंग राजपूद welcome to magnetbrains इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे hitler's rise to power part 2 यह topic हमारे पिछले topic का continuation है पिछले वीडियो में भी हमने यही पढ़ा था hitler's rise to power बस difference है कि पिछले वीडियो में हमने background देखा था कि hitler का जन्म कहा हुआ उन्होंने किस तरह से क्या-क्या चीज़ें करी आर्मी में गए यह सारा सब कुछ तो एक background जो था वह हमने discuss कर चुके हैं अब सवाल यह था कि हमने जो सब कुछ देखा उस हिसाब से हमें अब कहानी आगे बढ़ाना है कि hitler politics में कैसे आए उन्हों किस तरह से power अपने हाथ में ली पावर अपने हाथ में इस तरह से लिखी पूरी country की command उनके हाथ में आ गई तो इस सारी चीज़ें evolve कैसे हुई अब यह सिर्फ हमने hitler को समझा था अब हम देखते कि उन्होंने क्या-क्या किया ताकि उनके पास power आ जाए ठीक है इस वीडियो में यही सारी चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं काफी इंट्रेस्टिंग वीडियो का आप कुछ से एक इंडफ परस्पेक्टिव मिल जाएगा कि कैसे चीज़ें evolve होती है जर्मनी में हिटलर राइस तूपावर तो हिटलर कैसे पावर में रियल संस में आते हैं वह सारी चीज़ा हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं स्टार्ट करते हैं देखो क्या होता है 1923 की प्लान टू सीज कंट्रोल ऑफ बवेरिया ठीक है अब क्या होता है कि बवेरिया क्या है पहल जर्मनी की एक जो साउथ इस्टन प्रोविंस थी ठीक है यह एक जो स्टेट था वो था बवेरिया ठीक है अब बवेरिया में क्या होता है जैसे और आज तो इसके पास से लगवेरिया और हिटलर ने क्या सूचा कि यहां की स्टेट गवर्मेंट जो है ठीक है मतलब यहां क की गवर्मेंट के उपर क्या कर लेता हूं मैं अगर कंट्रोल कर लेता हूं यह की हिसे एक स्टेट की आपके पास पुरा कंट्रूल है तो आप उस इस्टेट की पॉलिटिकस करके ते देश की पॉलिटिकस और यहांगे की कोशिश करेंगे वही ची Colin आतो ऑफ जढ़ा सब्सक्रांद कृश्य सकते के वो समझya के ऊता के विए कि इपको सम्जा इंट्रसटिंग में बता रहा और ओव टपिक जा कि बताते हैं जो को क्या होता है 1923 में हमने एक और चीज पड़ी थी क्या पड़ी थी ध्याने चलो मैं बता देता हूं आप रिकॉल नहीं कर पाओगे बहुत मतलब पीछे चुड़का है ना उस टॉपिक को लेकिन ऐसे ध्यान रखना रिलेट करना है हमने देखा था कि जब स्वेशे स्थ और एकनॉमिक सीच्वेशन की क्राइशिज हो रहे थे वाले लिक में देखा साइकनामीग क्राइस के टाइम पर 1923 में से हमारा इंड़्यक्त בח कैन्स के ऑनलेटたい प्रांस ने जब रूर एकापचर कर लिया था तो हिटलर प्लांड टू सीइस कंट्रोल और बैवेरिया कि फूर करेंगे वह फिर प्रांगे के साथ मैं गलत हो रहा उसको में सही कर दूँगा, यह प्लानिंग थि लेकिन च्या होता है हिटलर क्या होते हैं इस प्लान में सक्सेस्फुल नहीं हो पाते हैं और वो फेल हो जाते हैं अब जब हिटलर फेल हो जाते हैं तो फेल कैसे होते हैं मतलब पता यहां पर क्या होते हैं जो इस तरह से वह सीज करने के लिए लोगों को अपने साथ इखटा करके निकलते हैं तो यह जो mission था उनका उसमें fail हो जाते हैं and he was arrested for Tiersen और उन्हें देश-द्रोग के अपराद में क्या कर लेते हैं arrest कर लेते हैं बोलते हैं तुम तक्ता पलट करना चारे हो तुम government के अगेंस्ट में आवाज उठाना चारे हो तो देश-द्रोग हो गया थे स्वतंत्रता सेना नहीं थे लेकिन विटिशर्स उनके पर आरोप क्या लगाते थे देश-द्रोग का आरोप लगाते थे तो देश क्या होता है देश एक तरह से चाहिद उस जेल का नाम तो जिस जेल में डाला था उस जेल के बाद में फिर जो यहां की government थी वैविरिया प्रोविंस की उन्हों को यह लगता था कि यार हिटलर तो जो भी कर रहें सही कर रहें तो इस थोड़ी से सिंपती थी तो पांस साल की जेल नौ सा नौ मेहनों में ह जेल से चुड़ने के बात में उन्हें क्या खाराएं टीनेसली अपनी जो पाटी सी थी कौनी पाटी थी नाजी पाटी के साथ में पावर चेल करते रहें जिल्टलर उन्होंने सोचा कि यह बहार तो हाथ में लेना ही होगी मुझे तो क्या होता वो 1923 में 1924 में छुड़ जाते हैं फिर क्या होता वो continuously election में participate करते रहते हैं पहले तो उन्हें vote नहीं मिल रहे थे ज्यादा ठीक है फिर 1928 की election में जब उन्हें participate किया था तो नाजी party got 2.6% vote in risk tag risk tag क्या थी बताया था recall करो यह risk tag ठीक है बताया था ना तो यहां पर वही सिस्टम है कि हिटलर के पास में कितनी सीट आएगी हिटलर की पार्टी के पास 2.6% सीट आएगी तो 1928 में यह सीन था और यह continuously struggle करते रहे आगे बताऊंगा ठीक है अब क्या होता है 1928 में उन्हें यह struggle कर रहे थे इस समय पे 1928 के में कितने 2.6% मिले लेकिन यह struggle कुरह ना continue रखा continuously क्या कर रहे थे वह continuously participate कर रहे थे elections में ता कि उनकी पार्टी को थोड़ा सा support मिले ठीक है बट दिविधीग डिप्रेशन नाजीजम विकाम अमास मुवमेंट ठीक है अब क्या होता है कि अभी ज्यादा सपोर्ट नहीं मिल रहा था 1923 से 1928 तक हमने देख लिया लेकिन 1928 के बाद में जैसे जैसे ग्रेट डेप्रेशन बढ़ता चले गया ग्रेट डेप्रेशन मतलब क्या जो एकोनॉमिक क्राइसिस हमने पढ़े थे अब रिलेट करते चलना है अब एक मतलब उस पॉइंट पर आगए हो चैप्टर के आप जहां तक आपने चैप्टर का पूरा बैग्राउंड समझ लिया है तो आपको सुर्फ रिलेट करना आपको कहानी समझ में जाएगी ऐसा क्यों हुआ आपको कहानी समझ जाएगी ग्रेट डिप्रेशन के टाइम नाजीजम का सपोर्ट क्यों बढ़ा मैंने आपको बताया था क्यों कि हिटलर ने प्रॉमिस किया तो अंडू अल्दी इंजस्टिस ठीक है उसके बाद में जर्मनी को फ मास मुमेंट बढ़ गया अब आप पूछेंगे मास मुमेंट क्यों बढ़ रहा था क्यों क्यों कि विकॉस अफ नाजी प्रॉपागेंडडा यंद्पॉमिसस विच हिटलर मीड इंड जिस तरह से क्या करते थे जो प्रॉमिसस किये थे लए पिछली वीडियो में बताया थ और उसका रिजल्ट क्या देखा हमने कि जो स्ट्रगल चल रहा था 1928 में 2.6% वोट थे लेकिन 1932 आते आते चार सालों के अंदर अंदर नाजीजम का सपोर्ट नाजी पार्टी का सपोर्ट इतना बढ़ गया कि नाजी पार्टी गॉट 37% वोट इन रिस्टेग ठीक है जर्मन कि पार्टी पार्लेमेंट में बनी वो कौन थी नाजी पार्टी थी आया जमझ में तो ये सारी चीज़े हो गई कब ज है चीज हो गई किस और यह साही चीज़ें हो गई किस तरह से हिटलर पावर में उस टाइम पिरेट पे हमने देखा ग्रेट डिप्रेशन वाले टाइम पिरेट में नाजीजम का सपोर्ट बढ़ता चले गया क्लियर रिस्टैक मैंने आपको दिखा दिये अभी देखो क्या है यह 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 आपको समझ म में यह जो लास्ट लाइन बताई थी कि जो सपोर्ट बढ़ रहा था इट वास बिकॉस ऑफ नाजी प्रोपगेंडा एंड प्रॉमिसेज विच हिटलर में तो क्या था नाजी प्रोपगेंड़ वो मैं आपको दिखाता हूँ ठीक है देखो नाजी प्रोपगेंडा क्या थ कि हाँ अब हम पावर में आ सकते हैं अब ये एक और नाजी प्रॉपेगेंड़ा क्या हो था है सिंपने करने का तरीका क्या चीजों को वह चीज़ों की आपको करने का तरीका तहाँ जिसके तुरू वो लोगों तक अपने आईडीय Alexandra को अपने विचारों को प्रजेंट करती थी ठीक है और हिटलर के प्रॉमिसेस जो मैंने आपको बताए ठीक है तो अंडो अल्डी इंजस्टिस जन विच जर्मनी तो मेक दी जर्मनी स्ट्रॉंग निशन अगें फॉरेंड इंफ्लेंस इसको वीड आउट करना यह सारी पगेंडा में वह मैं आपको समझाता हूं नियू स्टाइल ऑफ पॉलेटिक्स नियू स्टाइल ऑफ पॉलेटिक्स में क्या था अभी तक जो किसी पीटी पॉलेटिक्स चल रही थी उससे अलग हटके कुछ लाने की कोशिश करी हो नोने यूजिंग रिच्वल्स एन स्पे आपने सुनाओको ना इसपेक्टिक्यूलर परफॉर्मेंज डांसवान्स में में बोल देते हैं तो स्पेक्टिक्यूलर परफॉर्मेंस का मतलब क्या है कि ऐसी चीज़ की जो आपको देखते से साफ जिस चीज से हो जाए बहुत जाब अब अब एप्रभावित हो जाएं क अर्न नाज्य पार्ट्ट सब्सक्स करेंग को इसंवरें आए इसिप्लीन गारें स्टिक्ट रिटल कि और को अपने प्रॉस्ता क्या था सबस्क्राइब कर थे अधरे रैड़ वीडियोसनें आपको संबल बताया लोगों बता है नाजी स 1944 तो यह चीजँने की जाती थी मतलब ऐसा नहीं कि कुछ भी हो रही है पॉले ठीक है लोगों के अंदर क्या एक confidence develop करने की कोशिश करी यह था नाजी प्रपेगेंड़ा ठीक है यह था नाजी प्रपेगेंडा ठीक है they have their own style of doing the things they have their own style of doing the things what I mean by this कि वो जो भी करते थे वो दूसरी पार्टी से अलग करते थे उन्हें क्या करते थे वो जो भी करते थे तो उसे लोग attract होते थे आया समय में फिर क्या होता है और अब जो भी कर रही थी नाजी पार्टी तो नाजी पार्टी जब करती थी यह साही चीज़े तो एक message देती थी छुपा हुआ क्या message देती थी वो message यह देती थी कि Hitler जो एक मसीहा बनके आए है आपके लिए ठीक है आपके लिए मतलब आपके देश की जो economic situation बिगड़ी है जो जितनी भी परिशानी आई है तो उन सारी चीज़ों को अगर सुधार ना है तो Hitler आपके लिए क्या एक मसीहा है एक सेवियर ह रहता है and this captured the imagination of people whose sense of dignity and pride has been shattered बहुत अची लाई रही है ठीक है अब क्या है आप देखो कि जर्मनी में उस समय जो आम जनता थी तो they were suffering a lot ठीक है बहुत ज्यादा परिशानी का सामना करना पड़ रहा था अब जब जर्मनी की जनता को बहुत ज्यादा परिशानी का सामना करन पड़ रहा था ठीक है ना जिनका वहां की जो citizens थे हुस sense of dignity and pride has been shattered foreign influence इतना ज्यादा था उनकी जो अपनी sense of dignity थी वह पूरी तरह से क्या ऊचुकी थी बरबाद हो चुकी थी और वहां पे अगर कोई ऐसी बात करते कि नहीं मैं तुम्हें फिर से एक मजबूत राश्टर की तरह खड़ा करके दूँगा ठीक है तो दिखती बात है कि लोग support करेंगे आया समझ में तो यह हिटलर's rise to power कि मैंने आपको पूरी कहानी बताई एक बार और चीज़ें देख लेते देखो हम जैसे नाजी प्रोपेगंड़ना में यह नाजी सल्यूट है इस तरह से ठीक है तो यह नाजी सल्यूट हो गया यह देखो यह लोग भी नाजी सल्यूट दे रहा है ठीक है यह रेली निकल रही है उन लोगों की मैसे रेलीज होती थी और उसी के साथ में क्या public meetings वगरा होती थी अब देखो कितने सारे लोग है सब कुछ मतलब एक spectacular performance चलती थी कि देखते स लोगों कैसा लगता था बहुत अची चीजे यह रेट स्वास्तिक बैनर वाला जो रेट बैनर वाला जो स्वास्तिक है उनका फ्लैग है यह सारी चीजे में आपको बता रहा हूं कि एक बोलते हैं कि ऐसा समय अंधकार हो जाले वाली बात तो इस चीज को प्रोजेक्ट किय अब उस चीज को प्रोजेक्ट किया तो उसके चलते क्या है कि imagination capture कर ली आम जंता की तो अब इन जो पूरा हमने कहानी पड़ी हिटलर राइस टू पावर में तो हम क्या conclude कर सकते हैं therefore the crisis in the economy, polity and society हमने देखा economic situation बहुत बिगड़ी थी पॉलिटिकल अनिस्टेबिटी थी और यह alternative की तरह निकल के आ रहे थे ठीक है society forms the background to Hitler's rise to power यह line आपको अगर question आता है ठीक है explain the rise of Hitler to power ठीक है या पिर explain how Hitler gained power in Germany तो उसमें आपको last में conclusion वाली जो लिखना है तो यह जरूर लिखना है ठीक है यह आपकी book में starting में लिखी लेकिन आप पूरा answer लिखो conclude करते समय लाइन जरूर लिखेगा clear है यह हो गया कौन सी पार्टी नाजी पार्टी ठीक है तो नाजी पार्टी कौन सी है विकेंदी लार्जेस पार्टी पार्लेमेंट कब कब बनती है 1932 में 1932 में यह situation है कि अभी लार्जेस पार्टी कौन सी पार्लेमेंट में लार्जेस्ट पार्टी है नाजी पार्टी अब यह चीज ध destruction होता है ठीक है कहां पर जर्मनी में वो सारा सब कुछ हम next वीडियो में पढ़ेंगे connect करते चलना looping कर ले ना इस वीडियो को अम उस वीडियो से connect करेंगे कहानी बनी रहना चाहिए ठीक है मैं अलग-अलग parts में इस लिए बनाता हो था कि आपको topics, subtopics समझ आते जाएं और आ सबी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, thank you, thank you very much इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे थी destruction of democracy part 1 पिछले वीडियो में हमारी जो कहानी चल रही थी, उस कहानी की train कहां तक ले आये थे हम? हमने देखा था कि हिटलर के पास में power आ गई है, हमने हिटलर को सारी power दे दी, यहां तक कहानी आ गई थी हमने देखा कि किस तरह से 1932 में जो election होते हैं तो उन elections के बाद में जो largest party थी रिस्टैग में, वो कौन सी थी? नाजी party थी अभी आप लोग सोच रहे होंगा कि वहां तक सब कुछ political चल रहा है, सब कुछ democracy की हिसाब से चल रहा है फिर हम हिटलर को dictator क्यों बोलते हैं? तो dictatorship चालू यहां से होती है कैसे चालू होती है, वो मैं आपको समझाता हूँ तो क्या होता है कि 1933 में, हिटलर के पास में अब यह power आती कि 30 January 1933 में जो वहां के president थे president कौन थे? हिंडनबर्ग, ठीक है, president हिंडनबर्ग offered chancellorship to Hitler यह क्या हो गया? समझाता हूँ मैं आपको, सबसे पहले आप किसे देख लो? आप मिलिए sir president हिंडनबर्ग से, ठीक है यह हिंडनबर्ग है, अब हिंडनबर्ग ने क्या करा? हिंडनबर्ग ने 1933 में 30 January 1933 में चांसलर्शिप offer करी हिटलर को, अब president और चांसलर्शिप में क्या difference है? जैसे हमारे आप देखते हैं कि president जो होते हैं और he is the head of the state, ठीक है, head of the state वो होते हैं, वो सारी चीज़े करते हैं, मतलब हमें दिखता क्या है कि everything happens in the name of president, पता है ना आपको जो भी काम होना है देश में president के नाम से होगा, लेकिन real power किसके पास रहती है हमारे देश में, प्राइम मिनिस्टर के पास में, तो यहां पे भी जो पॉलेटिकल हेड रहता है, उसे क्या कहा जाता है, चांसलर कहा जाता है, ठीक है आपका homework देदें क्या कुछ, homework Google homework यह कि at present कौन चांसलर है, कहां का, जर्मनी का, यह आप सर्च करेंगे Google पर जन्ना नौलेज के लिए, और मुझे बताएंगे comment section में, और आप देखते हैं तो President उस समय पर Hindenburg थे, President Hindenburg ने क्या करा, जैसे हम देखते हैं, हमारे आपी जैसे प्राइम मिनिस्टर को शपत कौन दिलवाते है, President दिलवाते हैं, तो वही चीज़, कि President Hindenburg ने Chancellor Ships offer करी Hitler को, क्यों कर दी, Hitler उनके रिष्टदार थे क्या, नहीं, क्योंकि Hitler की party क्या थी, single largest पार्टी थी रिस्टैग में, तो अब किसी ना किसी, Chancellor Ships मतलब Council of Minister की जो Head Position रहेगी, तो वह किसी ना किसी को तो देना पड़ेगी, तो वह किसे देंगे वो, जो भी largest party रहेगी, उसके लीडर को, तो Hitler को Chancellor Ships की Position दे दी, किसने, Hindenburg ने, अब Hitler के पास में एक बार पावर आ आई है, अब Hitler ने वोला, अब नाच ना चाहता हूं मैं आपको, ठीक है, तो Hitler ने क्या करा, Hitler started dismantling democracy, democracy को धीरे-धीरे dismantle करना, जो हमारा topic के मतलब, destruct करना, चालू करा Hitler ने, क्या किया ऐसा Hitler ने कि democracy destruct हो गई है, तो आई ये वो समझाता हूं मैं आपको, ठीक है, अब देखो के बारे में क्यों पढ़ रहे हैं, क्या क्या पढ़ाते जा रहे हो सर आप, उसके पीछे कारे ने, आपकी बुक में एक ही लाइन लिखी है, लेकिन उसके पीछे पूरी कहानी है, वो मैं आपको समझाता हूं, देखो क्या होता है, ये जो mysterious fire broke out होती है, कहां पे, German parliament में, German parliament building में, German parliament building कौन सी थी, रिस्टेक थी हमने पढ़ा था, ठीके, ये देखिए, ये रिस्टेक में ये आग धुआ दिखरा है, क्योंकि उस समय की photo है, उस समय पे, आज जिस camera से हम video shoot कर रहे हैं, वैसे camera तो होते नहीं थे, ठीके, तो फोटो ऐसी ही आती थी, तो German parliament में क्या होता बनके बैठा है, फिर आग क्यों लगवा दी, तो उन्होंने आग इसलिए लगवाई थी, ताकि वो क्या कर सके हैं, जो उनके दूसरे, वो हैं opponents, उनके ओपर ये इंजाम डाल सके हैं, जैसे कभी-कभी होता ना, कि हम खुद हमारा समान चोरी करवा देते हैं, और बोलते है कि इसी ने इंसान ने किया होगा, तो वो इस सारी चीज होती, किसी के उपर ब्लेम डालना होता है, तो, करते हो कि आप लोग ऐसा, तो यह हुआ, mysterious fire एक broke out होती है, वहाँ पे building में, जिसके बारे में किसी को पता नहीं देता, आग कैसे लगी है, लेकिन president, क्या बोलते हैं, कारण hitler क्या बोलते हैं, यह आग communist लोगों नहीं लगाई होगी, communist leader नहीं लगाई होगी, मतलब जो भी parliament में दूसरी parties थी, उन parties के leaders को किसी भी तरह से बस किसी भी प्रकार का उनके उपर क्या लगा देना, चार्ज लगा देना, एक आरोप लगा देना, और उस आरोप के च करने शुक्त करते हैं लोगों को अरेक्ष करने स्टार्ट करते हैं कि इस आदमीन लगना ओँ होगी, तो यह सारी चीजा liter होना चाल हों गई सब्सक्राइब करेंगे चांसलर की एडवाइस पे तो हिटलर जैसा बोलेंगे प्रसिडेंट को प्रसिडेंट वैसा करेंगे वही चीज़ यहां पर होती तो एक फायर डिक्री इशू करते हैं फायर डिक्री क्यों इशू करते हैं फायर डिक्री इशू होती है 28 February 1933 को पावर लिया अभी एक मेहना भी नहीं हुआ है पूरा ठीक है 28 February को एक फायर डिक्री इशू करते हैं जिसके चलते ही कि suspended civic rights such as freedom of speech, press and assembly मतलब बोल जाए कि देश में इस्तिती सही नहीं है हमें emergency लगाना पड़ेगी और उन्हें सारे civic rights जितने भी थे जितने भी civilians को rights थे जितने भी citizens को rights थे सारे rights suspends कर दिये अब जब सारे rights suspended हो जाते हैं civic fire decree के चलते तो उसके चलते हैं कि उसके चलते अब citizens परिशान है परिशानियों को सामना करना पढ़ रहा हूं क्या हमारे पास कुछ rights नहीं अब और उल्टा क्या होगा यह सारे rights सब्सक्राइब कर दिया तो अपने इसाप से कुछ भी कर सकते हैं बोल सकते हैं कि सिटीजन को कोई राइट नहीं देश समालना है देश समालना सबसे ज़्यादा जरूरी है सिटीजन अपने राइट को एक साही डग दो ठीक है यह सारी चीज़े हो रही थी उससे में पर और क क्या किया जाता था जहां पर इस तरह से construction नहीं हो रहा है concentration camp में यह क्या करते थे लोगों को कैसे मारना है लार्ज स्केल पर मारना है देखो एक दो इंसान का murder करना है कहीं भी चौकू लगा दो गया आप इस तरह से लेकिन आपको लार्ज स्केल पर बहुत सारे लोगों को क जहां पर हिटलर ने इस तरह से special concentration camps बढ़ा दिये थे जहां पर जितने भी enemy थे जो भी उनके अगेंस में आवाज उठाते थे तो उन लोगों को क्या किया जाता था पर्सीक्यूट किया जाता था उन लोगों को मार दिया जाता था जैसे एक्जामपल आपकी बुक में दिय आप जाता था ना स्पार्टस लीग वाली तो हिटलर ने क्या सुचा था हिटलर ने सुचा सिर्फ अपनी पार्टी रहना चाहिए तो धीरे धीरे जो भी अगेंस में अवाज उठाता सब को इलिमिनेट कर देते थे यह मरी पब्लीक के जो डेमोक्राट्स वगरा थे उनके 52 types of categories ठीक है मतलब 52 types समझ सकते हो कि अलग अलग ग्रूप कम्यूनिस्ट हो गए डेमोक्रेट्स हो गए जियूस हो गए जिप्सिस हो गए तो इसे 52 प्रकार के लोगों को क्या किया जाता था ग्रूप को execute किया जाता था कहां पर concentration camps में तो इस तरह से आप देख रहे हैं कि ड चलाते जा रहे थे अपने हिसाब से चीजों को मोल्ड करते जा रहे थे ठीक है अब इतलर ने दीरे दीरे सब कुछ किया और फाइनल बोलते ना जो तो finishing shot कहां लगा है Hitler ने हिटलर ने finishing shot लगाया 3rd March को enabling act पास किया एक ठीक है एक एक पास किया enabling act of 3rd March 1933 अब देखो आप देखोगे तो सब कुछ constitution के साब से चल रहा है उन्होंने law पास कर दिया और उसके बाद में उन्होंने इस law में क्या बोल दिया ठीक है आज से democracy खतम दुकान बंद करो democracy की he established dictatorship in Germany जर्मनी नोंने क्या establish कर दी government and started rule by decree ठीक है political parties and trade unions were banned except Nazi party and its affiliates मतलब सारी इतनी भी दूसरी तरह तरह की स्रिफ नाजी पार्टी रहेगी और उनकी affiliates मतलब नाजी पार्टी से जुड़ी हुई जैसे अभी हम पढ़ेंगे कि students की एक विंग थी नाजी पार्टी की ठीक है आगे पढ़ने आले चेप्टर में तो वहीं रहेगी जर्मनी वह बाकि सब कुछ सारा सब कुछ बंद करत दिया सब को Hitler ने अपने कंट्रोल मिला दिया तो इस अंडर दी कंट्रोल ऑफ स्टेट स्टेट मतलब क्या स्टेट याने हिटलर क्योंकि पूरा कपूरा डिक्टेटर के पास में सारी पावर आ जाती ना तो यह सब कुछ हुआ और इन सारी चीजों के थ्रू हिटलर ने क्य है किया डैमो Phase को डिस्ट्रक्ट कर दिया डैमोगरी को昨्क्र मम करके रे ड गीन कानी लगी हिटलर किस तरह से पावर में ठीके एक पडिक्स में घूजने के बादमें किस तरह से को क सब्ट कर ऋक्रा के अंदर बुक में आपको explain किया है तो मैं आप उसको एक अलग segment में explain करूँगा क्योंकि कहानी अलग हो जाती है कि इटलर यह समझ रहा थे कि लोग आवाज उठा सकते हैं तो लोगों को control करने के लिए क्या किया था वह सारा सब कुछ हम पढ़ेंगे इस चैटर के नोट्स आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर जाकर आप class 4th से class 12 तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में part 2 के साथ thank you thank you very much hello everybody this is दिग्राश सिंग राजपूद welcome to magnetbrains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हमारे पिछले topic को continue करेंगे क्या पढ़ा था हमने पिछले topic में पिछले topic में हमने देखा था कि किस तरह से democracy को destruct किया गया हिटलर के दवारा मैंने आपको सारी चीज़े बताई कि क्या क्या हुआ enabling act पास किया गया और हिटलर को जैसे ही क्या chancellor ship मिलती है तो उन्होंने किस तरह से democracy को dismantle किया था वो सारा सब कुछ पढ़ा था और एक सवाल देखे गया थे मैं आपको सवाल क्या था सवाल ये था कि क्या लोग इस चीज़ से खुश थे अब बोलें सर बहुत खुश थे लोग तो इतना अच्छा लगा थो लोगों को डिक्टेटर्ष्प आगे नहीं ऐसा नहीं था लोगों के मन में क्या था डिसकंटेंट था अब लोगों के मन में जब डिसकंटेंट था तो लोग शो भी करते होंगे, लोग प्रोटेस्ट करते होंगे, लोग आवाज उठाते होंगे, लेकिन अब हिटलर जब यहां तक आ चुके थे, ठीक है, डिक्टेटर्शिप अपने आपको, मतलब अपने आपका as a dictator established कर लिया था, त then how they were, ठीक है, थोड़ी सी घरबड हो जाती है, आप उस चीज को tolerate कर लेना, then how they were controlled, ठीक है, तो अब लोगों को control कैसे किया जाता था, अगर लोग खुश नहीं थे, वो प्रोटेस्ट करते होंगे, तो लोगों को control कैसे किया जाता था, control करने के लिए क्लिए क्या था, उनके Special Surveillance and Security Forces were established, ठीक है, मतलब बहुत सारी अलग-अलग Special Surveillance, Surveillance मतलब क्या होता है, निगरानी रखने के लिए, निगरानी रखने के लिए पुलिस बना ली थी, Security Forces, Security Forces बना ली थी, जो क्या अगर के रखेगी, सारी चीजों को law and order को maintain करके रखेगी, और ये देखेगी कि उन Special Surveillance and Security Forces बना ही थी, they were made to control and order society in the way they wanted, ठीक है, they wanted मतलब क्या है, Nazi wanted, ठीक है, the way Nazi wanted, अब क्या होता है, इस चीज को समझेगा, कि ये जो mechanism बनाया है, Special Surveillance and Security Forces, तो इसमें Regular Police तो थी ही थी, ठीक है, Regular Police कौन-कौन सी थी अपनी, तो Regular Police और SA, जो Strong Troopers थी, तो ये Regular Police का का काम होता थ इदर उदर, पुलिस दिखा दे आपको, ठीक है, ये देखिए, तो यहाँ पर आपको ये Regular Police दिख रही है, आज की फोटो है, ठीक है, हिटलर के टाइम परेट की नहीं है, तो इस तरह से Regular Police ये, ये जैसे, ये Regular Police, हिटलर के टाइम की फोटो है, पेंटिंग है, तो आप और, ठीक है, Regular Police के अलावा, गैस्टपो, गैस्टपो क्या है ये, ये Secret State Police है, Secret State Police को Establish कर दिया था, ठीक है, The SS, Protection Squared है ये, ठीक है, Protection Squared मतलब जितने भी नाजी लीडर्स थे, ये दिखती बात है कि नाजी लीडर्स के अगेंस्ट में आवाज उठ रही है, तो नाजी पुलिस फोर्सेस थी, जिने क्या किया गया था, जिने Establish किया गया था, और ये पुलिस फोर्सेस, वही सारी चीज़े करती थी, जो कौन चाहती थी, नाजी पार्टी चाहती थी, अभी क्या है, अभी आप देखेंगे कि ये इत्रा, भारी भरकम, इनतजां, सुरक्षा का क्या क्यों किया कोई टेरिस्ट अटेक होने वाला था लेकिन रीक बनrin जो कर रहे थे वह भी किसी टेरिसम 12 कम नहीं था अब जब वह ऐसी टेरिसंब से कम नहीं उस आवास का भी गला दबा दिया इतने सारे police forces से इतने सारे कह सकते हैं कि armed forces के साथ में तो हम कह सकते हैं कि organized forces with extra constitutional power extra constitutional power एक किसी को भी कभी भी arrest कर लेना कभी भी किसी के ओपर किसी प्रकार का इंजाम लगा देना यह सारी चीजें तो यह क्या एक्स्ट्रा constitutional power दे गई इन पुलिस forces को तो इस और्गनाइज forces with extra constitutional power made the Nazi state dear dead criminal state तो आप देख सकते हैं कि Nazi state क्या है एक तरह से dear dead criminal state बन गया जहां पर क्या है जहां पर civil rights को मतलब ऐसे वालेट किया जा रहा था जैसे तो यह सारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा था अंडर दी टाइम पिरेड वें हिटलर वास डिस्ट्रक्टिंग दी डेमोक्रेसी आप आप दोनों टॉपिक को रिलेट कर पाए तो हमने यह देख लिए कि डेमोक्रेसी पुरी तरह से हो गई है कि हिटलर ने क्या किया हिटलर ने सबसे पहले अपने अपको डिक्टीटर की तरह स्टैप्लीश किया फिर जो कोपो क्रोने की वह सब वह भी जि Obama कर दिए भोटोग्राफ कौछ और दिखा देतें हैंताब को तो यह अलग अलग यह पुलिस और जरमनी है ठीड लोगों के अंदर क्या बाते चल रही, वो समझती थी, सुनती थी, कि कोई revolution तो plan नहीं कर रहा, ये साही चीज़े करती थी, फिर ये जो criminal police है, criminal police का मतलब क्या है कि crimes जो हो रहे थे, तो उसमें कहीं ने कहीं, अभी, जैसे आप अगर history पढ़ेंगे न, आगे जाके बड़ी classes मे लिए, तो ये situation थी, ठीक है, ये साहा सब कुछ बता दिया मैंने आपको, अब next video में क्या पढ़ेंगे, अब next video में हम पढ़ने वाले हैं, कि देखो, Hitler ने अब अपनी power तो बना लिए, लेकिन Hitler को कहीना की जर्मनी को आगे भी तो बढ़ाना था, हमने देखा कि Hitler का objective क्या थ ये सारी चीज़ आप next video में पढ़ने वाले हैं, तो next video में economic reconstruction के साथ मिलेंगे, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सक और download कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com, thank you, thank you very much, hello everybody, this is दिग्रास सिंह राशपूद, welcome to magnetbrains, इस video में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस video में हम पढ़ेंगे economic reconstruction, अभी देखिये, एक recap करवा देता हूं आपको में, पिछले वीडियो तक हम लोगों ने कहां तक ले आएं अपनी कहान political और social conditions थी, they were favorable to Hitler to came in power, ठीक है, अब Hitler power में आते हैं, to Hitler power में आने के बाद में क्या करते हैं, Hitler power में दीरे दीरे जैसे उनकी political party, नाजी party जो रहती है, वो largest party बनती है, उन्हें chancellorship मिलने के बाद में वो क्या करते हैं, फिर अपना रंग दिखाते हैं, कैसे वो democracy को destruct करते हैं democracy के destruction के बाद में किस तरह से लोगों की जो मतलब कह सकते हैं, कि जो उनके against में आवाज उठा रहे थे, उन लोगों की आवाज उन्हें दबाई, ये सारा सब कुछ किया, अब हमने देखा, अब Hitler के पास में power तो आ गई है, लेकिन अब उनका जो सपना था, क्या सपना था उ अब economic reconstruction में हम देखेंगे कैसे जर्मनी अपनी economy को जिसकी हालत बहुत खराब थी, देखा economic crisis जब आये थे, जो great depression वाला time period था, उस हमें पर हमने देखा कि जर्मन मार्क की value भी गिरते जा रही थी, ठीके, उसी के साथ में देखा कितना जादा unemployment था, कुछ भी नहीं था, आपके पास में पैसा, ताकत कबाई कि जब आपके पास में पैसा होगा, अब Germany क्या चाह रहा था, Hitler चाह रहे थे कि Germany एक ताकतवर country बने, ठीके, बट Germany had no money, ठीके, अब Germany के पास में तो पैसा नहीं था, अब पैसा नहीं था, तो power कैसे आएगी, ये एक विटम बना थी, ए economic recovery की, economic recovery पे काम चालू किया, मतलब किस तरह से उनकी economic को recover करवा है वो, कैसे उनकी economic को strong बनाया जा, जब economy strong होगी, तो ultimately वो क्या करेंगे, दूसरे देशों के साथ में लड़ने से, दूसरे देशों के साथ में भिढ़ने से बिल्कुल भी डरेंगे नहीं, ठीके, तो अब क् क्या है, इसके pronunciation बहुत सारे है, आप spelling याद रखना है, हजलमर भी बोल देते हैं, जलमर सैच भी बोलते हैं, इसको प्रनाउंस करते हैं, तो एक economist थे हैं, जिनका नाम था, हजलमर सैच, ठीके, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने economic recovery पे काम स्टार्ट किया, economic recovery पे काम स्ट fully, उन्होंने अपना काम बहुत अच्छी तरह से किया, ताकि क्या हो, जिसके चलते हैं, थोड़ा सा एक तरह से कह सकते हैं, ब्लड आ जाए, एकनोमी थोड़ी सी मजबूत हो जाए, और जिसके चलते हैं, वो क्या कर सकें, अपने aims, aspirations को और आगे तक क्या कर सकें, फैला सके के तो what was done by him, what was done by him, मतलब क्या है, हिटलर के दुआरा नहीं, जल्मर सहिच के दुआर, जल्मर सहिच के दवारा क्या किया गया, तो जल्मर सहिच ने एक तरह से क्या किया, he aimed at full production, अब शब्समजते चलना, he aimed at full production, unnecessary details, जो हमने करी मार्क ने पहले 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 अटा देते हम क्लियर है तो एम डेट फुल प्रडक्शन एंफुल एंप्लॉइमेंट फुल एंप्लॉइमेंट यह बी अंडराइन कर लो तुर स्टेट फंडेड इस्टेट फंडेड वर्क क्रेशन प्रोग्राम अब देखो क्या है जलमर सैश ने सोच लिया था क्या कि अगर आपको किस्ट काम होना चाहि है तो इन्होंने बोला कि हम लोग यह लेते हैं दूसरे देशों से ओर क्या करते हैं च्बं और को से उन्ने च्वह सै उट उसन Wik किस्फ्राऄस धॉप pasture मातलब क्या है कि रोड़मेंट पैसा लग गाएगी मतलब क्या है कि मांनूस आएका अगर्रमें लोगों को काम भी मिल जाएका एकनॉमि में पैसा भी आजाएगा अनेमप्लोयमेंट भी खतम हो जाएगा यह आइडिया लगाया उन्होंने यह धियान रखना है कि वाट वाट वाज रिकवरी प्लान गिवन बाइजलमर सहाच इस तरह से कुश्चिन मन सकता हूँ वाजलमर स फुल प्रेडक्शन एंड फुल दम्लाइमेंट. अब इस सब होगा कैसे थू स्टेट फंडेट वर्क क्रीएशन प्रोग्राम क्या है वह मैंने आपको समझा दिया आगा है अमने यहां तक अब इस बीच पन किया क्या क्या पहले आफ हजलमर सहाच को देख लोंड डोल जा किस चीज़ का काम स्टार्ट किया उन्होंने जब यह काम स्टार्ट किया full production full employment का उन्होंने फ्रैद्व जर्मन सूपर हाइविज जर्मन सूपर हाइवेस प्रड्यूच करें इस प्रोग्राम के अंदर जिसके चलते जलमर सैच ने इस तरह से सूपर हाइवेस बनाए ठीक है उसी के साथ साथ में इसे पीपल्स कार भी कहा गया ठीक है वॉक्सवेगन जिसके चलते क्या है कि इंडस्ट्री लगे की कार साइंगी तो दूसरे देशों को बेच पाएंगे पैसा कमा पाएंगे लोगों को जॉब पाएंगे अब यह तो यहां तो समझ जा रहे है कि यहां चलो कार बनेंगी पैसा आएगा यहां से कैसा पैसा आएगा सूपर हाइवेस से इस तरह से एकनोमिक डेवलप्मेंट हुआ कि आप चीजों का मतलब कह सकते हैं मूवेबिलीटी जो है वह मूवेबिलीटी क्या होना चाहिए आपके पास में जब इंफोर्मेशन टेकनोलोजी उतना जादा डेवलप्ट नहीं था तब जो भी है मैन पावर के उपर डिपेंडेंट देता था जिसकी जल्दी आर्मी पहुझ गी वह जीच जाता था तो इस तरह से उन्होंने सूपर हाइवेस बनाया है ज लेकिन हम इसे अलग अलग पार्ट्स में पढ़ेंगे क्यों क्योंकि आपको एक अलग परस्पेक्टिम मिलते जाया इस पर यह कोशिंड मनेंगा आपने समझ लिया अब पॉलेटिकली किस तरह से रीकंस्ट्रक्ट किया जर्मनी को हिटलर ने वह हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि कैसे पॉलेटिकल रीकंस्ट्रक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तग सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub-topics एक arranged format में available हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं Feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में Thank you, thank you very much Hello everybody, this is दिग्रास सिंग राजपूत Welcome to Magnet Brains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Political Reconstruction पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था पिछले वीडियो में बताया था कि किस तरह से Hitler ने अपने देश की जो एक तरह से कह सकते हैं कमजोर एकोनॉमी थी उस समय पे उसे मजबूत किया तो Economic Reconstruction हमने पिछले वीडियो में डिसकस किया था जलमर सैच के बारे में मैं आपको बताया क्या स्ट्राइजी अडॉप्ट की थी उन्होंने German Super Highways के बारे में देखा हमने Full Production, Full Employment वाला जो State Funded Work Creation प्रोग्राम था उसके बारे में कुछ बताया यह सारी चीज़ हम पिछले वीडियो में डिसकस कर चुके हैं तो अब देखिए Reconstruction हो रहा था जर्मनी का मतलब जर्मनी को फिर से क्या बनाया जा रहा था, मजबूत बनाया जा रहा था, सशक्त बनाया जा रहा था तो अब इस बीच में ऐसा नहीं कि सरफ economy ही कमजोर थी politically भी Germany क्या था, politically भी Germany थोड़ा सा कमजोर था दूसरे देश जो थे वो आँख दिकाते थे, डराते थे जर्मनी को और यहाँ पर एक strong leadership के साथ में जर्मनी ने क्या कि आपने आपको politically भी reconstruct किया, वो कैसे क्या है, वो सारी चीज़े आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो देखिए सबसे पहली चीज़ क्या है, Hitler acquired quick successes in his foreign policy foreign policy क्या होता है, foreign policy simple सी चीज़ है, मतलब इंडिया है, तो इंडिया अपने relation दूसे देशों के साथ में कैसे रखता है these all relations are being governed by foreign policy, ठीक है, तो foreign policy are the set of values, norms, principles क्या सकते हो आप, ठीक है, जो एक country बनाता है to maintain the relation with other countries, ठीक है, foreign countries, तो वो foreign policy हो गई, तो Hitler ने क्या कि अपनी foreign policy को इस तरह से modify किया कि उसको बहुत success मिलती चलेगी, success किस sense में मिलती चलेगी, बहुत success मिलती चलेगी हिटलर को, क्यों क्योंकि उसने क्या करा, सारे injustice जो भी हुए थे, जर्मनी के साथ, उन्हें restore कर लिया क्या injustice हुए थे, कैसे restore किया, तो देखो, हाँ, वही सवाल आता है कि कैसे हिटलर की foreign policy successful करही, तो वो पढ़ते हम He pulled Germany out of League of Nations in 1933, अब इस चीज़ को आप ऐसा ध्यान रख सकते हो, कि हम पढ़ेंगे जो पुरा situation तो 1933 से लगा के 39 तक, 39 में world war छुड जाएगा न, तो यह कहानी, यह वाला जो time period है, इसमें पढ़ते हैं कि इसमें politically किस तरह से reconstruct होता है Germany, तो he pulled Germany out of League of Nations, League of Nations मतलब आज के समय में जैसे United Nations है न, तो ऐसा एक group था, उतना powerful नहीं था, उतना effective भी नहीं रहा, उतना अच्छा भी नहीं रहा, United Nations के बराबर, लेकिन एक group था, अब उस group में जो भी countries रहेंगे तो उन countries को क्या करना पड़ेगा, rules regulation के हिसाब से चलना पर, मतलब Hitler freely काम नहीं कर पाते थे, क्यों, क्योंकि आप League of Nations का पार्ट हो, किसी organization का पार्ट हो, तो उसके rules regulation, follow करना पड़ेंगे, तो इन चीज़ों के चलते हैं, Hitler ने बोला, सबसे पहला काम क्या होना चीए, League of Nations से बाहर आओ, ठीक है, तो पहला, जो उनका step रहा, वो उन Rhineland in 1936, Rhineland ध्यान करो, Rhineland हमने देखा था, कि Rhineland में क्या हुआ, Rhineland को capture कर लिया था, रूर रीजन को capture कर लिया था, किसने, France ने capture कर लिया था, Rhineland वाला जो एरिया था, उसे demilitarize कर दिया था, बढ़ा था ना हम लोगों ने, Treaty of Brussels के साब से Rhineland को demilitarize भी कर लिया था, त आप देख रहे हो, धीरे-धीरे एंटलर क्या होते जा रहे हैं, एग्रेसिव होते जा रहे हैं, वो धीरे-धीरे से अपना घुसा दिखा रहे हैं, किसके towards, मतलब जो कह सकते हैं, वल्ड पॉलिटिक्स जो थी, जो उनकी foreign policy थी, तो उसमें आपको एक चीज देखने को मिल एक चीज समझ में आ रही है, कि अब उन्होंने एग्रेसिव प्रपेगेंडा स्टार्ट कर दिया, जहां पर वो क्या कर रहे हैं, एक तरह से बोल्ड स्टिप्स लेना स्टार्ट कर दिया है, तो he reoccupied the Rhineland in 1936, ठीक है, 1936 में Rhineland को reoccupy करा, he integrated Austria and Germany in 1938, अब ये चीज बहुत देखो क्या होता है, कि उन्होंने एक स्लोगन दिया, क्या स्लोगन दिया, one people, one empire and one leader, आया समझ में, इस नारे के चलते उन्होंने क्या क्या, इस स्लोगन के चलते उन्होंने, Austria जो था, Austria और Germany, तो मैंने आपको पहले भी बताया था कि First World War और उसके पहले के time period देखें, तो ये countries आपस में क्या थी, ये countries आपस में culturally बहुत जादा connected थी, German speaking population आउस्ट्रिया में भी रहती थी, जर्मनी भी रहती थी, तो हमेशा से एक रहना चाहती थी, तो Hitler ने वही क्या, क्या, कि आउस्ट्रिया और जर्मनी को integrate कर लिया कब 1938 में, और क्या slogan दिया, one people, जब एक ही ल leader होना चाहिए, leader कौन में, मतलब Hitler, तो इस तरह से उन्होंने क्या किया, उस तरह से उन्होंने reoccupy कर लिया किसे, उन्होंने reoccupy कर लिया, क्या कहते है, ऑस्ट्रिया को, तो integration हो गया यहाँ पे, फिर आता है अगली चीज क्या है, he captured German speaking student land from Chikoslovakia, आप देखो यहाँ पे क्य इवाजो में था, Chikoslovakia, Chikoslovakia में एक area था, student land, जहां पे क्या बोली जाती थी, जहां पे German language बोली जाती थी, जहां के लोग किसका support करते थे, student land के लोग जो थे, हो Hitler का support करते थे, तो Hitler में उस पार्ट को भी अपने empire में जोड़ दिया, आया समझ में, अभी अब समझ में आएगा देखो, इसको हम pictorically थोड़ा से देखते हैं, तो चीजें समझ में आएगी, ये था Germany, ठीक, ये पूरा Germany है हमारे पास में, अब ये जर्मनी में हमें क्या देखना है, ये देखते चलिए हैं आपे, color कौन सा ले तो इस पर combination कौन सा जमना चाहिए, sky blue color जम जाएगा ठीक हैं, अब देखो, ये हमारे पास में पूरा ये जर्मनी है एक तरह से, ये जर्मनी था, ठीक हैं, highlight हो रहा है ये जर्मनी, अब जर्मनी ने क्या करना स्टार्ट किया है, अपनी foreign policy में धीरे धीरे चीजों को बदलाव करना स्टार्ट करा, पहला point क्या बताया था, League of Nations अपने आपको बाहर निकाला, फिर उन्होंने राइन। गालीर्यों को वापिस क्या कर लिया, capture कर लिया, March 1936 में, ये राइन। वाला एरिया है, ऐसे क्या कर लिया था, किसने capture क्या था तो तो आपको पता है फ्रांस और फ्रांस ने कैप्चर कर लिया था रूर वगेरा का रीजन और उसके बाद में इसको डीमिलेटराइज भी कर दिया था तो इटलर ने उसको खतम किया फिर फिर क्या बढ़ा हमने कि जर्मन और ऑस्ट्रिया जो था तो अंदोरों को इंटीग्रे हो गया है वो लेकिन यह जो आप रीजन देख रहे हैं ठीक है शेड़ेट पाट जो है तो यह शेड़ेट पाट क्या है यह सुडेंट लेंड का शेड़ेट पाट है तो सुडेंट लेंड जो था सुडेंट लेंड किसका पाट था सुडेंट लेंड पाट था चिको स्लोव पार्ट को भी हिटलर ने जर्मनी के साथ में इंटीग्रेट करवा लिया क्यों कि हां पे जर्मन स्पीकिंग पॉप्लेशन रहती थी आया समझें तो यह पॉलेटिकल रीकंस्रक्ष्ट्रक्शन वाला टॉपिक मैं आपको समझाया आयोग चीजें क्लियर हो गई कि किस तरह से हिटलर ने अपनी foreign policy को aggressive foreign policy बनाते हुए चीजों में बदलाव लाए फिर क्या होता है अब आप यह सोचोगे कि जब इतना सब कुछ हो रहा था तो world की जो दूसरी countries थी जो दूसरी powers थी world की वो क्या कर रही थी ठीक है तो उसका जवाब हम आपको देते हैं world की जितनी भी दूसरी power थी तो वो क्या कर रही थी वो इस समय पे सोच रही थी कि चलो ठीक है हिटलर जो भी कर रहा है वो एक तरह से सही है क्यों क्योंकि ऐसा रहता है जिसे आग लगी है जब तक आग आपके घर तक नहीं पहुचेगी तो हम सोचते हैं कि ठीक है वहाँ दूर लगी है तो एक वैसा mindset था तो question यह आएगा why England and other powers were allowing all this तो यह जितना भी जो कुछ हो रहा था यहाँ पे यहाँ पे एक indirect unspoken support देखने को मिल रहा था किसका इन सारी countries का किसके towards Germany के towards क्यों support कर रहे थे Germany के towards उन्हें ऐसा लगता था कि Hitler जो भी कर रहे हैं वो साई कर रहे हैं क्यों क्योंकि उनके साथ treaty of ourselves में बहुत जादा बिकॉस यहाँ परिंट ध्यान रखना विकॉस दे कंसीडर वर्सेल्स ठीकें दे कंसीडर वर्सेल्स वर्डिक्ट तू हार्ष कॉन मतलब जैसे इंग्लेंड और जो दूसरी करने की कोशिश कर रहे हैं तो राइन लेंड जो था तो राइन लेंड ऐसे देखा जाए टेक्निकली तो जर्मनी का था उसको बापी से रियोक्यूपाई कर लिया कोई बड़ा काम निकरा लेकिन आपको यहाँ पर यहाँ क्या करेंगे पूरा हाथ थाम लेंगे तो वह वा इंसान से भीडने में बिल्कुल भी डरेगा नहीं तो वही चीज़ अब यहाँ पर होती कि हिटलर और एग्रेसिव पॉलेसी को आगे बढ़ाते हैं हिटलर जब और एग्रेसिव पॉलेसी को आगे बढ़ाएंगे तो उसके चलते क्या होगा उसके चलते Second World War कैसे होता है Second World War के साथ में डाउनफॉल अगर देखा जाए किसका डाउनफॉल डाउनफॉल जर्मन एंपायर का हिटलर का ठीक है तो वह डाउनफॉल भी हम पढ़ेंगे तो आप नेक्स्ट वीडियो में कुछ पार्ट्स में क्या पढ़ने वाले हैं Second World War and the Downfall of Hitler अभी आप सोच रहे पढ़ने में आसानी रहें ठीक है चीजने क्लेर होती चले जाएं topic specific पढ़ेंगे कि question भी अगर आता है तो आप समझ लेंगे अब जैसे question बनता है How the Germany was reconstructed politically तो आपके पास content है परियापत content है दस नंबर का भी answer लिख सकते है आप जो की पूछे नहीं जाएगा आप से ठीक है यह सारा सब कुछ बढ़ा हमने इस वीडियो में इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते है magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के sub-topics एक arranged format में available है जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और download कर सकते हैं Feel free to visit our official website magnetbrains.com बिलते हैं नेक्ष वीडियो में, thank you, thank you very much Hello everybody, this is दिग्रास सिंह राजपूद, welcome to Magnet Brains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Second World War and the Downfall of Hitler Part 1 इस topic को दो parts में पढ़ेंगे, दो parts में क्यों पढ़ेंगे, क्योंकि एक part में मैं आपको ये बता दूँगा कि किस तरह से Second World War जो है वो start होता है ठीक है, और उसे के बाद मैं दूसरे part में ये बता हूँगा कि कैसे Second World War के start होने के साथ ही मतलब साथ ही नहीं कहेंगे, कि थोड़े समय तक तो Hitler अपनी power की pinnacle पर पहुचते हैं, मतलब ये World War start होती है कि मान लो इस तरह से अगर हम देखें कि Second World War हमारी start होती है, ठीक है, यहां से Second World War जैसे जैसे आगे चलते जाती है तो एक समय पर Hitler की rise होती है, फिर दूसरा Hitler का fall होता है, तो Second World War खतम होता है, तब तक Hitler का fall भी हो जाता है तो ये सारी चीज़े हम क्या करेंगे, ये सारी चीज़े हम इन दो parts में पढ़ेंगे, मतलब Second World War and the downfall of Hitler Part 1 और Part 2 में भी यही चीज़ें पढ़ने वाले हैं क्लियर है, तो इतना सारा सब कुछ पढ़ेंगे हम, इस वीडियो में हम देखते हैं कि किस तरह से Second World War के पीछे क्या background बन रहा था पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था, कि किस तरह से Hitler ने अपने country को politically reconstruct किया कैसे aggressive foreign policy के चलते उन्होंने जितना भी अपना part कभी खोया था, वो क्या कर लिया, वो वापस अपने कबजे में कर लिया और ज्यादा जगा को अपने अंडर में लिया, ठीक है, अब क्या होते जाता है, कि वही वाली बात, उंगली पक्रवा दीती है तोटली रीकंस्ट्रक्टेड पूरी तरह से रीकंस्ट्रक्ट थोरी न हो पाई थी अभी भी देखा जाये तो एकनॉमिक क्राइसिस थे जर्मनी में उतनी अच्छी एकनॉमिक नहीं होगी थी कि अब लोगों को पैसा बाटना चालू कर देंगे तो उन्होंने क्या सूचा कि अब अगर जल्दी से आपको एकनॉमिक रीकंस्ट्रक्शन चल रहा था वो तो ठीक थया ही था लेकिन उसके सानसात में आ हुआ कूछ एकस्ट्रा करना पड़ेगा जिससे आपकोईज मिले ESPED मिले तो इक एक स्पीड कहां से लीपता है he opted for war उन्होंने सोचा लड़ाई लड़के लोगों को हराऊंगा और उनकी territory छीनूंगा territory छीनूंगा मैं थोड़ा सा क्या बन जाऊंगा powerful बन जाऊंगा तो he chose war as the way to overcome economic crisis ठीक है अब सवाल यह आता है कि जब Hitler ने war as a way choose कि war एक तरीका होना चाहिए economic crisis से बाहर निकल के आने का तो सवाल यह आता है कि what was जलमर सैच doing at that time ठीक है तो आपके मन में भी यह सवाल आया होगा कि अगर Hitler लड़ाई की बात कर रहे थे और economist को appoint किया था जलमर सैच को तो उस समय पे जलमर सैच कर क्या रहे थी अब क्या होता है रियार्मामेंट वो समझातों मैं आपको देखो समझना इस चीज़ को कि आपको अगर लड़ाई लड़ना है तो लड़ाई लडने के लिए आपको पैसा कहा लगाना पड़ेगा हतियारों में ऐसा तोरी नहीं कि वहाँ पर जा कि आप बस बातों से लड़ोगे आपको हत्यार भी चलाना होंगे तो Hitler ने क्या करा है कि अपनी एकनोमी में जितना भी जो भी पैसा था सारा पैसा रियार्मामेंट की तरफ लगा दिया Rearmament मतलब देखो हमने Disarmament सुना है Disarmament मतलब किसी को भी हत्यार नहीं रखने देना और Rearmament मतलब क्यों होना कि कोई हत्यार जब बना रहा हो तो एक Arm Race चालू हो गई मतलब लोग हत्यार बनाया जा रहे थे तो Hitler ने कहा कि आप बहुत सारे हत्यार बनाना चालू कर दी है जलमर सैश ने मना बोला कि नहीं ऐसा नहीं करना है क्यों Because their economy was running on deficit financing deficit financing एक नया शब्द आया deficit financing मतलब क्या हो बोल रहे थे कि हम पहले तो उधार की जिंदगी जी रहे है ठीक है जर्मनी मतलब लोगों से पैसा ले लेके deficit financing पे काम चल रहा था उनका कि हाँ economy reconstruct करना है तो इदर उदर की country से हम लोन ले रहे थे और उनने बोला कि इस लोन के पैसे से आप हत्यार बनाओगे तो आपकी economic grow कैसे होगी आप तो इस तरह से हो गया मतलब कि आपने उदार लिया पैसा उससे बॉम बनाया बॉम फोर दिया तालीव जालो बस बॉम फुट गया लेकिन वो किस काम का रहा आया समझ में तो वह बोलते हैं कि यह जो deficit financing financing पर हमारी economic grow कर रही है उससे आप अगर rearmament में पूरा invest कर दोगा तो उससे क्या होगा economic growth नहीं होगी लेकिन लेकिन हिटलर उस opinion के थे जिन्होंने बोला कि इतना जादा सोचने वाले इंसान की मुझे जरुवत नहीं है ठीके he ignored him he ignored him मतलब उन्होंने जल्मर सहच को बोल दिया चलिए आप जा सकते हैं भी तो एक तरह से क्या है कि जल्मर सहच से के economic crisis से बाहर आने के लिए उन्होंने वहार को क्यों choose किया देखो उनका यह मानना था कि economic crisis के लिए आपको resources चाहिए economic crisis से बाहर आने के लिए resources चाहिए ठीके resources कब मिलेंगे जब आपकी territory बढ़ जाएगी ठीके territory बढ़ने से क्या होगा आपको वहां के land resource मिल जाएगा वहां के जितनी बी इंडस्ट्रीज वगरा है सारी चीज़े मिल जाएगी तो उन्होंने सोचा कि resources चाहिए इसके लिए territory को expand करना होगी और इसी ideology के साथ इसी mindset के साथ therefore in September 1939 ध्यान रखना है September 1939 में Germany invaded Poland ठीक जर्मनी ने कहां पे इंवेड कर दिया जर्मनी ने पॉलेंड में इंवेड कर दिया पॉलेंड में इंवेड कर आप पॉलेंड का है वो मैं आपको बताता हूँ और इसी date को कहा जाता है कि इस date से क्या स्टार्ट होता है है को लड़ा है कि अब जर्मनी और पॉलेंड लड़ रहा है ठीक है अब जर्मनी और पॉलेंड लड़ेंड क्यों बोड़ रहे हैं इसे हम ऐतोरी घर्मनी और बोला वोल देपे पॉलना वह all दो वह वह फिलिंग होना चाहिए अब विक्या होता है जलो मढई गहां पैसे लोन नहीं होता है पॉलार्ण पॉलनेंद के अंदर इंवेजन होता है यह चिम्ध हुझ करता है जण पुल्ड करता विश्म us भॉइट करता है तो देखो यह बसुत लखना सब्सक्वार्ड किस दी टार सिकरेंगे ट्याइट सब्सक्राइब नाइटीन था इसको पड़ेगे वभी सोवेट उन्यों को भी डर लगा कि यार ऐसा ना हो जाए कहीं कि यह घर्मनी हमारे अंदर उन्हों फॉट्छा कर दिया तो पॉल्एंड को क्या करा जैसे यह पूरा पॉल्एंड मान लो ठीक है यह पूरा पॉल्हेंड तो सुव्य का पाट था पहले सब। तो सोविट यूनियन ने भी क्या कर दिया और यहीं से व्ल्ड वर का स्टार्ट होता है अब देखो क्या है तो मैं आपको वही चीज बताने वालो है आप सोच रहे थे कि दो देश होता है लेकिन व्ल्ड वर क्यों नाम दे लिया तो समझो क्या होता है अब जर्मनी नी जब पॉलेंड में इंवेड किया तो उसके चलते क्या होता है उसके चलते France and England started war against Germany अब देखों यहाँ पे क्या होता है आप बोलो के जर्मनी ने France और England को तो छेडा भी नहीं फिर France और England ने क्यों लड़ाई चालू कर दी जर्मनी के अगेंस्ट में तो क्या होता है कि international relations में आप एक दूसरे के साथ treaty करते हैं treaty मतलब क्या होता है एक दूसरे के साथ संधी करते हैं agreement करते हैं तो Poland को promise किया था France ने और England ने ठीक है Poland को France ने और England ने promise किया था कि अगर तुमारे towards कोई भी aggression दिखाता है जर्मनी तो हम तुमारी मदद के लिए आ जाएंगे clear है तो इस तरह से promise किया था अब दोस्ती की थी तो दोस्ती निभाना पड़ेगी आप भी निभात है दोस्ती मैं भी निभाता हूँ पॉर में ठीक है in fact the fact that Germany didn't attack on them ठीक है जर्मनी ने उनके उपर अटेक नहीं किया है लेकिन फिर भी वो क्या करते हैं पॉलेंड की मदद के लिए जाते तो कारण था उन्होंने क्या करके रहा था पॉलेंड के साथ एग्रिमेंट की तुम्हारे टूर्ट अगर एग्रेशन दिखेगा कहीं भी तो वो क्या करूँगा में हम एंटर कर जाएंग आपकी मदद के लिए और एक और कारण है पता इ धीरे धीरे करते जर्मणी के करते जर्मणी ने क्या का लिए अस्त्रियां को मिला लिया कुछ नहीं बोला रानलेंड के चैप्चर करें हैं सुठडेन गोलेंगे जद्री और अब अठी हो गई अब क्या करना पड़ेगा ठीकी आप पानी सर सो उपर या yaptव कुछ बोलना पडबे तो सीज्ट के चलते क्या हता से चलते अब इन्हों नग स्टुल्स से यह पीछे से अंगला करतें इनको पर ज़र्मनी के उपड तो आप साथ क्लीटिए आंग से वार वाली स्टीन में अगया ऊगा Maker wellbeing गौंक स्रिकें ठिंवाला पर सब्सक्राइब अंग्रूर्ण हम एक साइट तो देख रहे हैं वार चल रहा है इसका मतलब ये थोटी ना है कि जर्मनी ने भी अपनी टीम नहीं बनाई होगी जैसी टीम हमें यहां देखने को मिल रही है थीक ऐसी ही टीम इदर भी होगी तो यहाँ पे कौन सी टीम बनती वो देखे आप क्या होता है कि यहाँ से वार चाल हो जाती सेप्टेमबर 1939 से लड़ रहा है अभी जर्मनी अकेला लड़ रहा है दोनों फ्रेंट पे समाल रहा है सेप्टेमबर 1930 में जो ट््राइपाटाइट पेक्ट साहिन ह apert यंचनल afinते आपको तो ट्राैपाईट पेख सेंपल सी चीज़े तीन ने ऌपस में एक साहता ऊता अगये थे मतलब जर्मी ने अपनी टीम में ढोगो और जोड लिया था तो एक जर्मनी के साथ में इटली हो गया था दूसरा जैपैन हो गया था तो इन तीनों कंट्रीज ने मिलके क्या करा एक गुरूप बना लिया अब यह तीनों कंट्रीज किसे परिशान करेगी जो अलाइस पावर हमने पढ़ी थी फर्स्ट वर्ल्ड वार में अभी भी बन रही है वो अलाइस पावर अभी US बचा है, USSR भी आभी आजाएगा, Soviet Union भी आजाएगा तो हम देखते कि यहां पर तीनों ने गुरूप बना लिया इन तीनों ने जर्मनी, Italy और जपैन अब इन तीनों ने जब गूरूप बनाया तो इन तीनों के गूरूप का अधिकतर यह भी कहा जाता रोम, बरलिन टोक्यो एक्सिस, ठीक है, just for knowledge, एक्जाम में नहीं आएगा आपके, तो देखो यह फोटो में देखिए, यह जपैन के रिप्रेजंटेटिव, यह हिटलर है, और यह इटली के रिप्रेजंटेटिव है, मैंने आपको वीडियो में हमवक भी दिया था, कि आप जिस तरह से म में एक और डिक्टिटर थे, क्या नाम था, तो मुसूली नहीं, ठीक है, मुसूली नहीं है यह, तो क्या होता है कि इन तीनों ने वो बनाए एक तरह से कह सकते हैं, पैक्ट साइन करा, टापटाइट पैक्ट और तीनों एक साथ आ गया आपस में, अब तीनों जब आपस मे इन तरह से रिटाइलियेट किया, और फ्रांस का, कह सकते हैं कि फ्रांस से पूरी तरह से बदला ले लिया एक, फ्रांस के आधी टरिटरिस को अपने कबजे में ले लिया था, तो हम कहते हैं कि 1940 की अगर बात की जाए, तो end of 1940 तक Hitler was at pinnacle of his power, pinnacle मतलब अपनी power की टॉप प होते जा रहे थे, Hitler ने सोचा में तो जीत जाओंगा, ठीक है, तो western front पे लड़ाई चल रही थी, eastern front पे उन्होंने पॉलेंड में कबजा कर लिया, वहां तक ठीक था, लेकिन एक गलती कर जाते हैं, क्या करते हैं, to ensure food supplies and living space for Germans, ठीक है, जो भी जर्मनी के लोग थे, उन लोग at the Soviet Union in June 1941, ठीक है, तो June 1941 में, Hitler ने किस के उपर हमला कर दिया, Soviet Union के उपर, Soviet Union USSR के उपर हमला कर दिया, ठीक है, and from here, the downfall of Nazi period बिगन, ठीक है, तो जो Nazi period अभी तक चला आ रहा था, उसका downfall यहां से देखने को मिलता है, कि किस तरह से धीरे-धीरे, एक एक करके, क्या कहते हैं, क अगरी, जो यह जो टाय बटायट के बाद में, जो एक alternative power block खड़ा हो रहा था, ठीक है, axis power जो बनी थी ना, इसे Rome, Berlin, Tokyo, axis कहा जा जाता, axis power का ग्रूप था यह, तो यह axis power का ग्रूप का क्या होगा, दीरे-दीरे हारते चले जाएगा, starting के वीडियो में मैं आपको बताया है, जिसको भी confusion ने power कौन कौन से groups थे कौन से नहीं थे आप देख सकते हैं वो सारी चीज़े clear तो यह सारा सब कुछ हो गया अभी तक picture में कौन नहीं आया है US से नहीं आया है Russia नहीं आया अब Russia अब आ जाएगा Russia मतलब उस समय का Soviet Union यह confusion में क्लियर कर दो एक मिनिट देखो क्या है Soviet Union मतलब जब रश्या Soviet Union अग्रुप था जिसमें रश्या और आजू-बाजू की जो countries मैंने आपको इस वीडियो में बताई थी ठीक है यह वाली जो फोटो में बताई था मैंने आपको एक सब्सक्राइब गलत आ गए यह वाला तो आपको बता नहीं है अभी एक्सपेंशन वाला तो Soviet Union क्या है कि उस समय जैसे पॉल्लेंड क्या जू-बाजू जितनी भी country थी ना उन सारी countries को मिलके एक बड़ा सा union बना था बाद में disintegrate होके क्या बन जाता है बाद में disintegrate होके बन जाता है रश्या तो बाद में इसमें फिर एक बड़ी country स्रीफ रश्या रह जाती है लेकिन पहले बहुत बड़ा empire था तो अब क्या होता है कि Hitler जो मैं आपसे कह रहा था कि June 1941 में क्या गलती कर देते हैं वो यह गलती करते हैं कि वह हमला कर देते कहां पर Soviet Union पर अब Soviet Union पर जब वह हमला करते तो यह expansion है वही चीज का ठीक है मैं आपको बता रहा हूं कि map showing German attack on Soviet Union तो Soviet Union में जो major cities है जैसे Stalingard है Stalingard इन सारी cities तक क्या हो गया थे German army पहुझ गई है German army बहुत क्या कह सकते ambitious होगी थी कि अब तो जीत लेंगे हम पूरा का पूरा Soviet Union और Hitler का यहां तक opinion था कि वह चाह रहे थे कि अपने empire को extend करके Japan तक ले जाए ठीक है तो इतने ambitious leader थे ठीक है उन्होंने अपनी चीजों को किया भ तो गुशते चले ही जा रहे थे ना वह अंदर तो यह सारी चीजों पर कबजा कर लिए तब Soviet Union पर जैसी कबजा होता है वहां से चीजें बिगडती है वहां से चीजें बदलती है कैसे बदलती है तो वही हम पढ़ेंगे ठीक है ना फ्रॉम हेर दी डाउनफॉल आफ नाज इस वीडियो में क्या पढने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे Second World War and the Downfall of Hitler Part 2 पिछले वीडियो में हमने क्या पढ़ा था Part 1 में Part 1 में हमने यही सारी चीजें देखी थी कि कि किस तरह से Second World War स्टार्ट होता है German aggression के कारण कह लीजिए या फिर कह लीजिए कि Poland के support में France और England उतर आये थे उन्होंने क्या किया जर्मनी के उपर हमला किया और उसके चलते जर्मनी ने फिर इटालियेट करा फिर ट्राइपार्टाइट पैक्ट हो जाता है ठीक है फिर जर्मनी को ये मतलब उमीद जाकती कि और territory expand करना चीए सोवीट union के उपर हमला कर देती है तो अब किसी एक को blame करना सही नहीं है सभी मिली जुली सरकार थी और उसी के चलते क्या होता है उसी के चलते second world war start हो जाता है यहां तक तो ठीक है अभी हमारे topic क्या बोलता है the downfall of Hitler ठीक है तो second world war तो start हो गया है अब Hitler का downfall कैसे start होता है ठीक है और हमने यह भी पढ़ा था लास्ट वीडियो में कि end of 1940s के 1940 अगर देखा जाये तो उस समय तक Hitler was at its pinnacle ठीक है Hitler अपनी pinnacle पे था मतलब कह सकते हैं कि सबसे ज़्यादा कह सकते हैं उस समय पर powerful अगर कोई दिख रहा था वल्ड में तो Hitler थे उन्होंने France के area को बहुत जादा area को अपने अंडर में ले लिया था Poland अपनी अंडर में ले लिया था capitalist pact signed करके उन्होंने दूसरी countries को अपने साथ confidence में ले लिया था तो अब इतने powerful stand पर आके Hitler आखि रहर कैसे सकते हैं तो यहीं चीज़ हम आपको बताने वाले हैं क्लियर है तो यह सारी चीज़ अब हम क्या करते हैं यह सारी चीज़ हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं तो जो सेकेंड पार्ट है दी डाउनफॉल ऑफ हिटलर वो स्टार्ट करते हैं जर्मन अटेक ऑन सोवियेट यूनियन तो इस वाज बहुत बड़ी गलती कर दी उन्होंने और इस गलती के कारण क्या होता है कि जहां वो बढ़ते दिख रहे थे वहाँ से अब घटते दिख जाएंगे नाजी पार्टी का जो ओपिनियन था नाजी पार्टी जिस तरह से आगे बढ़े दी तेजी से तो वो क्या हो जाती अब डाउनफॉल देखने को मिलेगा डाउनफॉल समझातों मैं आपको अब क्या होता है कि जब हिटलर ने क्या किया जब हिटलर ने हमला कर दिया किसके है मिनिंगी हमने यह देखा था रही और सब्सक्राइब कि की तरह लिए की तरह रहा है यहां कभी सबKA के attempt पॉलेंड वगेरा सब कपजा कर लेता देख लो कितनी बड़ी टेरिट्री बढ़ गई है अब जर्मनी इंगेज्ड विट वार इन वार विट फ्रांस और ब्रिटेइन के साथ तो पहले सी लड़ाई में इंगेज्ड है वो यह बात अलगी कि उसने बहुत सारी अपनी टेरि फ्रेंट पर लड़ाई चल रही है लडाई खतम नहीं हुई है तो वेस्टर्ण फ्रेंट पर यह उपर चल रही है पूरी अब इस साथ क्या उन्होंने हमला कर दिया जर्मनी ने किसके उपर सोविएक यून की उपर आपको बताया था जून नाइंटीन फोटीवन में तो की कमी पढ़ेगी ना ऐसे तुरी ना फैक्टरी में बन रहे हैं soldiers बस प्रड्यूस करते जाओ तो अब जब समझे जर्मनी ने पॉलैंड पर कबजा कर लिया और इन्वेट करना स्टार्ट किया अब रश्या की टरिट्री अगर आप रश्यन मैप पे देखोगे तो रश्यन मैप में टरिट्री बहुत बड़ी दिखती है रश्या काफी बड़ा कंट्री तो उसके चलते क्या है कि रश् रश्विंटर रहता उसके कारण क्या है कि जर्मनी के सोलजर जो जर्मन सोलजर जो वह अंदर तो आ गए देखो यहां तक आ गए वह लेनिंगार्ड मॉस्को स्टैलिंगार्ड उनकी मेजर सिटी तक आ गए लेकिन इतना अंदर आते आते क्या उनके सारे रिसोर्स खतम हो है अब जब रिसोर्स खतम हो गए यह तो पीछे किसा कर रहे यह लड़ा नहीं रहे थे इनके सारे रिसोर्स बचे हुए थे इन्होंने बोला आप इने ठक जाने दो ठक गया है ठकने के बात में क्या होता है यह इदर से रिटालियेट करना स्टार्ट करते हैं तो इसके लि सविएट आर्मी इनके उपर हमला करना चालू करती है अब जर्मन आर्मी यहां से हारना चालू होती है जर्मन आर्मी जैसे स्ट्छीं गार्ट पर जो लड़ाई हो रही थी है सबसे पहले यहां की लड़ाए ने के बातके और प्छो पीछे सब intern P.P. इस से का यह यहां की ह प्रिस्ट्री में और आगे पढ़ोगे न आपको पता से लेगा नेपोलियन भी इसी कारण से हारे थे ठीक है नेपोलियन के हार के पीछे बीज़े जाने की तो पीछे जाओगे तो बहुत लंबे दूर तक जाना पड़ेगा इतने वापके आपको पीछे धकेलते जाते थे आने दो आने दो कपड़ी खेली आपने तो वही वाली चीज़े कि आप जितना अंदर जाके रेट डालोगे उतना आपके उपर क्या बढ़ जाएगा टेंशन बढ़ जाएगा क्लियर यह हो गया तो अभी मैं आपको क्या बता रहा था हाँ बता रहे थे हम आपको तो दाउन फॉल में अमने क्या देखा था दाउन फॉल में देख लेकि दो फ्रंट्स पर लडाई लड़ना पड़ रहे थी कब जब रश्याने का जब जर्मनी ने क्या किया सोवेट यूनियन के उपर हमला किया ठीक है टू फ्रेंट्स पर समझ अब इस्टर्नफेंट प्रफ्रेंट पर अरियाल बॉमाइड़िंग कर रहा था कौन ब्रिटिश मतलब बृटें जो है टो बृतेयन अरियल बॉममिंग मतलब कहींता है जिए अर्फोर्स वह सब्सक्राइब टीर वह इस्टर्ट कंड छे सुब मिया बताया चल रही हैं दर यह Western Front पे इधर से लड़ाई चल रही है यह परिशान कर रहे है ठीक जर्मनी को Eastern Front पे यह परिशान कर रहे है तो अब दोनों Front पे मोर्चे खोल कर परिशान हो गया जर्मनी खुद क्लियर है तो War on Do Fronts हो गया अब देखो क्या है अभी तक क्या है यूएस ने एंटरी नहीं करी है ठीक है अब क्या होता है अन्विलिंग टू एंटर बट यूएस आज़से ने डूट पूछा था तो मैंने उनसे प्रॉमिस भी किया था कि मैं आपको उस वीडियो में ही समझाओंगा यह चीज देखो क्या होता है अधिकतर आपने सुना होगा आज भी सुने हमने Cold War का टाइम पिरेट था तब भी सुना था कि USA और रश्या इन दोनों में आपस में बनती नहीं है फिर यह World War के टाइम पर इतनी अच्छी दोस्ती क्यों कर लेते हैं फर्स्ट वर्ड वर के टाइम भी कर ली थी दोनों ने एक ही पार्टी में आ गये ऐसा क्यों देखो सिंपल सी चीज़ें यहां पर आपको यूमन टेंडेंसी समझना है अगर आपको और मुझे आप और मेरी क्या है और USSR आपस में दोनों की नहीं बन रही है लेकिन उनों ने देख लिया कि अगर हम अभी लड़ते रहें तो हिटलर हम दोनों को हरा देगा तो उन दोनों ने दोस्ती करी थी तो इसी कारण से सेकेंड वर्ड वर में भी वो एकी टीम में हो जाते हैं फर्स्ट वर्ड वर्ड आई में जाएंगे ना हमारी एकनोमिक यूपर इंपक्ट आएगा हमारे उपर का हिटलर हमला करने आई रहा है यह सोचा यूएसे ने यूएसे बहुत क्या अपने इंट्रेस्ट के बारे में सोच लेथा सबसे पहले तो इस कारण से यूएसे ने एंटर नहीं किया वार मे मतलब बताते होँरे सानओं और अमेरिका क्रणा डारेक्ली स्कॉर्ट में पैसा जरूर बेरा था इंटको फ्रांसको तो एकर ने लाकिट वे लगे जैपान से बहुत Japan और युएसे कि अगर आप पोजिशन देखो कि तो आसपास में वो Pacific Ocean ठीके तो उन्होंने क्या किया उन्होंने बोल दिया हम तुम्हारे जेपान से ऐसा बोला किसने हिटलर ने कि आप हमारी मदद करो कि अप युएसे को परिशान कर दो बस तो जेपान ने क्या किया Japan की जो आर्मी थी उनोंने युएस का जो नेवल बीस है ठिकए जैपैन by पार्ल Harbor ठिक है US Naval Bay तो ये USA का नेवल बीस था का Zealand पैल कर तो पर अरभर के उपर हमला कर दिया अब समझना कहानी क्या है Hitler ने किसे बोला Hitler ने color चैन्ज कर लेता हूं तो आपको विजिबल रहेगा ये क्लियर है देखो जब यदकर है अब और Bali होता है वहिस्थ हधा हिटलर ने क्या किया हग्ष 쿠लर ने जर्प शेत आप यूज को परταशान करोोً ठीके आप हिटलर जब जपान ने क्या किया बॉम्बिंग करी कि इसके ओपर पर पर्ल हर बर क्या है यूएस नेवल बेस एक तो इसके ओपर जब बॉम्बिंग करती है तो उसके चलते जो अभी तक अन्विलिंग था जो अभी तक एक्शुक नहीं था लड़ाई में उतरने के तो इसी चीज के चलते क्या होता हुँ रिटालेट करता है यूंआ की जैपन की दो सीटी आप के पाइप आपने सुना भी होगा कि हिरोशिमा नाजाशाकी बच्पन में अधिकतर सभी बच्छे सुन लेते हैं ठीख कि हिरोशिमा नाजाशाकी जो city थी कहां की Japan की उनके उपर bombardment होता है और bombardment भी ऐसा वैसा नहीं होता है atom bombs drop किये जाते जिसके चलते पूरी तरह से destruct हो जाती वहां की cities Hiroshima और Nagasaki तो यह जो पूरी कहानी इसको आपकर sum up करोगे अब तो अभी क्या हो रहा है अब देखो अभी तक पिछली स्लाइड में हमने क्या पढ़ा था second world war second world war के end of 1940 तक हमने क्या देखा था कि Hitler along with his partners ट्राइपाटाइड पैक्ट के चलते powerful position में दिख रहे थे अब क्या होता है लेकिन वो खुद अपने पैर पे कुलहडी मार लेते हैं अब योος फॉरंट की लड़ाई महेंगी पढ़ गई के इस्टर्न पर मजबूती दिखा रहा था को सोवियने और ईस्तर ब्रिटेन कर रहा था एरियल बंबाडमेंट हो रहा थे एरोपलेन से बंगिराया जा रहे थे ठीक और उसी के साथ में क्या है कि अब क्या होता है अब यूएस भी वार में इंटर कर गया और यूएस किसके अगेंस्ट लड़ेगा वो दिखती बात है जैपैन किसकी साइट थ तो अब हिटलर को सारे लोगों को फेस करना पड़ रहा था फ्रांस ठीक है फ्रांस में जो कुछ भी बचाता थोड़ा बहुत फ्रांस ब्रिटेन के बाद में हम देखते यूएस से भी और इधर सोव्येट यूजिन भी अब इतने सारे मेजर पावर्स को फेस कर रहा है थ इतली जैपैन और जर्मनी यह तीन हो लोग तो वहाला लॉजिक मत लगाना कभी भी कि इधर चार थे सर इनकी टीम में चार लोग थे इसलिए जीत गए बागी क्या है कि यहां पर पावर्फुल लोग भी थे तो इसकारण से वह लोग जीत जाते हैं तो हिटलर क्या सकते है यहां पर जहां पर पिनाइकल पे थे तो पिनाइकल से गरना स्टार्ट होता है आयोप आपको डाउनफॉल ऑफ दी हिटलर समझ में आया वह इसी के साथ क्या होता जब युएस से एटम बॉम ड्रॉप करता है कहां पर हिरोशिमा नागा सागी पे तो उसी के साथ सेकंड व यह बहुत सेमस फोटोग्राफ है किसी चीज का है यह यह सोवेट सॉलजर इंब बर्लिन तो 2nd world war में पता है जो मैंने आपको बहुँगा ना कि 2nd world war में जो सॉवेट सॉलजर थे उन्होंने हराना चालू कर दिया जर्मानी को इस्टर फरण पे तो हरा ते हराते उन्होंने अपने देश से तो बाहर निकाली दिया और उनके देश में भी घुश गए यह जो बिल्डिंग के ऊपर खड़े हुए ना यह बिल्डिंग कौन सी है यह रिस्टैग है बरलीन में जो जर्मनी की पारलेमेंट थी जहां पर रिस्टैग के बारे में पढ़ा हैं आपको फोटो सब्सक्राइब यह जर्मनी बर्लिन के ऊपर हो रही है तो एरियल बाम्बिंग बाइब ब्रिटेइन फिर क्या होता है डिस्ट्रक्शन ऑफ परल हर्बर मतलब जैपैन ने जो हमला किया था जिसके बाद में युएस को गुसना पड़ा था कहां पर वल्ड वार में तो यह परल लब देखो यह पूरा हमला हो गया पर युएस नेवल भी इसके ऊपर हमला किया किसने किया जैपैन ने किया और क्या फोटोग्राफ में हमरे पास वारेट स्टेलिन गार्ड स्टेलिन गार्ड में जब एक समय यह भी आया था कि यह सोल्जर्स बर्लिन में जरूर यह फेमस फोटोग्राफ यह भी आपने देखा हो गए पूरा गुबारा सा बन गया है ठीक है आफ्टर ड्रॉपिंग ओफ एटम बंफ यह सारा सब कुछ पढ़ा हमने तो अब इसी के साथ ने हमने क्या कि पूरी कहानी कंप्लीट कर लिए कहानी में में आपको फर्स्ट व आ रहा था क्यों आ रहा था कैसे आया वह सारा सब कुछ हम पढ़ेंगे तो मतलब हम स्टोरी वाले डाइमेंशन पर चीज़े खतम कर चुके हैं आप क्या कंसप्ट समझेंगे कि जर्मेनी जो भी हुआ वह कैसे हुआ तो इस सारा एक एक करके अलग-अलग वीडियो में हम पढ़ते जाएंगे तो अब नेक्स्ट वीडियो महा रहा होगा दिनाजी वर्ड व्ल्ड व्यू नाजीजम था क्या नाजीजम किस तरह से दुनिया को देखते थे समझते थे यह सारा सब कुछ हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी थेंक्यू थेंक्यू बर्च हलो एवर्युबड़ी दिस दिग्राश सिंह राजपूद वेलकम तो मैगनेट ब्रेंज इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में पढ़ेंगे दिनाजी वल्ड विव पार्ट वन एक बार रीकाप करवातों में आपको अभी असी क्लास में First World War से लेकर Second World War तक दोनों World War लड़ लिए ठीक है इतनी जल्दी तो World War हुए भी नहीं थे कि इतनी जल्दी हमने complete कर लिया है समझ लिया है सारी चीज़ें पड़ लिये अभी क्या है तो हमने उसमें देखा कि किस तरह से First World War के खतम होने के बाद में Second World War की तयार Second World War में या फिर कह सकते हैं कि Second World War के आदे में ठीक है मतलब आदे रास्ते के बाद में हिटलर पावर में भी आए और पावर के बाद में डिकलाइन भी हुआ तो नाजीजम कैसे खतम हुआ कैसे पावर में आ है वो सारा सब कुछ हम पर चुके रहे मतलब स्टोरी पार्ट हम तो सारी चीज़े हम पढ़ने वाले हैं इसे मैंने पार्ट में क्यों किया है उसके बीछे कारण है यहां से एक specific question मन सकता है Charles Darwin Herbert Spencer के उपर वो मैं आपको समझा दूँगा क्या question मनेगा कैसे question मनेगा clear है तो यही सारी चीज़े हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में start करते है इस चीज़ को देखो सबसे पहले क्या है the whole system of Nazism was based on belief and set of practices ठीक है जो पूरा का पूरा system था Nazism का it was based on practices and a system of belief यह क्या चीज़े देखो Nazism जो है तो उन्होंने क्या किया है अब मतलब जैसी जो सोच हुई है उन लोगों कि उन लोगों कि सोच के चलते जैसे अभी तक जितना chapter पढ़ा है तो आपको यह समझ में आगया होगा कि जी उसके साथ में क्या हुआ बहुत जादा atrocity ह महां पर बहुत सारे जी उसको मारा गया तो मारने के पीछे आपके पास में कोई कारण भी तो होना चाहिए आपके कुछ सोच भी तो होना चाहिए तो वह सोच क्या थी क्यों ऐसी चीज़े हुई होगी कैसे किया होगा कितना किया होगा वह सारे सब कुछ ऐसे नहीं हवा मे हुआ था ठीक है ना they had some they had some belief and practices set of practices for that ठीक है उस चीज के लिए उनके पास में क्या था एक सोचने का चीजों को करने का तरीका था एक नजरिया था उनके पास में आई ये वो मैं आपको समझाता हूं कैसे ठीक है तो belief of racial hierarchy racial hierarchy क्या होता है सबसे पहला और सबसे basic जो concept था जिस foundation के उपर पूरा Nazism का idea based था वो वो concept या फिर वो belief अगर कहें तो वो क्या था racial hierarchy का idea racial hierarchy का idea क्या होता वो मैं आपको समझाता हूं इसके accordingly Hitler और जितने भी Nazi followers थे they considered that there is a racial hierarchy among the human beings human beings की बीच में क्या एक racial hierarchy है racial hierarchy का simple पहले अगर literal meaning समझा है तो मतलब नसल के हिसाब से क्या करा है लोगों में एक hierarchy एक CD बनी हुए कि कोई किसी की नसलिक इस नसलिके लोग सबसे उपर होंगे इस नसलिके लोग सबसे नीचे होंगे नस मतलब जैसे हम किसके अधिकतर without offending anyone जैसे हम डॉक्स के लिए क्या यूज करते है ब्रीड वर्ड यूज करते ना तो वैसे ही कि मतलब इस तरह के human beings जो होंगे वो उपर होंगे जिस तरह के human beings जो होंगे वो नीचे होंगे तो यह racial hierarchy होती है ठीक है ना यह racial hierarchy के हिसाब से जो नाजीस थे जो हिटलर और हिटलर के आइडिलोजी के साथ में अपने mindset को लेकर चलते थे उन लोगों को यह मानना था कि ऐसे इसके लोग जो ब्लॉओंड होते हैं ब्लुओ अइट नौडिक जर्मान ऑर्यांस होते हैं ठीक है दिसे एक एक मतलब इस फोटो ग्रास में काण होने जो बताते है कि उस समय पे एक नौडिक जर्मान आरियन को कैसा होना चाहिए था ठीक है ब्लॉंड यह हाइलाइटर लगा देते हैं उनके बालों में तो यह से ब्लॉंड है और सोना चाहिए मतलब गोल्डन ठीक है ब्लू आइड यह निली निली आखे है ठीक उसके बाद में क्या है इस तरह के जो लोग रहते थे उन्हें नौडिक जर्मन ने आर्या ने कंसीडर किया जाता था तो हिटलर चाहते थे कि यह जो रेस की लोग है यह सुपीरियर है क्यों उनका यह माना था मतलब फिजिकली भी वेल बिल्ट होते थे इनके पास इंटेलेक्शुली भी ज्यादा माइंड होगा ऐसा सोच सोचा जाता था स्टीरियो टाइप से इस तर लिए नौई नीचे रखा अब देखी तो सबसे उपर किसको रखा उन्होंने सबसे उपर रखा नौडिक जर्मन ओर शाव रिएष्ज को तो जी उस community के जो लोग थे उन लोगों को सबसे नीचे कंसीडर किया उन लोगों को सबसे नीचे रखा है ठीक है depending upon their external features मतलब अगर कोई well built है ठीक है किसी की physical appearance जाद अची है तो उसको उपर फिर जो कमजोर थे उनको नीचे इस तरह से हरार्की बना दी फेक्टर के चलते उन्होंने बोल दिया कि नीचे की जितनी भी रिया से उन्हें हटा दिया जाए तो इसी बिलीफ के चलते में वहीं बोला ना कि जो system था नाजीजम का based on beliefs and set of practices तो इसी बिलीफ पर इसी set of practices पर उन्होंने लोगों को eliminate करना स्टार्ट के लोगों को हटाना स्टार्ट कर दिया अपनी सोसाइटी से clear यह हो गया फिर अगर हम देखें कि आईडिया आया कहां से ठीके इस idea of racism was borrowed from thinkers like ठीके कुछ thinkers थे thinkers जैसे Charles Darwin तो इन thinkers के द्वारा यह idea को इन thinkers के through an idea को क्या किया गया बौरो किया गया तो Charles Darwin और Herbert Spencer यह thinkers थे ठीके Charles Darwin ने पहले क्या theory दी थी he gave the concept of evolution and natural selection क्या होता वह मैं समझाऊंगा ठीके और उसके आद में Herbert Spencer जो थे तो उन्होंने Charles Darwin के यह idea पर काम करते हुए एक theory को और आगे बढ़ाया idea of the survival of fittest क्या है वो समझाते हैं देखो अब यह दोना अंकल की फोटो देखिया आप ठीक है यह कौन है Charles Darwin है यह Herbert Spencer क्लियर Herbert Spencer का नाम चुप चुका है यहां पर Herbert Spencer है ठीक तो अब देखो क्या है आपर कि Charles Darwin जो थे चीज समझ में आएगी कि एक natural process होता है natural process होता है कि naturally पहले सब प्रकार के जानवर पाए जाते तब यह जानवर कौन सा उसमें confusion ना तो वह जिराफ लग रहा है ना वह उंट लग रहा है ना वह शेर लग रहा है तो आप जिसकी height जादा तो इस लीई जादा है वो क्या करेंगा उसे खाने को मिल जाएगा क्यों क्योंकि पेड़ उपर है काफी आप देखो नई से और थी जात्वाने हेश्वार नहीं तो पर थे उसे खकाने को मिलजाएगा तो इसके चलते मनों कि पर होएगार हो सोटक्रेर्स लाइंगे कंए च्था टो तो गध conquest scor और रहा सब भीज़ाइब कि यह तो से मदला नीच्वारोच नहीं पर गएगे लेकिन जो एड़ाप्ट कर पा रहे थे जो समय पर अपने आपको क्या कर पा रहे थे बचाय रख पारे थे जिसके कौक्रोज जो था बहुत अड़ाप्टिव था तो कौक्रोज ख़दम नहीं हुए उस समय भी थे आज भी थे ठीकें तो वही चीज यहां पर बताएगे क्या कि evolution होता है animals का species का एक natural selection process होता जिसके थूँ क्या होती चीज़ें evolve होती है तो यह idea दिया था किसने Charles Darwin ने और बाद ही में एक दूसरा idea इसी idea पर काम करते हुए Herbert Spencer ने दिया Herbert Spencer ने क्या idea दिया Herbert Spencer ने idea दिया survival of the fittest का survival of the fittest का यह आपने सुना भी होगा मतलब जो सबसे fit होगा वो survive कर जाएगा यह natural process की बात कर रहे हो जैसे आप यहाँ देखो कि यह tiger आ रहा है ठीक है यह खरगोश है और यह चुहां है तो जो सबसे fit होगा अजर चुहां सबसे fit है मिस इंटर्पेट कैसे किया जाता है इस idea वर यूज़ बाइ रेशिस थिंकर्स और पॉलिटिशिंस तो जस्टिफाइ इंपीरियल रूल ओवर कंकर्ड पीपल एक्जाम्पल यूज़ बाइ नाजीज तो अब वो बोलते थे देखो क्या है कि सबसे fit कौन है नौडिक जर्मन आरियंस है तो नौडिक जर्मन आरियंस दियार दिफिट और इस थेओरी के साब से क्या सर्वाइवल ऑफ दिफिटेस तो उन्होंने बोला कि वहीं सर्वाइव करना चाहिए बाकि दूसरे लोग नहीं करना चाहिए लेकिन माइन इट ठीक है यहां पर इस चीज का ध्यान रखना है दिस वास टोटली बेस्ट और नाच्रल प्रोसेस ठीक है ना यूमन इंटर्वेंशन वास नॉट इंटेंडड़ वाइद वो कभी नहीं चाहते थे कि इंटर्वीन करके इसा करें लेकिन यह जोता है कि इसे तक होते हैं जो मैं जिसके उपर जीट हासिल कि उन्हें थे उन्हें क्यों बताया क्योंकि इस पे स्पेसिफिक कुशन बनता है क्या कुशन बनता है वाट वाट वाज दी बिलीफ ऑफ रिशेल हरार्की इस पेसिफिक कुशन इस तरह से बनता है तो आपको यहाँ पर पूरा कंटेंट मिल रहा है कि आप कैसे लिखेंगे उसका अंसर ठीक है और इसी ठीक है नाम पर क्या होता था वहाँ पर प्रॉसिकिशन होता था किसका नाजीस का और जो दूसरी रेज थी दोजूवर प्लेज्ट लोवर इंदी रंग चीक है जो पूरी एक हरायर की बनी हो यह रेशनल है कि उसमें जो नीचे वाली रंग पर आते थे उन लोगों को क्या किया जाता था इलिमिनेट किया जाता था सोसाइटी से इन ही ठीयोरी के इसाप से और यह ठीयोरी को भी क्य आजी वर्डियों पाट टू इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ओफिशल वेबसाइट मैंनेट मेंस डॉट कॉम पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं मैंनेट मेंस डॉट कॉम पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट सभी चैप्टर्स और सभी चैप्ट तूम पर आप ब convinceだけ में चैपने वाले तूժक को कंटीनियु करेंगे पिशले विडियो में मिनें क्या पड़ा था दिश सब्सक्तर чे पर चैप्त. आपते थे तो दे हैड ए स्ट्रिक्ट आइडिया अबाउट दी रिशिल हरार्की जिसमें नॉडिक जर्मन आरियन रेस के लोगों को उपर रखा जाता था यह कंसर्प्ट जो था तो कुछ नैचरल साइंटिस्ट की थियोरी से बौरो किया गया था लेकिन उसे भी मौडिफा क्या गया था कौन थे नैचरल साइंटिस्ट कमेंट सेक्शन में बताएंगे ठीक है यह आपका हो गया चलिए तो अगर हम आगे देखें कि और क्या-क्या सोच थी और किस तरह की आइडियोलोजी थी नाजीस की तो उसमें हम देखते हैं कि हिटलर्स आइडियोलोजी रिले और लिविंग स्पेस दोनों चीज़ें आप कहा सकते हैं लिविंग स्पेस तो यह आइडिया यहां कहता है कि न्यू टेरिट्रीज शुट भी एक्वाइट फॉर सेटलमेंट ठीक हैं मतलब इसकी हिसाब से सिंपल सी चीज हैं कुछ नहीं है देखो हमने पिछले वीडियो इसी फ्रेट लेंड वाला एरिया अपने अंडर में ले लिया तो इस तरह से हिटलर क्या करते जाये अपनी टेरिट्रीज एक्सपेंड कर रहे थे तो इस आइडियलोजी मतलब यह सारा सब कुछ करने के पिछे आइडियलोजी का बीस क्या था पिछले वीडियो बहुता है ना कि क्या सारी चीजें यह जो है तो बिलीफ और सेट अफ प्रैक्टिस पर बेस्ट थी तो यहां पर भी हिटलर का बिलीफ तो रहा होगा कुछ ना कुछ ना कुछ ना कुछ तो सोच रही होगी तो लबंसरम का आइडिया जो है वो यह बोलता है कि देर शुट भी यह हो चाहिए क्यों होना चाहिए वह कारण में समझा तो न्यू टैरीटीरि शुट्ट भी उख्वाइट फौ सेंटलमें वाय तो वाय году समयब होग क्यों अब क्या हो है अब तरीटरी बढ़ है तो ज़रुन उसकी जटो कर रहा हैं Greece तो वही चीज यहां पर बताई गई है कि जर्मनी की टरिटरी बढ़ रही है तो इसको रिलेट इट विद अटेक ऑन पोलाइंट ठीक है पोलाइंट पर जो अटेक हुआ था तो उस चीज के साथ कि वही इस ही सोच के साथ हुआ था कि जगह बढ़ाएंगे हम हमाणी हमाई जब जगह बढ़ेगी तो उससे क्या फायदा मिलना उससे यह फायदा मिलना है ज़ए पास इसप्यस रहेगा ज्षा सेटलिमेंट भीडर यर्ज नियुक्रना तक क्या कि ज़्यादा resources होना ती है तभी economic crisis से बाहर आएंगे और वो resources कैसे मिलेंगे with the expansion of territory तो यही सोच के साथ में territory expand की जाती है फिर 11 सरम की ideology पर काम किया जाता था कि ज़्यादा जमीन होगी हमारे पास तो ज़्यादा material resources होंगे ज़्यादा material resources होंगे तो power of German nation would also enhance boundaries were extended towards eastward ठीके map बताया था मैंने आपको map में क्या समझाया था कि जैसे जो जर्मनी है तो जर्मनी ने eastern side expansion start किया था Poland वगरा को कभजा में ले लिया फिर उसके साथ साथ में और ambitious हो कि Hitler ने क्या कर दिया था Soviet Union पर हमला किया था क्यों हमला किया था बस इस इसी आइडियोजी के चलते कि 11 सरम के accordingly क्या होना ची ज्यादा लिविंग स्पेस हो ज्यादा resources होंगे and working on this ideology he attacked over Soviet Union अब जब Soviet Union के उपर attack किया तो वो उनके लिए blender create हो गया था लेकिन आपको ध्यान रखना है ठीके German boundaries were extended towards eastward working on this idea only ठीके इस idea पर ही काम करते हुए eastward expansion start हुआ था तो therefore we can say that Poland become a laboratory for this experiment experimentation ठीक है तो यह जितना भी experimentation करना था कि territory expand करना है तो वो पॉलेंड में पहली बार practice किया था है पॉलेंड में success मिल गई किसीने आवाज नहीं उठाई तो Hitler और ambitious हो गए उन्होंने आगे और territory expand कर दिये आया समझ में तो दी नाजी वर्ड वीव part 2 में हमने यही सारी चीज़े देखी कि geopolitical concept क्या था Hitler का लवेंज सनम किस हिजाब से काम चल रहा था चीजों का तो वो किस principle पर बने कैसे बनाए गए यह सारा सब कुछ हम नेक्स वीडियो में पढ़ेंगे इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects सभी chapters और सभी chapters के sub topics एक arranged format में available हैं जरह आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं Welcome to magnetbrains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे establishment of racial state. Establishment of racial state यह क्या बताना चाह रहा है? पिछले वीडियो में हमने देखा था कि हिटलर का world view क्या था, Nazi world view क्या था? हमने लेबिन्सरम वाले idea को पिछले वीडियो में discuss किया था. जो भी कहानी हो रही थी जर्मनी में, ठीक है, हिटलर का जो भी point of view था, तो सारी चीज़े किस पर बीस्ट थी, एक racial hierarchy पर बीस्ट थी, ठीक है, अब जब वो race को, नसल को इतना जादा importance दे रहे थे, तो उस चीज के चलते क्या होगा, कि वो जो country, जो society बनाना चाहा रहे थे, जो state वो create करना चाहा रहे थे, it would also depend on race, ठीक है, तो इस sense में हम क्या कहेंगे, कि जर्मनी में क्या established किया गया, एक racial state established किया गया, वो कैसे किया जाता है, वही सारी चीज़े हम इस वीडियो में पढ़ेंगे, तो देखो, Nazi wanted a society of pure and healthy Nordic Aryan, ये चीज सबसे important है, समझेगा, मतलब प्योर, healthy Nordic Aryan का है, Nordic Aryan मैंने आपको पिछले वीडियो में पूरा characteristic बताया था, blonde hairs, blue eyes, ठीक है, तो ये सारी चीज़े समझाने के आद मैंने आपको कुछ फोटोस भी दिखाया थे, कि किस तरह से दिखेगा एक Nordic German Aryan, ठीक है, और वो ये consider करते थे racial hierarchy, कि सबसे उपर कौन होंगे, सबसे उपर, सबसे पहले कौन होंगे, Nordic German Aryan सी रहेंगा, तो इस तरह से वो देखो, एक description एक, इस image के तो थोड़ा सापको message clear होगा, कि दूसरी सारी जितनी भी race थी, African, Indian, ठीक है, फारी station, Aboriginal, ठीक है, तो इन सारे लोगों को क्या consider करते थे, वो, वो Nordic German Aryan से अलग consider करते थे, आप देखोगे, कि physical appearance को में भी, किसे वो ज़्यादा advantage दे रहे है, physical appearance में भी, Nordic German Aryan से को ज़्यादा appearance दे रहे है, ठीक है, तो इन सारी चीजों को देखने के बाद हमें समझ में आता है, कि Nordic German Aryan से को क्या किया जाता था, promote किया जाता था, फिर नाजी, ideology के चलत दूसरे लोगों को भी तो जीने का हक है, लेकिन क्योंकि नाजीजम के अंदर में, नाजी लीडर्स जो थे, वो लोग चाते थे कि दूसरे लोग ना रहे हैं, सिर्फ, pure and healthy Nordic Aryan रहें, तो उन्हें वहाँ से हटाया जाता था, और इस society को अगर वो अचीव करना चाते थे, क I physically eliminating all those who were seen as undesirable, ये क्या चीज़ है, undesirable क्या है, यहाँ पर वो समझाता हूँ, तो अब देखेंगे हम क्या, कि नाजी आइडियलोजी के चलते, ऐसी जर्मनी चाहते थे, वो एक country ऐसी चाहते थे, जहाँ पर सिर्फ एक ही रेस के लोग रहें, दूसरे सभी लोग जो है, इलिमिनेटिंग औल दोस वा सीन अस अंडिजारेबल, तो अंडिजारेबल कौन कौन थे तो इस बता दिया, जिउस, जिपसिस, पोल्स, ठीक है, मैंनी सच ग्रॉप्स वर प्रोसिक्यूटेड, अब देखो, यहाँ पर देखें क्या है, तो जिपसिस मतलब क्या होता है, ब देखो, आप अगर देखेंगे, इंडियन कंटेक्स में क्या होता है, कि कोई गोरा सा आदमी है, तो फॉरेणर है, मतलब सारे फॉरेणर, लेकिन वहाँ पर और ज्याजा है, तो जी उसका क्या रहता है, अधिक्तर यह, इनके हैस वगेरा जो रहते थे ब्लैक रहते थे यह जब इलिमिनेट किया जाएगा, ठीक है, बाज फिजिकली इलिमिनेटिंग ओल्डोस, उबर सीनर्स, अंडिजारेबल, कौन-कौन थे वो भी बता दिया, अब जब इलिमिनेशन चल रहा था, तो इस इलिमिनेशन प्रोसेस में सबसे ज़्यादा जिसने सफर किया, सफरर्स थे, ट्रेडिशनल, क्रिश्चन, ठीक है, वर्स्फरर्स थे, जूस, क्लियर, सबसे जबसे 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 सफर क्यों किया, तो उसके पीछे कारण है, जूस को अगर मारा गया जर्मनी में, तो अब ये वाला पॉइंट ऐसा आ गया, जिसको लेकर बच्चों को हमेशा से confusion रहता है, हमेशा जानने की चाहा रहती है कि पूरे चाप्टर में हमने ये सारी चीज़े पड़ी, लेकिन हमें ये समझ्या आए कि Jews के साथ में इतने atrocities क्यों ही, सबसे जादा atrocities क्यों ही है, तो एक कारण तो मैंने आपको बता दिया कि वो pure और healthy Nordic Aryan Society चाहते थे, ठीके, लेकिन Jews को ज़्यादा सफर क्यों करना पड़ा, तो उसके पीछे कारण है, पहला कारण, ठीके, Traditionally Christian Hostility, ठीके, Traditionally Christian Hostility Towards Jews, मतलब जैसे Christianity को अगर आप पड़ोगे, तो उसमें ऐसा है कि Jews जो है, तो Jews को क्या consider किया जाता है, Jews को consider किया जाता था, Killers of the Christ, ठीके, Killers of the Christ, मतलब जैसे consider किया जाता था, कि इन लोगों ने क्या किया, Jesus Christ की हत्या करिये, तो ये tag लगा दिया उनके उपर, ठीके, और एक hostility देखने को मिल दी थी, पूरे यूरोप में, सारे जितने भी Christians थे, तो वो क्या करते थे, जिउस को hostile nature की towards देखते थे, म जिउस जहां जहां भी गये, वहां उन्हें क्या करना पड़ा, अत्याचार सेना पड़ा, सिवाए एक जगा के, सिवाए एक जगा के कहां, इंडिया में, पता है, और ये चीज़ accept भी करते हैं, जैसे अभी जो इसराइल के प्राइम मिनिस्टर है, उनका ये कहना भी था, क कि we are thankful to the Indian culture, क्यों क्योंकि जब वो इंडिया आये थे जिउस, जगा जगा से भागते हुए, तो हमारे हाँ उन्हें शरन मिली थी एक तरह से, हमारे हाँ उनका prosecution नहीं हुआ था, ठीक है, ये तो apart from the context of our book, ये मैंने आपको general knowledge की बात बता है, ये बाकि अगर हम पड़ें कि जिउस को, जिउस रिमेंड दी वर्स सफरर्स तो उसके पीछे सारे कारण है, ठीक है, stereotype that skiller of Christ and users, ठीक है, अब users मतलब क्या होता है कि ऐसा इंसान जो बहुत जादा excessively high interest charge करता है, मतलब जैसे अगर मैं जिउस हुमान लो, तो मैं जिउस हूँ तो क्या आप मुझसे उधार और लोगे पैसे, और मैं अगर आपको पैसे उधार दूँगा तो आपके पर बहुत जादा interest charge करूँगा, तो इस तरह के इंसान को user कहा जाता है, ठीक, अब आते हैं कि जिउस के साथ में और क्या क्या हुआ, तो ghettoization हुआ, और periodic organized violence होता था, मतलब इनको ghettoes में क्या कर दिया तो तो उन्हें क्या क्या जाता था? उन्हें एक कौने में ध्हका दिया जाता था, उनके लिए कि een specially demarkayated area होता था, उन्हें फोर्स किया जाता था कि वह ही रहें, तो वहाँ पे living conditions बहुत जादा खराब होती थी जैसे ghetto and people, ठीक है? तो ghetto and people में ही बता है कि जिसा यहीं यहा तो बहुत कंजेस्टीड एरिया था था बेसिक एमेनिटीज नहीं होती थी इस तरह से जब स्पेशली डिमार्केटीड एरिया में आप लोगों को क्या करते तो धका देते हो कहते हैं कि आप यहीं रहिए तो वह गेटाइजिशन होता है क्लियर है गेटाइजिशन क्या हो गया फिर हम आगे और देखें अगर तो हिटलर की भी एक सुडो साइंटिफिक थी कि इसकी रेस की जो मैंने आपको भी पीछे फोटोग्राफ दिखाया था जिसके थुरू बताना चाहते थे कि नौडिक जर्मन आरियंस जो है वही सबसे फिजिकली फिट होते तो यह सुडो साइंटिफिक सुडो साइंटिफिक मतलब क्या है जो जूटी है जो साइंटिफिक रीजन नहीं दिया जा सकता है सिर्फ रेस के भी सिस्वाब इस तरह से क्या कर सकते हो लोगों को अलग अलग नहीं कर सकते हो तो हिटलर की जो सुडो साइंटिफिक थी उसके चलते भी क्या किया गया जि दूसरे ग्रूप्स थे ठीक है जब सिस्थे पोल्स थे पोल्स कोन होते हैं जो पॉलेंड के थे हमने देखा था कि जर्मनी कहा हमला कर देगा पॉलेंड पर हमला कर देगा तो पॉलेंड पर हमला करने के बाद में वहां के जो लोग थे उन्हें पोल्स कहा जाता है तो पोल्स डरना नहीं है, शब्द समझाता हूँ, टेरराइस तो समझ गया है, मतलब उनको बहुत डराया गया, धंकाया गया, मारा गया, पीटा गया, किसने नाजीज ने, किसको, जी उसको, फिर क्या होता है, उसी दोरान उनको डराया जाता था, देवर रिड्यूस टू दी स्टीज of popularized, popularized मतलब क्या है, तो popularized मतलब किसे को बहुत गरीबी में, जीने के लिए मजबूर कर देना, अब क्या होगा कि सारे जितने भी, ये नौटिक आ्रिएंस 헤लोग 수िश और जने मतलब क्रदेंगे, इनके बिजनस को ब्रॉकर्ट कर देंगे, उन से चीजें नहीं इसे मतलब क्या अलग कर देना अब यहाँ पर सेगरिगेशन होता था अलग कर दिया कि जीए ऊलग अरियन सा लग दूसरे जर्मान सा लग तो यह सारी परेशानियों का सामना करना पट रहा था जीए उसको अब जब इतनी परेशानि कोई बीजाना करेगा थो देवर बनेगी तो लोग भागेंगे ही भागेंगे लेकिन उसके पहले तक बहुत सारे लोग उने जर्मनी छोड़ भी दिया था इन सारे अत्याचारों के चलते बहुत सारे लोग अभी भी जर्मनी में थे और जो रह गये थे उन्हें अपनी जान गवानी पड़ी थी ठीके तो 1939 स 1945 वार स्टाट हो गई है तो अब यह वार का सहारा लेकर देखो वार का सहारा लेकर क्या होता है concentrating them into ghettos जो ghettos बताया थे न मैंने कि एक area में लिया आए अभी क्या है आपको किसी को mass level पे किसी को genocide करना है mass level पे लोगों की जाने लेना है तो आप अलग-अलग कहां-कहां ढूंडोगे इस सच्छा सब को एक side लिया हो तो ghettos बना दिये थे ghettos में सब को एकटा कर दिया जाता था और इन ghettos में क्या एकटा करने के बाद में eventually killing them in gas chambers in Poland ठीक है तो gas chambers में ले जाके एक साथ सभी को क्या कर दिया जाता था मार दिया जाता था gas chambers क्या है gas chambers देखो यह इस तरीके से इसे chambers बना दी जाते थे ठीक है आपके नहीं होगी घबराओ मत मैंने एक्जामपल ऐसा आपके आपके करके दिया ठीक है तो जीवस लोग जो भी थे जो भी सफर कर रहे थे तो उन लोगों कि इन सारे मतलब इन सारे organized violence क्या सकते हो आप जो हमने पिशली slide में यह देखा था था ना तो इन लोगों के द्वारा गवर्न किया जाता था जिस स्टेट को ऐसा स्टेट स्टेट करने की कोशिश की गई थी यह सारा सब कुछ हमने पढ़ा इस वीडियो में अब नेक्स वीडियो में नेक्स टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे जो है रेशल यूट्योपिया ठीक है तो रेशल यूट्योपिया क्या होता है वह आपको मैं नेक्स वीडियो में समझाऊंगा इस चाप्टर के नोट्स आप हमारी ओफिशल वेबसाइट magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं फिल फ्री तो विजिट आर ओफिशल वेबसाइट magnetbrains.com मिलते हैं नेक्स वीडियो में थेंक्यू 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 बेरी मच्च अब देखिए पिछले वीडियो में हमने देखा था कि किस तरह से जर्मनी में एक रेशियल स्टेट को स्टैबलिश किया गया मैंने आपको बताया है कि तरह तरह की स्ट्रेटेजीस अडॉप्ट की गई थी ताकि क्या कर सकें ताकि जितने भी लोग जिने अंडिजारेबल कंसीडर किया जाता था जर्मनी में हिटलर के दवारा नाजीस के दवारा उन्हें एलिमेनेट किया गया कियाँ आप सबसे आदा सफर किस ने चिस किया ally उस community के लोगों थे त्यक्यक है क्यों किया वह भी इंहने डिसकस किया था अब इस video में हम पढ़ेंगे कि अज सेलड़ होता क्या है इस क्टोपियemor का मतलब कि हूथा बस कली एक ऐसी सिच्चुेशन इमेजिन करना जहां पर everything is fine according to you ठीक है आप consider करते हैं कि everything is fit and perfect what you presume to be ठीक है आप ऐसा सोचते हैं कि यहां चीज़ें ऐसी होना चाहिए जैसे मेरे लिए racial utopia क्या होगा कि हर बच्चा पढ़ ले ठीक है तो racial utopia यह मेरे लिए सिर्फ utopia का meaning बता रहो है आपको कि utopia क्या होगा कि मतलब हर बच्चा पढ़ ले तो वो utopia कहलाएगा आया समझ में उसी सेंस में क्या होता है racial utopia मतलब nazis कह लीजिए या hitler कह लीजिए वो क्या चाहते थे एक ऐसी situation imagine करना चाह रहे थे कैसी situation को imagine कर रहे थे जहां पर एक ही चीज़े पढ़ेंगे कि पॉलेंड में क्या atrocities हुई पॉलेंड को कैसे occupy किया गया यह सारी चीज़े आपको clear हो जाएगी मतलब इस वीडियो को देखने के बाद में start करते हैं तो genocide and war became two side of the same coin अब समझ्या यहां फे बहुत चीज़ यह जीनोसाइड क्या होता है geno side मतलब क्या कि large scale पे लोगों की हत्या करना large scale पे लोगों की हत्या करना मतलब जैसे हम बोलते हैं किaraर संहार कहते हिंदी में इस इंटे क принerdas divert क्या है कि बहुत ने लोगों गई लाज्स लेवल पर आप जब मारने लगते हो तो वह कि जैसे मैं, पर लड़ा के नाम पर मतलब लडाई के नाम पर क्या हो रहा था है tot mare के नाम पर हिटलर अपने ही देश में जियूस जो थे जिपसी जो थे दूसरे जितने भी अंडिजारेबल थे उन्हें क्या कर रहे थे उन्हें लार्ज स्केल पर मार रहे थे और तो और वह सारे जर्मन्स भी जो इनके अगेंस्ट में बोलते थे या फिर वह सारे जर्मन्स ज मार रहे हो ताकि किसु को पता ना लगे वार के नाम एंडर शेड़ ओफ और यॉर किलिंग पीपल ओन लार्ज स्कील ठीक है तो यह सारी चीजे चल रही थी कहां पे जर्मनी में अब क्या होता है कि हमने देखा था कि 1939 में वर्ड वार स्टार्ट हो जाता है सेप्टेमबर में कब जब पॉलेंड पे कबजा कर लिया जाता तो वह यह उक्यूपिशन होता है पॉलेंड पे और पॉलेंड के उपर कबजा करने के बाद में ही लार्ज स्कील पे यह जिनो साइड भी स्टार्ट होता है क्या होता है उक्यूपिशन ओपॉलेंड होता है कब होता है ध्यान लेवेंसरम की आईडीलाजी के हिसाब से चाहते थे कि चीज़ें कैसी ओना चाहिए कि हमारे पास जाधा living space रहे जाधा living space रहेगा जाधा resources रहेंगे तो अब देखो क्या है यह जर्मनी से इन्हों क्या किया हमला किया कहां पॉलेंड की तरफ पॉलेंड की तरफ हमला किया और हमला करने के बाद में पॉलेंड को अपने कबजे में कर लिया अब पॉलेंड में भी क्या था कि जो नौर्थ वेस्टर्न कह सकते नौर्थ इस्टर्न से लगा के वेस्टर्न यह पूरा पार्ट है ठीके इस पार्ट में तो क्या होता है इस पार्ट में जर्मनी अपने लोगों को सेटल करवा देती है ठीके मतलब जितने भी आरियंस थे जितने भी जर्मन्स थे जो डिजारेबल थे वोलोग सारे सेटल हो जाते हैं अब वो सारे सेटल हो जाएंगे तो आपके मन में सवाल या रहागा कि इस कहां जाएंगे ठीक है आप इनके घर से निकाल तो फिर जाएंगे कहां तो उनके लिए गैटोस बना दिए गैटो फिछली वीडियो में बताया है मैंने specially demarketed areas जो रहते हैं तो जैसे पूरा पॉलेंड था इधर Soviet Union आ जाएगा हमारे ठीक है तो जो पूरा पॉलेंड था इस पूरे पॉलेंड में क्या किया उन्होंने कि specially demarketed areas गेटोस बना दिये अब इन गेटोस में क्या कर दिया जितने भी लोग यहाँ पे जैसे पॉलिश है मा पॉलेंगे यहां से उटके आप जाओ किदर इधर इधर मतलब गेटोस में रहिए अब इन गेटोस में क्या होता था तो पीरियोडिक और्गनाइज वालेंस होते धीरे-धीरे हां इनकी गिंती को वह कम कर देते मारते जाते थे तो यह हुआ था ठीक है तो जैसे यह occupation होता जाया थे occupied Europe क्यों लिखा यह शब्द समझाता हूं मैं जैसे हमने देखा था ऑस्ट्रिया को अपने साथ मिला लिया सुडेंट लेंड के पार्ट को अपने साथ मिला लिया राइन लाइन को फिर से क्याप्चर कर लिया तो यह सारा occupied Europe जितना भी था जर्मनी के पास में अब सब दो अब हो में तो ऑपनी गर अपना जायजाद समपति सब कुछ चोड़ना पड़ा चोड़के कहां गए वह गेटो में रहने गया अभी में आपको पिशले माप में बताया कि एक एरिया बता दिया पर यहां पे तुम सभी लोग रहो हो ठीक है तो और अपनी घर अपना जाएदाद अपनी संपती सब को छुड़ना पड़ा बैवर पडेगें लिए पाट कॉल जैनरल गवर्मेंट और यह जो गेटो बनाये थे तो इन गेटो इसको एडमिस्टर कौन करता था इने पता था कि इनको करना हमें सब को यह जनरल गवर्मेंट वाले पायट में कर दिया सभी लोगों को ठूस दिया एक तरह से कि आप यहां पर रहो फिर उसके बाद में क्या होता है उसके बाद में अगर ऐसा लग रहा था कि कोई इंसान ऐसा है जो इंटलेक्चुली बहुत ज्यादा क्या है समझदार है या फिर जो कह सकते हैं जो हमारे अगेंस में आवाज उठा सकता है तो पहले उन्हें मारना चालू करा क्यों मैं समझाता हूं ठीक है पॉलिश इंटलेजेंशिया वर मड़र्ड इंटलेजेंशिया मतलब कि वह लोग ज इन इस प्रिचुली सर्वाइल मतलब सर्वाइल एक तरह से क्या कर देना आप आगे ग्रोथ नहीं कर पाओगा आपको वहीं पर खतम कर दिया थीक ताकि क्या हो कि आपने जब जैसे आपने की स्टेटमेंट सुना यह वाला ठीक है कि एक ग्रुप है अगर एक भेड का ग्र तो वही फिलोसफी यहाँ पर लगाए गई है क्या कि अगर पॉलिश इंटेलिजेंसिया नहीं रहेगा मतलब सोचने वाले समझने वाले लीडर्स नहीं रहेंगे तो क्या होगा तो जितनी भी जनता है वो जनता कैसे हो जाएगी वो सरवाइल हो जाएगी एक तरह से उसमे भी लीडर्स थे जो भी पॉलिश इंटेलिजेंस यह था पहले उन लोगों को मारा गया ठीक है फिर क्या किया जाता था पॉलिश चिल्रेन हो लुग लाइक आरियंस वर स्नैच फ्रम देर फैमिली क्या करते थे बच्चों का छोड़ा के बच्चों को कहां ले जाते थे वो उस बच्चे को छुडा लिया जाता था किस से उस फैमिली से उस मां से उस बच्चे को छुडा लिया जाता था अब उस बच्चे का करते क्या थे ठीक है तो उस बच्चे को क्या क्या जाता था एक रेस एक्सपर्ट होता थे ठीक है रेस एक्सपर्ट मतलब क्या है कि जो न नसल का है नहीं तो उसी तरह से race expert examin करते थे और अगर बच्चा पाया जाता था कि हाँ यह जर्मन मतलब नॉर्डिक आरियन रेस का बच्चा हो सकता है तो उसे क्या किया जाता था तो उसे किसी लोग चाहते थे और अगर बच्चा अब आपके मैं सवाल या ओगा कि अगर बच्चा चुडाने के बाद में रेस एक्सपर्ट ने बोलते कि नहीं यह बच्चा नौड़िक जर्मन आरियन नहीं है मतलब आरियन की तो इस situation को create करने के लिए कुछ efforts भी डाले गए क्लियर हैं अब देखो यहां पर कुछ और atrocities के बारे में आपको बताता हूं कि कैसे लोग करते थे अभी मैंने आपको पॉलेंड वाले एक्जामपल में आपको यह समझाया था कि किस तरह से पॉलेंड पे कब जाओ लेकिन क्या है लेकिन क्यूंकि यूट्योपिया कह सकते हैं कि रेशियल इसक्रिमिनेशन के चलते सब कुछ चाड़के अपने फैमिली के साथ में अपने घरवार के साथ में जाना पड़ रहा है यह देखिए आप छूटा सा बच्चा है मासूम सा उससे क्या करना पड़ रहा है वह पूरी तरह से यह सारा सब कुछ पढ़ लिया हमने अब हम देखेंगे यह जो टाइम पिरेड है 39 से 45 तो हमने आगे वाले वीडियो में डिसक्स किया था कि जीनोसाइड एंड वार विकेम दी टू साइड्स ऑफ दी सेम कॉइन तो उसमें यही देखेंगे कि अब लोगों को मारा जा रहा था तो कैसे मारा जा तो स्टप्स टुड़ अगर पड़े हम कि किस तरह से लोग मारे गए तो वो सारा सब कुछ आपको ब्रीफ स्केश दूगा मैं नेक्स्ट वीडियो में इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ओफीशल वेबसाइट मैगनेट ब्रेंज डॉट कॉम पर जाकर बहुत आसानी से राउनलोड कर सकते हैं magnetbrains.com पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मैट में अविलेबल हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं फिल फ्री तो विजित आर ओफिशल वेबसाइट magnetbrains.com विलते हैं एक्स वीडियो में थैंक्यू थैंक्यू बहिए मच्छ इस वीडियो में क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Steps to Death in Germany पिछले वीडियो तक हम लोगों ने कहानी कहां पर ले आये थे हम लोगों ने देखा किस तरह से एक racial state के बारे में सोचा उसे establish करने के लिए क्या क्या steps लिए गए हमने ये भी देखा कि racial utopia के चलते क्या है कि दूसरी ways जितनी भी थी उन्हें undesirable consider किया गया और जितने भी लोग undesirable थे उन्हें मारा गया, prosecute किया गया, उनकी जान ले ली गई अब कैसे करा गया था ये सब कुछ तो एक organized form of violence था ठीके न, ऐसा नहीं है कि बस गुस्से में आके road पर निकल गए और लोगों को मार दिया सब कुछ systematically चल रहा था, अभी आगे और हम पढ़ेंगे कि इतना systematic चल रहा था कि ऐसा लगता ही नहीं था लोगों कि हम इतना बड़ा अत्या चार कर रहे हैं कैसे तो वह सब कुछ में आपको समझाओंगा, पहले अभी हम एक basic idea देखते हैं इसको मतलब एक touch up लेंगे बस समझेंगी कि क्या क्या हुआ वैसे, कैसे होता था और ठीक है, तो सबसे पहली चीज क्या है, सबसे पहली चीज है exclusion exclusion मतलब तीन steps में हुआ, सारी चीज़े, तीन stages में हुआ पहली stage होती थी exclusion, दूसरी stage होती थी ghettoization और तीसरी stage होती थी annihilation तो ये तीनो stages क्या थी वो मैं आपको समझाता हूँ, time period भी समझाओंगा तो photograph के साथ समझते हैं, ज्यादा आसान रहेगा आपके लिए भी और मेरे लिए भी आपको समझाना, ठीक है पहली stage क्या थी, पहली stage थी exclusion, exclusion मतलब कहा है, simple सी चीज है segregate कर देना, अलग-अलग किसे कर देना, आप अलग कर रहे हो है नाजीस को, ठीक है, नाजीस को या पर कह सकते हैं, जो pure-blooded, उनके हिसाब से जो consider किया जाता था किसे? Nordic Aryans को, इन सभी लोगों को अलग कर रहे हो, आप separate कर रहे हो किस से? जिवस से और दूसरे undisiable से तो exclusion कह लिजे, segregation कह लिजे, कुछ भी कह लिजे, तो पहली step वो थी, 1933 से 1939 की बीच में, यह सारी चीजे होती है तो अब जैसे आपके book में भी यह कुछ photos दिये हैं, तो उनने समझते हम, जैसे यह photo क्या बोल रहा है The sign declares that this North Sea Bathing Resort is free of juice मतलब इस तरह से लोगों के अंदर वो लोगों के दिमागों में यह बात भर दी गई थी क्या कि आपको juice को, मतलब juice को hate करना है, उनके साथ discrimination होना चाहिए और उसमें कोई गलत नहीं है, तो जैसे जो public places थी, अभी यह क्या है North Sea Bathing Resort है, ठीक है, तो North Sea Bathing Resort जो उसे बोल दिया कि यह This resort is free of juice, मतलब एक तरह से बोल दिया है, जैसे हम बोलते ना कि इस Free of dangerous animals, तो उस तरह से consider कर रहे हैं आपे कि आपने बोलते हैं यह जगा बिल्कुल juice free है, तो आप juice free है तो आईए, enjoy कीजे आपको तो उस तरह की problem नहीं होगी जो juice से problem होती है, ऐसा, ठीक है, फिर जैसे बेंच थी तो बेंच पे यहां पे है, रिजर्फ कर दिया है बेंच को, ठीक है, फोटो उतनी clear नहीं है, अब यह कब फोटो ली गई थी, फिर वहां से NCRT में छपी, NCRT से हमने ली, तो काफी लंबा प्रोसेस हो गया है, ठीक है, तो अब जैसे बेंच है पार्क में, तो पार्क बेंच अनॉंसर्स फॉर आरियन्स अनली, तो यह बोल पार्द सारे जीवस को मार दिया गया, धीरे धीरे हुए नहीं सारे चीज़े इवाल हुई तो पहले लोगों को एक्स्क्लूड किया गया, एक्स्क्लूड कर दिया भी लोग कहा जाएंगे, एक्स्क्लूड करने के बाद में होता है, गेटो आईजिशन, ठीक है, अब यह देखो, मतलब गेटो बना दिये थे, पिछली वीडियो में हमने गेटो डिसक्स किये थे, कि इस्पेशली डिमार्केटेड एरियास कंस्ट्रक्ट कर दिये थे, वेर जीवस वर फोर्स टुलिव, ठीक है, मतलब जहां पर जीवस को फोर्स किया जाता था, कि आप यहीं रही जहां पर basic amenities नहीं होती थी, living condition बहुत खराब होती थी, ऐसा थोरी ना कि किसी बिल्डर ने project काड वो ले लिया, contract और उनके लिए गेटों स्क्राइट करें, बढ़ी अच्छे world class facilities दे रहे, वो तो उन्हें मारना चाह रहे थे, तो उन्हें बहुत गंदी जगा जो रहती थी वहाँ पर सब इनको क्या कर दिया, fix कर दियागा, कि आप यहाँ पर रही है, क्योंकि उन्हें पता था थोड़े दिन रखेंगे, फिर मार देंगे ने हम, तो इस तरह से ghettoization हो गया, ठीक है, अब पहली stage क्या बोल रही थी, एक बार हम वो देखते, पहली stage ये बोल रही थी, you have no right to live among us as citizen, ठीक है, मतलब हमारे साथ में तुम्हें citizen की तरह रहने का अधिकार नहीं, तो पहले उनको क्या किया गया, साथ में रहने से अलग किया, ठीक है, फिर दूसरी stage में क्या होता है, you have no right to live among us, पहले बोल दिया कि तुम्हें citizen की तरह हमारे साथ रहने का अधिकार एपलिए मतलब क्या उनको अलग वों कर देख अलग को नियुक्त अलग निकाल देगे तो पहले कि साथ में रहे लेकिन साथ में निकरेंगे बुछ भी सब फैसिलिटीज अलग अलग कर दी अब बोलती आप आप ही अलग हो जाईए तो यह नो राइट टो लिव अमंग अस अब देखो यहां पे क्या है गेटो बना दिये तो गेटो में कोई फैसिलिटीज नहीं होती थी इनकी सारी प्रॉपर्टी इनका सब कुछ इन्हें छोड करके घर बाहर छोड़के सब बाहर निकलना पड़ता था तो वह सब क्या हो रहा था मैंने वुमन वेर लट विट नथिंग तू सर्वाइब इन दी गेटो तो जैसे यह इनसान बोल रहा है कि में पास कुछ बचा ही नहीं यह बेचने के लिए कुछ छोटे थोड़ा थोड और इन्हें मजबूर कर दिया बहुत जादा एक्स्ट्रीम हार्डशिप में रहने के लिए अब यह जो गेटो होते थे तो मैं वही मैंने बताया कोई असा नहीं कि बहुत स्प्लेंड़ जगा होती थी कि गुमने लाइक जगाए गेटो देवर दीप एरियास हेविंग तो 1940 के बाद में मतलब वल्डवार स्टाट हुआ वैसे गेटो बनाना स्टार्ट कर दिया हमने देखा कि पॉलेंड में बहुत सारे गेटो बनाए गए थे तो गेटो बना दिये अब 1994 तक सब कुछ चीज़े चलेगी है मतलब उसके बाद में वल्डवार खतम हो जाएगा तो हम उस टाइम पिरेड में देख रहें अब गेटो बन गए इन गेटो में क्या होता था सारे जीव और अंडिजारेबल को मजबूर कर दिया रहने के लिए ठीक है फिर क्या होता तो जो लास्ट स्टेप है हमारी यह 47 लिखा इसे करेक्ट कर लेते हम 47 को ऐसे 1 बनाते है 41 है तो स्टेज 3 था एनिलेशन एनिलेशन मतलब फना हो जाना अच्छा लगा फना हो जाना गाना सुने आपने तो उस तरह से लेकिन यहां पर फना हो जाना मतलब क्या लोगों को हटा दिया गया मार दिया तो थर्ड स्टेज जो था तो यह एनिलेशन मतलब यहां लोगों स्टार्ट कर देंगे annihilation स्टार्ट होगा you have no right to live पहले क्या करा you have no right to live among us as citizens ठीक है फिर दूसरी चीज़ क्या बोलती you have no rights to live among us हमारे साथ रहना काधिकार नहीं है तीसरा you have no rights to live उनने बोल दिया आप तुम्हें मरना चाहिए ठीक है तो उनकी जान लेना स्टार्ट कर दी undesirables की जी उसकी अब देखोए कुछ फोटोग्राफ जैसे की यह concentration camps जो हमने देखा था gas chambers जो होते तो gas chambers में जिन लोगों को डाला जाता था उन लोगों को अपनी जान बचाने के लिए क्लिए क्लोग ना पड़ता था तो वह भागते थे तो कभी-कभी जैसे जो यह कच्रे का ढही है यह कपड़ों का ढही है अब क्या होता था ऐसा भी था जैसे क्या बतारी यह फोटो piles of clothes outside the gas chamber तो gas chamber में जब लोगों को डाला जाता था तो gas chamber में लोगों को जालने से पहले क्या उनके कपड़े उतार दिये जाते थे कपड़े उतारने के पीछे लॉजिक सिंपल सा रहता था कि वो गिंती भी करना चाहते जैसे बूट्स है शूज वगरा है तो उसके तुरू गिंती हो जाती थी कि कितने लोगों को अंदर डाला है दूसरी चीज़े क्या है कि डेट बॉडिस को उठाटा कर फेक दिया जाएगा कच्रे का जंजट नही कि अग्रम कर लिए थे गैस चैंबर्स मनाया थे बहुत सारे लोगों एक सार्थ ठूस देते थे अंदर सारे लोगों की जाने चले जाती थी ठीके उसके बाद में जिंदा जला दिये जाता था जैसे जो फरनेसर्स होती नहीं जो भट्टियां होती है उन भट्टियों के अ सब्सक्राइब करें अब आगे आने वीडियो में डिसक्स करेंगे इस चीज के बारे में अब जैसे शूस भी उतार लिए गये थे जो अनिलेशन प्रोसेस था था जिसमें लोगों को जान ली जाती थी ठीके आगे यों नो राइट सु लिव तो उसमें क्या होता था इस तरह से देखो अभी कितने सारे शूस हैं इतने सारे शूस हैं गिंती करने के लिए रख लिया जाते थे कियां कितने लोगों को हमने मारा कितने लोगों को नहीं मारा है तो यह सारे मतलब आप level of atrocity को समझो कि level of cruelty को समझो कि किस हद पर जाके लोगों की जाने लिए जारी थी मानवता को खतम कर दिया गया था सरिफ और सरिफ एक thought के कारण एक racial hierarchy के concept के कारण ठीक है यह सारा सब कुछ हुआ अब दोको यहाली फोटो भी अच्छी है आपके साना discuss करने का सुचा मैने से कि यह फोटो देखने में कितना सुन्दर लग रहा है ठीक है तो यह फोटो को title भी बड़ा अच्छा दिया a concentration camp, a camera can make a death camp look beautiful ठीक है यहाँ पर जाने जाती है लोगों के लेकिन इक केमरे से फोटो ऐसे ले लिए कि ऐसा लगता बहुत सुन्दर जगा है लेकिन यहाँ पर क्या होता था वास्तविकता यह थी कि बहुत सारे लोगों की जाने ली जाती थी इन concentration camps में यह सारा सब कुछ पढ़ा हमने steps to death in Germany के बारे में ठीक है अब हम next video में क्या start करेंगे next video में देसे अभी तक हमने क्या देखा नाजीफ world view देखा क्या सोचने का तरीका था किस सोच के आधार पर इतना सारा अन्याय हुआ जर्मनी में ठीक है the level of atrocities we have observed the level of atrocities were so high ठीक है इतनी ज्यादा atrocities हुई है तो किस thinking पे हुई थी वो सारा सब कुछ हम discuss कर चुके है अब हम देखेंगे हिटलर की आईए मतलब हिटलर के perspective से उसके लिए यूथ कितने important थे ठीक है तो अलग-अलग topics यूथ कितने important थे यूथ में भी बहुत सारी चीजह आदे बच्चे भी आ जाते बड़े भी आ जाते विमन का क्या role था तो यह सारी चीजह हम नेक्स वीडिय से क्लास 12 तक सभी subjects सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हो download कर सकते feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं नेक्श वीडियो में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्रास सिंग राजपूत welcome to magnet brains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Youth in Nazi Germany part 1 पिछले वीडियो में हमने आपको क्या बताया था पिछले वीडियो में हम लोगों ने discuss किया था कि किस तरह से मतलब हमने कहानी का एक अलग एसपेक्ट discuss किया था हमने देखा था कि Nazi world view क्या था किस आधार पर जर्मनी में जो भी हो रहा था वो हो रहा था ठीक है मतलब what was the foundation ideological foundation on which the atrocities were being performed on undesirables or the polls or the Jews ठीक है तो इन लोगों के सांद में अगर अन्या हो रहा था अत्याचार हो रहा था तो क्यों हो रहा था हमने ideological base में क्या देखा था कौन सा factor ज्यादा dominating था race वाला factor ज्यादा dominating था race ये वाली दोडने वाली नहीं रेस याने नसल ठीक है तो वो सारा सब कुछ हमने देखा हमने देखा कि क्या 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 atrocities face करना पढ़ रही थी वहाँ पे जो non Aryans थे उन लोगों को यह सारा सब कुछ complete कर चुके थे अभी क्या है अभी हम देखेंगे यूथ इन नाजी जर्मनी मतलब हम एक अलग सेग्मेंट देखने वाले हैं कि जैसे सोसाइटी में उस समय पर जर्मन सुसाइटी जो थी ठीक है नाजी सोसाइटी जो थी तो वहाँ पर यूथ भी थे अब यूथ जब थे तो यूथ का क्या मतलब यूथ को लेके क्या पर्सपेक्डिव था नाजी इसका हिटलर का वही सारी चीज़े हम अब पढ़ने वाले हैं तो इस सेक्ष्ण में तीन गृप कौन कौन वह होंगे हमारे यूथ में हम स्कूल गोइंग चील्रों ले लेंगे आप की तरह तीके हैं फिर क्या लेने थोड़े से अगल्ड कॉप्लेशनमें जो आते हैं उन्हें पड़ेंगे उनके प्रस्पेक्टिफ से समझेंगे और तीसरा होगा फीमेज गे प्रस्पेक्टिफ से इन तीनों परस पेक्टिफ को अब अलग-अलग parts में पढ़ेंगे इसे यह मैंने part 1 कर दिया इसे ठीक है start करते हैं देखो सबसे पहली और important चीज क्या है यहां पर सबसे पहली और important चीज यहां पर जो लिखी है जो आपको attract करेगी वो क्या है Hitler was fanatically interested in youth of the country interested in youth of the country इसका मतलब क्या है मतलब Hitler का जो main perspective होता था वो किस पे focus जादा करते थे यूवा वर्ग पे ठीक है youth पर जादा focus करते थे बड़ा सा सवाल आया आपके मन में ऐसा bubble बनता हुआ ठीक है क्या why ठीक है क्यों क्यों वो इतने जादा interested थे youth के towards words मतलब youth के बारे में क्यों सोचते थे why he was fanatically interested in youth तो उसके पीछे कारण था कारण क्या था कारण सिंपल सा देखो strong Nazi society अगर चाहते हो आप आप ऐसी society चाहते हो कि बहुत strong और कह सकते कि जिस तरह से जो इस नजी सोसाइटी बनना चाहिए तो वह कौन बनाएगा आप तो सोच रहे हो आप काम कर रहे हो लेकिन आने वाली लोग उसे accept करेंगे तभी तो बन पाईगे ना वह तो तो हिटलर का यह मानना था कि if you want to create a strong Nazi society, then you must start teaching Nazi ideology to child, ठीक है, जो भी बच्चे हैं, जो भी बच्चा है, उस बच्चे को क्या करना होगा, आपको उस बच्चे को strong society बनाने के लिए, strong Nazi society बनाने के लिए, Nazi ideology जो है, Nazi ideals जो है, उन्हें सिखाना पड़ेगा, अभी एक सब, मतलब हम off the topic जाएक इस चीज़ को discuss करते हैं, समझना जादा जरूरी है, ठीक है, यहाँ पर जैसे हम youth की बात कर रहे हैं, यहाँ पर youth की बात कर रहे हैं, बच्चों को भी include कर ले थे, उनकी बात कर रहे हैं, तो क्यों हिटलर ने इनकी उपर सोचा, क्योंकि देखो क्या है, जैसे इसको अपने हिसाब से पकड़ लिया, तो क्या है, कल जो पेड़ बनेगा, वो पेड़ भी मेरे हिसाब से बनेगा, आया समझ में, आज अगर आप क्या, एक mango tree लगाएंगे, तो ऐसा तो नहीं हो, पेड़ बढ़ा होके, आपको क्या बोल सकते हैं, बनाना देने लगेगा, बैंगो ही देगा न, वही चीज थी, हिटलर ने सुचे कि आज, मुझे जैसी society कल को बनाना है, तो society को बनाने के लिए, मुझे आज के बच्चों को पकड़ना होगा, मतलब पकड़ना होगा, इन दी सेंस, उनके mind पे अपनी image को डालना होगा, अपनी सोच को डालना होगा, Remember one thing, you are nation under construction, थीके, you are nation under construction मतलब क्या है, कि जैसे आप लोग हो अभी, आप लोग पढ़ रहे हो, चीजों को समझ रहे हो, कल को क्या है, आप nation under construction मतलब क्या है, कि आप देश को बना रहे हो, आप अंडर construction हो ना भी, आप कल को बड़ी बड़ी post समाल होगे ठीके, कल को आप द foundation एक उस perspective से कह सकते ambitious perspective से अपना foundation नहीं develop कर पाए तो कल को देश भी पबजी ही खेलते रह जाएगा clear उस sense में हमेशा से मेरा यह प्रयास रहता है कि somewhere or the other I contribute in the making of nation तो आपको क्या करना होगा आपको अपनी सोच को आप जैसी भी सोच विक्सित कर रहे हो जहां पर भी करो जिस से भी सीख रहे हो अच्छा सीखो क्यों क्यों क्योंकि कल आपके ideological देश reflect करेगी clear है अब आप इस topic पर आते हैं topic पर दो क्या है simple सी चीज़ है तो Hitler ने भी सुचा क्या कि अगर आज में यूथ में इन्वेस्ट करूंगा यूथ में इन्वेस्ट करूंगा उनको अगर मैं अपनी ideology उन तक पहुचा पाऊंगा तो क्या होगा तो कल को मैं जैसा चाहता हूँ जैसी यूट्योपियम society चाहता हूँ अगर ने सुचा वैसी society मुझे मिल जाएगी ठीक है तो उन्होंने यहीं बोला कि अगर नाजी society आपको बनाना स्ट्रॉंग नाजी society बनाना है तो यूमस स्टार्ट टीचिंग नाजी ideology to a child ठीक है अब जब आप नाजी ideology पढ़ाओगे कैसे बच्चे कहा मिलेंगे आपको बच्चे स्कूल में मिलेंगे ठीक है अधिकतर सब अगर बच्चों से इंटरेक्ट करना है तो सबसे बढ़ियां जगा कौन से होती है स्कूल होती है स्कूल में इन्होंने क्या करा अपना दबदबा बनाना चालू किया नाजीज ने ठीक है what happened in schools under Nazism तो स्कूल में क्या हो गया all schools were cleansed and purified ठीक है यह शब्द समझना तो उन सारे बच्चों को segregate कर दिया ठीक है चिल्रन्स वर segregated segregated अलग-अलग कर दिया जो desirable थे desirable में मतलब जितने भी Germans थे good Germans थे Aryans थे ठीक है Nordic Aryans जो थे उन लोगों को क्या करा उन लोगों को कौन रहेंगे यह देखो अलग-अलग धीरे दिए हुआ हमने जो steps to death in Germany पढ़ा था न उसमें भी आपने देखा कि पहले exclusion होता था exclude कर दिया इनको क्या कर दिया अलग-अलग कर दिया segregated फिर जो undesirables थे उन्हें स्कूल से निकाल दिया बोलते हैं कि नहीं तुम्हें गेटो में रहना तो आप गेटो में जाके पढ़ोगे आप इस स्कूल में नहीं आओगे इस तरह से क्या हो गया undesirables children को अलग कर दिया अब जब undesirables children को अलग कर दिया स्कूल से उसके आद में आखिरकार उनका solution क्या होता था एंड finally taken to gas chambers ठीक है तो उन्हें degree कहा मिलती थी उन विचारे मासूम बच्चों को degree मिलती थी gas chambers में ठीक है उनकी जहान ले ली जाती थी क्यों क्यों क्योंकि हिटलर के ideology के साब से कि आज हमें कौन से बच्चे चाहिए सिर्फ और सिर्फ नाजी मतलब नाजी ideology के फॉलोवर्स और उसे के सांसाथ में most important race तो फोकस किया तो नहीं कि नौडिक आरियन रिस के बच्चे जाहिए तो जो दूसरे जितने भी थे उन्हें स्कूल से बाहर निकाला लगाया बाहर निकालने के बाद में देवर फाइनली टेकन इंटू घर ऐसा तो रहां कि खाना बनाएंगे गास के उपर वहाँ पर हमकी हत्या कर दी जाती थी ठीक है अब क्या होता था इस बीच में आप सोच रहेंगे टीचर्ब सो हैसे नहीं होते हैं टीचर्स कैसे होने देठे यह सारे जीजिजे तो टीचर्स वेर्चि तो इस पहले तो जो भी यह बच्चे थे ठीक हैं जितने भी चिल्रन थे तो यह लोग स्कूल गोइंग चिल्रन थे इन लोगों को उतना कोई सारी चीज़े पता नी थी कि क्या चल रहा है नहीं चल रहे तो जैसा पड़ाया जाएगा जैसा बताया जाएगा वैसा उनका structure तयार होते जाएगा तो मैं आवाज उठाऊंगा तो इस तरह के teachers को क्या कहा जाता था politically unreliable जो नाजी ideology के साथ में बहुत सारे लोग थे ऐसे जर्मनी में जो लोग Hitler के ideology को पसंद नहीं करते हैं तो हमने आगे वाले videos में भी देखा है क्या देखा है कि जितने भी लोग क्या थे नाजी ideology के अगेंस थे या फिर जिन लोगों को जो जर्मन्स थे नौडिक आरियंस थे लेकिन वो Hitler के ideology के साथ में मैच नहीं हो पा रहे थे तो उन लोगों को भी मार दिये जाता था देवर आल्सो प्रेसिगिटेड तो यहां पर आपको ध्यान जो सारे टीचर जो पॉलिटिकली अन्रिलाइबल कंसीडर किये जाते थे ठीके वर डिसमिज्ड उने स्कूल से निकाल दिये जाता था क्यूं क्यों कि आप अल्टिमेटली आपको बच्चे को बताना है क्या बताना नाजी एडियोजी तो हिटलर तो जा जाके स्कूल में पढ़ाएंगे नहीं ठीके मैसेज कौन पहुचाएगा टीचर पहुचाएंगे तो चाहते थे कि सारे टीचर ऐसे हो जो हमारे मैसेज को क्लियर कट बच्चों तक पहुचा सके ठीके और एक टीचर का सही काम क्या होगा जैस के सके घुद favor if agreement अधनलब नजीस के हिसाब से जो गूच जर्मन्स थे तो गूच जर्मन को क्या किया गया गूच जर्मन्स सब्जेक्ट टू अअ प्र्वासेस ऑफ नाजी स्कूलिंग ओने नाजी स्कूलिंग दी जाती थि इस ज्युद्धिक के चलते कह 결 forearm पाल ओन है यह चीज को समझना ठीक है जितने भी बच्चे थे जो गुड जर्मन कंसीडर किया जाते थे उन बच्चों को स्कूल में एक आइडियोजिकल ट्रेनिंग देने स्टार्ट कर दी गई थी जहां पर उनको mentally जहां पर उनको physically कैसे तयार किया जा रहा था नाजी आइडियोजी के हिसाब से तयार किया जा रहा था जिसके चलते वेर दे वर mentally made to accept that whatever is happening ठीक है मतलब जो भी जर्मनी में हो रहा था तो दे वर mentally made to accept that whatever is happening under Nazism is right जो भी हो रहा सही हो रहा है बच्चे ना चोटे बच्चे उन्हें तो आप ये school going children बता रहा हो school going children में भी 10 साल से नीचे वाले बच्चे बता रहा हो मैं आपको mainly ठीक है तो अधिकतर क्या होता था इन बच्चों को जैसी चीजें बताएंगे वैसी चीजे सेखके जाएंगे आप जब छोटे थे आपको जैसा बताया हो एसा सीक्टे जारेंगे आप आप ल को बढ़े होंगे आप पड़ेंगे चीजों को समझेंगे तो आप एक अलग mindset बनाऊगे अपना लेकिन बेसिक फाउंडेशन जो है वो कहां बनता है मतलब अरली चाइल चाइल डीज में बनता है तो वही यहां पर हो रहा था ठीक है नाजी आइडियोजिकल ट्रेनिंग दी जा रही थी इसके चलते इस तरह से उनके साथ में एक बेसिक माइंडसेट उनका तयार करवाया जा रहा था क्लियर यह हो गया अब उसके बाद में अब सवाल यह आता है कि सब कुछ किया कैसे जा रहा था ठीक है सिर्फ टीचर तो नहीं बताएगा उसके अलावा भी तो कुछ स्टप्स लिये गए होंगे तो हाउ ठीक है सारा सब कुछ हुआ कैसे था यह हम आपको समझाते यह सारा सब कुछ हुआ कैसे text books were rewritten text books जितनी भी थी उनको क्या किया गया फिर से लिखा गया text books को कैसे लिखा गया मतलब पुरा का पुरा syllabus बदल दिये गया syllabus में क्या पढ़ाय जाएगा अब syllabus में सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ाय जाएगा कि Nazism सही है Nazism ideology सही है क्योंकि बच्चा जो पढ़ेगा वैसा बनेगा ना तो text books को उन्होंने क्या कर दिया? Change कर दिया racial science were introduced to justify Nazi idea of race मतलब जो Nazis का idea था race से related की superiority होती है, inferiority होती है Nordic Aryans सबसे उपर है, Jews सबसे नीचे यह जो racial science के थूरू यह सारी चीज़ें पढ़ाए गई बच्चों को मतलब बच्चों को ये भी बता दिया कि आपको क्या करना है, आपको discrimination करना है, you are required to hate Jews और क्यों तो उसको subject का part बना दिया, ठीक है, racial science, उसके आद में stereotype about Jews were created in schools, maths जैसे subject के थूरू भी क्या किया जाता था, पढ़ाया जाता था, कि Jews जो हैं, वो बहुत खराब होते हैं, जैसे ह पर उनसे कहा जाता था कि ये ऐसे लोग होते हैं, जो बहुत जादा interest चार्ज करते हैं, अब बहुत जादा interest अगर चार्ज करते हैं, तो मैट्स की क्लास में अगर कहीं example ऐसा हैगा, कि high interest चार्ज किया जारा था, तो उहां पर जूस का नाम लगा देंगे, इस तरह से मतलब सोचो क्या किया जारा था कि स्कूलीग हो रही थी बच्चों की, तो आप ठाझकों कह सकते हाड़्ड कोर तरह से क्या किया जारा था बच्यों को ये बताया जा रहा था, जो कै सकते Nordic Só थे उनके अंदर यह ठूसा जा रहा था एक तरह से कि आप क्या करो आप जी उसको और दूसरे जो अंडिजारेबल से उन्हें क्या करो हेट करो ठीक है Children were taught to be loyal and submissive अब यह भी बहुत जरूर ही है मतलब बच्चों को इस खाया जाता था कि आपको loyal होना, submissive होना आपके leader के against में ठीक है क्यों? क्योंकि दिखती बात है कल को अगर Hitler ऐसा बोलेंगी यह करना है हमें तो वहाँ पर लोग प्रोटेस्ट ना करें, loyal रहें, submissive रहें, जल्दी से submit कर दें leader के सामने ठीक है, they were taught to hate Jews and worship Hitler यह भी बताया जाता है कि आपको Jews को hate करना है और पूजा वर्शिप किस की करना है, Hitler की करना है, Hitler सही करना है, यह सारी चीज़े violent sports were promoted to make children iron hearted, strong and masculine violent sports जैसे boxing, boxing को जादा promote किया जाता था, बोला जाता था कि violent sports खिलाओ बच्चों को, ताकि बच्चे क्या हो, जादा aggressive हो, iron hearted मतलब लोहे के दिलवाले हो, लोहे समान जिगरा हो जाए उनका, ठीक है, strong हो, masculine हो तो इन सारी चीज़ों पर काम करके, वो क्या कर रहे थे, जो foundation थी, तो foundation को अपने हिसाप से shape दे रहे थे, नाजी ideology की हिसाप से shape दे रहे थे, आया समझ में, तो यहां तक हमने सारा सब कुछ पढ़ा, कि youth in Nazi Germany part 1 में हमने ये देखा कि school going children जो थे, उन्हें किस हिसाप से frame किया जा रहा था, उन्हें किस हिसाप से mold किया जा रहा था, नाजी जम के अंडर, नाजी time period में, clear है कुछ photograph देख लीजिए, जैसे इन photograph आपको समझ में आएगा, अब यह classroom during Nazism, ठीक है, मतलब Nazi period के time period में classroom कैसी है, तो यह, यह symbol ध्या रखना है, यूज के लिए यूज किया जाता था, अब जैसे यहाँ पर insult की जा रही एक तरह से फोटो यह बताना चाहरा है कि, दूसरे बच्चे बच्चे बेठे हैं, जितने यूज से उन्हें खड़ा कर दिया, यह classman की insult की जा रही है, यह classroom में यह Nazi salute दे रहे हैं बच्चे, नाजी salute किसको देते हैं, हिटलर को देते हैं, तो इस तरह से यह Nazi salute दे रहे हैं, ठीक है, अब यहाँ पर क्या आगया, जैसे Nazi kids playing boxing, तो Nazi kids जो थे दिवर, they were forced to play boxing, या फिर ऐसा किया जाता था कि, ज्यादा से ज teacher and Jesus pupils, pupils expelled from school under the jurors of classmates, ठीक है, तो जो आपसी group होता था classmate का, जितने ही बच्चे होते थे, तो बच्चों को जब ऐसा सिखाया है, कि आपको Jesus का hate करना है, Jesus के towards क्या रखना है, एक hatred वाली feeling रखना है, तो उसके चलते Jesus teachers, Jesus बच्चे जो थे, उन्हें school छोड़के जाना पड़ता किसे इन सारी परिशानियों का सामना करना पड़ रहा था, जितने भी youth थे, youth कौन सा youth, जो कह सकते है, juice और दूसरे undesirable थे उन लोगों को, और उसी के साथ साथ हमने ये भी देखा कि जो दूसरा section था youth का, उसे क्या कर रहे थे, उसे किस तरह से framework के अंदर ढाला जा रहा था, नाजी जर्मनी में, clear, अब next video में हम क्या करेंगे, youth in नाजी जर्मनी part 2 पढ़ेंगे, जिसमें हम देखेंगे, जो school से pass out हो जाते, बच्चेया फिर जो थोड़े adult group में आ जाते, उन्हें किस तरह से shape up किया जा रहा था, नाजी जर्मनी में, clear है, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains. magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics, एक arranged format में available हैं, जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं, feel free to visit our official website magnetbrains.com इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Youth in Nazi Germany Part 2. पिछले वीडियो में हमने Part 1 पढ़ा था. Part 1 में हम लोगों ने क्या discuss किया था? Part 1 में हमने यहवाला segment discuss किया था कि जो youth में जो school going children थे, जो छोटे बच्चे थे तो उन लोगों को कैसे command में लिया जाता था नाजी जर्मनी में, नाजी period में. ठीके हमने सारी चीज़े देखी थी कि कैसे उनको early period से ही सिखाया जाता था, कि उन्हें क्या करके रखना है, उन की सोच पर क्या किया जाता था, command हासिल करने की कोशिश की जाती थी, ताकि आगे जाके क्या करें, वहां के जो लोग है, जो Nordic Aryans रहेंगे, वो क्या करें, they hate Jews and worship Hitler. यह सारी चीज़े हमने पिछले वीडियो में डिसकस की थी, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि हम इस वीड जाता है, जो Adults है, तो Adults को किस तरह से, Adults के Ideology को, Adults के Mindset को कैसे Control किया जाता था, Nazi period में, कैसे Nazism वाला जो Factor था, जो Ideology थी, वो उनके उपर थोपी जाती थी, यही सारा सब कुछ हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, स्टार्ट करते हैं, देखिए, सबसे पहले मैंने क्या किया है, एक table बनाया है, इसके थुरू में आपको tabular form में explain कर दोगा कुछ चीज है, तो बहुत सारी youth organizations, many youth organizations were made to educate, to educate German youth, the spirit of national socialism, ठीक है, अभी आप लोगों के मन में सवाल ही आ रहा होगा, कि यह the spirit of national socialism जो लिखा है, तो the spirit of national socialism है क्या चीज़, यही सवाल आ रहा होगा आपके मन में, तो पहले वो समझा देता हूँ, the spirit of national socialism कुछ नहीं है, the spirit of national socialism is as simple as nazi ideology, ठीक है, तो जो nazi ideology है, nazi ideology को ही क्या कहा गाया है, spirit of socialism कहा गाया, मतलब जो nazi party थी उसका जो propaganda था, ठीक है, जिस तरह से वो चीजों को क्या करती थी, बताती थी तो वो बोलती थी कि we are here for national socialism, ठीक है, ना हम communist है, ना हम democrat है, we are national socialist, इस तरह से, clear, तो ऐसी youth organizations बनाए गई थी, जो क्या करें, लोगों को main stream politics में लाए, उन्हें बताए, the spirit of national socialism के बारे में, तो क्या होता था, कि बच्चों को पकड़ा जाता था, in the sense, बच्चों को क्या किया जाता था, अपनी तरह था, he was required to register himself in junk walk, ठीक है, junk walk का है, junk walk organization है, an organization which was made for the children between the age group of 10 to 14 years, ठीक है, simple सी चीज़ है, तो एक organization है, junk walk, इस junk walk में admission लेना होता था, या फिर कह सकते, इस organization का part बनना था, हर 10 से 14 साल के बच्चे को, फिर जब बच्चा 14 साल का हो जाता था, तो 14 से 18 साल के age group में, उसे एक Hitler Youth, ठीक है, तो आप सवाली आता है, Hitler Youth क्या है, तो यह भी आपको में समझाता हूँ, ठीक है, इट वस नाजी Youth Organization, ठीक है, नाजी Youth Organization सी, this was founded in 1992, 1992, 1992 नहीं आएगा यह ठीक है, 1922 आएगा यहाँ पर, clear, टाइपो एरर है, इससे correct कर लिजेगा, तो 1922 में क्या होता है, 1922 में, इनाजी Youth Organization was founded, अब 4 years later, जब 4 साल बात दिखते हैं, हिटलर ने शुरुआत में पार्टी भी जोइन करी थी, जर्मन वर्कर्स पार्टी, उस पर कमांड अपनी पाली थी, तो जैसे हिटलर ने कमांड पाई, तो हिटलर ने उस Organization का नाम बदल दिया, ठीक है, उस Organization का नाम अब इस Organization में जाने के बाद में क्या होता था, उस Organization में क्या किया जाता था, तो इस Organization के अंदर हिटलर यूट के अंदर वेर, यहां पर यह वो सीखते थे कि वार ही सबसे अच्छी चीज़ है, मतलब काईरो की बात ही हमें लड़ाई से डरना नहीं है, लड़ाई तो क्या है यह हमारा एक Essential Part इस तरह से लोगों को क्या किया जाता था, Aggressive बनाया जाता था, मैंने आपको बताया, इससे पहले वाले वीडियो में, पार्ट वन्न हमने क्या डिसकस किया, कि Aggressive Sports सिखाय जाते था कि वो Steel Hearted, Iron Hearted बन जाएं, Brave बन जाएं, मस्किलिन बन जाएं, फिर अप ज इस तरह से उन्हें फोर्स किया जाता था, Aggression के लिए, ठीक है, To Be Aggressive, उसके आद में, वाइलेंस के लिए, उन्हें क्या किया जाता था, तैयार किया जाता था, मतलब aggression, वाइलेंस, इन सारी चीज़ों के लिए, Condemn democracy, मतलब मने बल दिया, कि democracy को तो आपको कभी भी adopt नहीं क जादा, मतलब आपको liberal होने के जरुवत नहीं है, democracy वगरा की बात नहीं करना है, dictatorship जर्मनी के लिए सही है, और हमें उसे क्या करना है, support करना है, तो ये सारी चीज़ें organization के थूरू सिखाई जाती थी, and to hate all undesirables, और जितने भी undesirables हैं, Jews, Gypsies, TK, Colored People, इन सभी लोगों को क्य करना है, आपको hate करना है, तो ये एक basic idea दिया जाता था, इस organization में, Hitler Youth में, अब क्या होता था, usually 14-18 साल तक वो Hitler Youth organization के साथ काम करता है, उसका part बना रहता है, फिर उसे क्या करना पड़ता था, 18 के होते ही, बाद में उसे army में enroll करना रहता था, तो इस तरह से हमने देखा, या आपको जो अलग-अलग organizations बता है, तो इसके थुरू क्या किया गया है, पता है, इसके थुरू अगर आप देखेंगे, तो बच्पन से बच्चे का, बच्चे के mind पर mentally क्या किया गया है, mentally उसको capture किया गया, mental capture करने के बाद में अब क्या होता है, धीरे से बच्चे की जो activities है ठीक है, जो भी उसकी daily routines, daily activities हैं, उसमें कहीं न कहीं आपने नाजिजम को हुसा दिया है, अब वो किसी organization का part है, तो उस organization के activities में participate करेगा, उस organization के बारे में सोचेगा, उस organization का काम करने के तरीके को अपने जीवन के, मतलब अपने जीवन में क्या करेगा, implement करेगा, तो ऐसे आ होगा, आप उस चीज़ को हमेशा सही समझोगे, चाहिए, वो गलत भी हो, और यही अधिकतर होता है, आप आज एक किसी adult की, ठीक है, fully matured, इंसान की सोच बजलने पर अगर प्रयास करोगे, बहुत difficulty होगे, आप उसकी सोच नहीं बदल सकते हो, वही चीज़ अगर आप वो पी ध्यान देना चाहिए, जब वो छोटे रहते हैं, क्योंकि foundation जितनी मजबूत होती ना, किसी भी building की, तो वो सारी चीज़ें निर्भर करती उस चीज़ पे, तो इस sense में क्या है कि हिटलर ने यहां पर बच्पन से ही सारी चीज़ों को क्या किया, कह सकते हैं, जितने भी youth थे, जो आगे जाके country का क्या बनने वाले थे, future बनने वाले थे, उन्हें अपने अंडर में ले लिया, उनकी कही न कहीं कह सकते हैं, कि जो thinking थी, उसे अपने हिसाब से क्या कर दिया, mold कर दिया, change कर दिया, यह सब कुछ हो गया, अब क्या होता था, मैंने आपको बताया कि य आजी youth organization थी, कौन सी, Hitler youth, इसमें यह सारी चीज़ें सिखाई जाती थी, और उसी के सहसाथ में एक और चीज होती थी, क्या इसे गायब कर देते हैं, एक मिनिट के लिए तो आपको यह visible होगा, ठीके, all other youth organization were systematically dissolved and finally banned, ठीके, यह क्या होता है, कि जैसे हम देखा कि Hitler ने अभी कबजा कर लिया है, कबजा किस पर कर लिया है, Hitler ने वहां के जो youth थे, उनके mindset के उपर कबजा कर लिया है, इसी के साथ साथ में आप सिर्फ Hitler ही थुलिना काम कर रहे है, हो सकता है कि जो communist लोग थे, जो दूसरी parties थी, जिनको क्या कर देते, Hitler ने सब को sideline कर दिया था, वो भी youth organizations चला रहे हूं, वो भी इस उमीद में हो कि आज के बच्चों को अपने तरफ influence कर लो, तो कल को ये क्या करेंगे, हमारी party ले आएंगे, तो वैसे उन्होंने क्या कर रहा है, Hitler ने बोला कि दूसरी जितने भी youth organization चल दी, सब को ban कर दो, तो यही सारा सब कुछ हुआ था, कब यही सारा सब कुछ हुआ था, नाजी period में किसके context मगर देखा जाए, youth के context मगर देखा जाए, तो यह सारा सब कुछ हमने इस video में discuss किया है, अब देखो हमने क्या करा, school going children के बारे में समझ लिया, उसी के साथ हमने जो adult population थी उसके बारे में समझ लिया, ठीक है, कुछ photos अब क्या होता है, तो जंग walk में बच्चों को इस तरह से training वगर दी जाती थी, उन्हें सिखाया जाता था, फिर यह नाजी youth in army, ठीक है, जब आर्मी में enroll कर लेते हैं, बच्चे 18 से उपर, तो मतलब आप देखो, यह एक तरह से adult हैं सारे, ठीक है, आप लोग की age group से हैं, आप से थोड़े बड़े होंगे, छोटे होंगे, इस तरह से, फिर उसके आदने young nazi boys, तो यह young nazi boys दिख रहे हैं आपको, और आप देखेंगे सारे तो वो जो description हमने देखा था, Aryans का, क्या, blonde hair, blue, eye, तो वो सारी चीज़े characteristics देखने को मिलती है आपको, ठीक है, तो racism जो था वो बहुत hardcore racism देखने को मिल रहा था है, यहाँ पर, यह सारा सब कुछ पढ़ा हमने, youth in nazi Germany part 2 भी हमारा complete होता है, अभी अब आप बोलो कि sir, आपने youth जब पढ़ाया, तो youth में तो सभी आते हैं, मतलब लड़कियां भी आती हैं, लड़के भी आते हैं, तो जो female gender वाला perspective है, नेक्स्ट वीडियो में हम भी देखेंगे, nazi cult of motherhood, नेक्स्ट वीडियो में उसे start करेंगे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस chapter के notes आप हमारी official website Magnet Brains पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं, magnetbrains.com पर class 4 से class 12 तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं, जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं और download कर सकते हैं, feel free to visit our official website Magnet Brains.com, thank you, thank you very much. Hello everybody, this is दिगराश सिंग राशपूद, welcome to Magnet Brains. क्या बताया गया था कि men जो थे, तो men को aggressive होना चीए और उसी तरह से training वगरा दी जाती थी, उनका mindset पे क्या करने की कोशिश की जाती थी, mindset पे Nazi ideology को डालने की कोशिश की जाती थी, ये सारा सब कुछ हमने पढ़ा था, अब इस वीडियो में हम देखते हैं कि the Nazi cult of motherhood जो है, तो उसमें हम देखेंगे कि female gender जो है, उसे किस हिसाब से Nazi ideology में देखा गया, उसे क्या responsibility दी गई, उसको कितनी power दी गई, तो यही सारी चीजें हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, start करते हैं, इसमें मैं आपको सारे perspective बताऊंगा, ठीक, तो Nazi ideology जो थी, तो उसके हिसाब स कि male अलग होते हैं, female अलग होते हैं, और उसे के साथ में, this idea was taught them repeatedly, ठीक है, तो बच्चों को बार-बार school time period से क्या किया जाता था, या idea बताया जाता था, तो जितने भी लोग जैसे हम देखेंगे, और दूसरी countries में, दूसरे world में, उस समय पर क्या हो रहा था, कि women अपने हक के लिए लड़ रही थी, वो बोल रही थी कि हमें भी voting right मिलना चीए, कोई difference नहीं होता है, male और female में, ठीक है, ना सभी को एक समान treat किया जाना चीए, इस प्रकार की भहस जहां चल रही थी, पूरे world में, तो वहाँ पर जर्मनी में क्या बताया जा रहा था, उस समय पर जर् difference में क्या बताया जाता था, कि जो men होंगे, जो पूरुष वर गोगा, ठीक है, they are required to be aggressive, masculine and brave-hearted, ठीक है, ऐसा बताया जाता जाता जितने भी male होंगे, उन्हें क्या होना होगा, उन्हें बहुत जाता masculine होना होगा, ताकतवर होना होगा, aggressive होना चीए, मतलब male को humble नहीं होना च चाहिए, उन्हें, brave-hearted होना चीए, इस तरीके से उन्हें क्या बोलते है, these are the characteristics of men, ये men की characteristics बता दी, वहीं पर women की characteristics क्या बताई, उन्हें नाजी जर्मनी में women को क्या consider करा, उन्हें क्या responsibility दी, कि women are required to be good mothers, ठीक है, उन्हें अच्छी माताएं बनना होगा, they are required to be good mothers and rear pure Aryan-blooded pure Aryan-blooded Aryan children, ठीक है, Aryan यहाँ यहाँ पर दो बार आगया, pure-blooded Aryan children, यह आपको धिहान रखना है, मतलब यह responsibility दी गई, क्या कि women should be good mothers, पहली चीज तो यह, and rear pure-blooded Aryan children, Aryan children, ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, समझ में आई क्या कुछ चीज, मतलब यहाँ से एक, हम ऐसा conclusion निका लगाई जा रही है, women's section, जो उसे expectations लगाई जा रही है, नाजी society में, कि women को क्या करना है, उन्हें aggressive नहीं होना है, ठीक है, women को अग्रेसिव नहीं होना है, women को भी किसी तरह से brave-hearted होने की दरुवत भी नहीं है, यह सारा काम male का है, ठीक है, men का है, यह सारा काम, women को तो बस अ एंड चरिश नाजी वेल्यूस ठीक है अब यहां पर क्या है देखो इस चीज़ को समझना आप कि मेंटेन प्यॉरिटी ओफ रेस मतलब क्या है कि अब वो जिससे भी शादी करें तो वो कौन होना चाहिए इंशोर किया जाए कि वो शादी भी एक नौडिक आरियन से करें ठीक यहां बताएगे रियर प्योर ब्लड़ेड आरियन चिल्रन उसी के साथ साथ में डिया रिक्वाइटो डिस्टेंट देंसल्फ फॉम जिऊस एंड चैरिश नाजी वेल्यूस इसका मतलब क्या है कि उन्होंने बोल दिया स्पेसिफिकली कि महला जो है ठीक है फीमेल सेक्शन जो इन्हें क्या करना होगा आपको उन्हें आपको जीूस से दूर रख ना अगर जीउस और नौडेendeu प्रींति की बात की जारी है कि डुसरे किसी एप से अगर एक नाजी वेली में शाधी करती है तो और वो प्यूरी अफ रेस में नहीं कर पाएंगे नाजी प्यूरी या तो उसकी सबसे बड़ी responsibility किसके उपर जाएगी मशीनों से वो लोगों को मार जरूर रहे थे लेकिन मशीनों से लोग थूरी ना पैदा कर पाएगे वो तो उस sense में क्या है उस sense में ये responsibility female section के उपर थी कि उन्हें क्या करना है उन्हें मतलब basic responsibility अगर देखा जाए हम अगर बात करें इस चीज की difference between men and women exist तो उन्हें यहीं बोल दिया कि मैंन का काम यह है विमेन का काम यह है और इसी चीज को बार बार बताया जाता था ठीक है अब अगर देखे जाए तो इस इसी आइडिया पर इसी आइडिया पर काम करते हुए चीज़ें कैसे हो रही थी वॉल्फ तो वुमेन हुआ रिशियली डिजाय अंडिजायरेबल चिल्रन वर पनिश्ड ध्यान रखना है शब्द को आगे डिसकस करेंगे ऐसी महला है जो रिशियली अंडिजायरेबल चिल बहुत इंपोर्टेंट सेक्शन है मेरी सोसाइटी का लेकिन वहीं पर देखा जाया तो इक्वैलिटी नहीं थी क्यों नहीं थी वह इस स्टेटमेंट के कारण समझो इस स्टेटमेंट को अगर किसी महला ने रिशियली अंडिजायरेबल बच्चे को जन्म दिया है ठीक है नसले के बच्चे को जन्म धिया है जो हिटलर को पसंद नहीं था मतलब नौडिक अरियें अगर नहीं होता था तो उस महला को क्या किया जाता था पनिशक किया जाता था पनिश्मेंट दी जाती ती इसम नौकि उसीघोब grave racially desirable children were awarded यह देखो यह बड़ी इंट्रस्टिंग चीज जो महिलाएं racially desirable बच्चों को जर्म देती थी मतलब अगर कोई नौडिक आयान बच्चे को जर्म दे रही है कोई महिला तो उस महिला को अवार्ड दिये जाते थी शी वावाड़ेड कैसे अवार्ड दिया जाता था तो फेवर्ड ट्रीट्मेंट इंट हॉस्पिटल्स कंसेशन इंट शॉप्स एंड टिकेट्स एंड रेलवे टिकेट्स ठीकें तो इस तरह से क्या होता था कि जिन महिलाओं के हाँ डिजारेबल रेस के बच्चे जन्म लेते थे तो उनमहिलाओं को बहुत ज़्यादा कंसेशन मिलता था कहाँ पर हॉस्पिटल में कंसेशन मिल जाता था वहाँ पर फेवर्ड ट्रीट्मेंट मिलता था बतला बोलते नहीं खुसी का माहल आ जाता था पूरी जर्मनी में हॉ न्रडिक-रियन बच्चे को जन्म दिया है एक ऐसी रीस के बच्चे को जन्म दिया जिसके जो बच्चा नाजी ऐडियोजी के हिसाब से बहुत अच्छा है तो उन्हें क्या लोगते थैक सर्दोरक्रक में में कम स्अट्रेमिलने लगते थे पर णो और क्या-क्या होता था वर अनर्ड विठ्करॉसस ठीकित अब देखो ज़ें तो यह समझना आपको अनर्ड चूस क्या एं अनर्ड क्रॉसस मतलब इकतरा समग तरह से मेडल जाते जाते घए सकते अब मेडल किस चीज के क्लिए जाते थे वह वह वढ़ी इंट्रस्टिंग चीज़े बताते हो मैं आपको तो ब्रॉंज सिल्वर गोल्ड इस तरह के ओनर्ड क्रॉसेज इस तरह के ओनर्ड मेडल्स मिलते थे ठीक है फोर बेरिंग फोर सिक्स एंड एट चिल्रंस रिस्पेक्टिवली मतलब क्या है जिन महिलाओं ने चार बच्चों क भुष। दिए ने बच्रेष्य को जनंद लिए उन महिलाओं को क्या मिलते थे गोल्ड के ओनर्ड्र कॉसेश मुझेट तो समझ क्या कर रहे हैं एकृट्पमेंट गयंगें इस तिसे में समझ में आया कि सिम्पल सी चीजहें इक्ववेलीटी नहीं थी मेल की बीचमें रोल में सब्सक्राइप करना जाना थिस सब्सक्राइब छाटी को बतलब नॉब् Doom ओर जो नहीं जन्म देती थी उन्हें क्या किया जाता था उन्हें पनिश किया तो नाजी वैलियूज अपने बच्चों तक पहुचाए और प्योर ब्लडेट आरियन रेस की बच्चों को क्या दे जन्म दे और उसी के साथ साथ में यह हिटलर हैं यह क्या कर रहे हैं यह आवार्ड बात रहे हैं किसको अवार्ड बात रहे हैं तो हमने देखा एक्रॉसेस अब यहाँ पर आपको चीज़न रखना है कि यहाँ पर आपको समझ में आए चीज़ें फिर आप देखते हैं सवाल यह उटता है कि हाओ और वाइवर दे पनेज़ड कॉन मतलब हमने यह थी देखा कि दोस वूमन्स हूब और रिशेली अंडिजारेबल चिल्रन वर पनिज तो ऐसी महलाएं को पनिश क्यों किया जाता तो और कैसे किया जाता था तो पनिश क्यों किया जाता था इसका आंसर तो आप खुद दे सकते मुझे क्यों पनिश किया जाता था क्योंकि इन महलाओं के द्वारा जो बच्चे जिन बच्चों को जनम दिया गया वह बच्चे क्य शादी कर लिए ठीक है और उनके जो बच्चे होंगे तो दिखती बात है वो प्यॉर रेस के बच्चे नहीं रहेंगे तो इसके चलते क्या किया जाता था उन महिलाओं को पनिश किया जाता था All Aryan Women who Devated from the Prescribed Code of Conduct ये Code of Conduct क्या है Code of Conduct ये ही है मतलब कि अगर किसी ने क्या किया किसी ने दूसरी race, Jew, Gypsies और दूसरी किसी भी race, Undesirable race के male के साथ में शादी की है ठीक है और उनका जो बच्चा जनम लेता है और वो बच्चा क्या होता है मतलब दिखती बात है वो बच्चा pure blooded नहीं रहेगा pure blooded Aryan race का नहीं रहेगा तो ऐसी महलाओं को क्या कहा जाता था कि they have violated the code of conduct ठीक है ये code of conduct जो बताए गाया था Nazi cult of motherhood के अंदर तो जो इस तरह के code of conduct को क्या किया जा करती थी violate करती थी they were publicly condemned and severely punished उन्हें publicly condemned किया जाता गलट ठहराया जाता था और पनिश्मेंट दी जाती थी कैसी punishment ठीक है punishment कैसी देते थे homework देते थे क्या घर से लिखके लाने को ऐसी punishment नहीं होती थी ठीक है women having relation with Jews, Pols and Russians अदलब किसी दूसरे ethnic group के लोगों के साथ में ऑगर किसी women के relation होते थे शादी होती थी तो उन women को क्या किया जाता था their heads were shaved ठीक है बाल उतार दिये जाते थे उनके सिर्फ से उनने क्या किया जाता ता गपल दिया जाता था their heads were shaved उसके बाद में और क्या करते थे उसके आद में देखो कितनी सीवे पनिसमेंट मिल रही है faces were painted faces were painted black मतलब क्या उनके चेहरे पर कालीग पौद दी जाती थी काला कर दिया जाता था उनका चेहरा जैसे आपने इंडिया में भी cases देखे होंगे their faces were painted black and paraded through the town पूरे टाउन में सुने की निकालते थे तरह से टिक कहा से ठीक और को इस तरह की तिस तरह की पटनीसमेंट में जीलेDethan जाती थी वर फ्लेकर्ट थाून से टाङ देते थे एक नागरिक अधिकार होते थे जो उनका नागरिके सम्मान होता था उनसारी चिदों को क्या कर दिया खोना पड़ा भहुत सारी महलाओं को बस क्यों क्योंकि उन्होंने relation maintain करें थे किसी जीऊस के साथ में, पोल्स के साथ में और रुशियन के साथ में किसी के साथ में भी ओके अब क्या होता है इस वास कंसीड़ेट अस क्रिमिनल ओफेंस तो उनकी फैमिली को भी सफर करना पड़ता था और अगर आप इस तरह से डेवीट करते हो स्कूर्ड ओफ कंड़क्ट से तो आपको क्या करना पड़ेगा आपको एक क्रिमिनल ओफेंस के चलते आपके उपर केस चलाया जा सकता है पनिश किया जा सकता है कुछ भी किया जा सकता था तो इस तरह से आप देख सकते हो कि प्योरीटी औफ रिएस को मेंटीन करने के लिए विमें के उपर कितनी इंपॉर्टेंट रिस्पॉंसिबिटी थी यह और उस इंपॉर्टेंट रिस्पॉंसिबिटी के नाम पर कितनी ज्यादा क्रुएलिटी भी हो रही है महिलाओं के साथ ने यह देखो कुछ ठीक है अब यह कुछ फोटोग्राफ से जैसे यहां पर पनिश किया जा रहा है वुमें बिंग पनिश्ट अंडर नाजी पीरिड तो नाजी पीरिड में जब महिलाओं को परिशान किया जाता था यह इस तरह से बाल काट रहा है ठीक है यह पिटाई हो रही है शायद तो और करने वाले कोई यह सब नाजी फॉलोवर्स हैं यहां पर यह सिर मुंदन किया जा रहा है एक तरह से शेविंग की जारी उनके सि सेक्षन थी और जो फिमेल सेक्षन था तो इन सारी चीजों के बारे में पूरा हम पढ़ चुके हैं इस चैप्टर के नोट्स आप हमारी ओफिशिल वेबसाइट मैगनेट मेंस.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं मैगनेट मेंस.com पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट्स, सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मैट में अविलेबल हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हैं और डाउनलोड कर सकते हैं फिल फ्री तो विजिट आर ओफिशियल वेबसाइट मेगनेट मेंट में जाएंड प्रॉपगेंडा पिछले वीडियो तक हम लोगों ने क्या पढ़ा था पिछले वीडियो तक अगर आप लोगों को ध्यान हैं तो हमने क्या देखा था कि हिटलर का पर्सपेक्टिव देखा था जो अडल्ड पॉपुलेशन थी वो भी देखा और जो फीमेल जेंडर था उसके टूर्स का इटिट्यूट था वो भी देखा था हमने नाजी कल्ट आफ मदर हुड वाले टॉपिक में तो यह सारी चीज़े कंप्लीट हो गई है अब एक अलग सेग्मेंट अगर हुँ ही नहीं रहा है तो नहीं तो वह क्या तरीका था कैसे करते थे क्यों करते थे यह सारे चीजा में डिस्कस करने वाले हैं काफी अच्छा वीडियो गाईे काफी आपको समझ में आएंगी क्लियर है स्टार्ट करते हैं तो सबसेपहली चीज चिज का सhighा लगेंड़ हम तो आपने इतना भी जब तक पूरी कहानी सुनी है नाजीजम इस शैप्टर में, तो आपको इतनी चीजें समझ में आ गई होगी कि जितना भी जो भी कुछ हो रहा था, वो सब कुछ गलत हो रहा था, ठीक है, अपकी सिर्फ अपने देश को महान बनाने के नाम पे आप किसी इस भी तरह से लोगों की जाने नहीं ले सकते हो, ठीक है, अब लेकिन इस गलत को सहीं कैसे बताया जाए, एक बहुत अच्छ वो चीज है, क्या, मतलब एक बहुत नॉर्मल सा कंसेप्ट है, आपने रियल लाइफ में कहीने कहीं फीस किया होगा, हमें कभी-कभी पता रहता हम गलत कर रहे हैं, लेकिन अपने मन को justify करने के लिए क्या करते हो, बोलते हो इस तो उन्हें हैं तो है, दूसरों को justify करने के लिए उस गलत को सहीं तरीके से बता देते हो, कि मैंने इसलिये करा, तकि वह ऐसा ना हो जाए, तो वही चीज यहाँ पर भी की गई, क्या कि गया मरोडा गया कैसे वह मैं समझाता हूं पर ले स्टेट्मिन पढ़िए यह यह ब्रक्टिस वाद डिस्क्राइबिंग देंग देंग वर चिलिंग इस चीज को समझेगा ठीके प्रेक्टिस वाद डिस्टिव डिस्टिव का मतलब होता है कप्टी बुलते ना इसके मन में कपट है कपट है चल कपट वाला शब्द तो डिसट्व मतलब हमें दिख रहा था कि जो प्रैक्टिस हो रही थी जो भी हो रहा था यहां पर जर्मनी में वह गलत था कप्टी था वह ठीक है बट वर्ड्स डिस्क्राइबिंग देंग देंग टिके लेकिन जिन शब्दों से देसक्राइब किया जाता था वह स्वर ऑमकॉत मॉक्ष प्राप्ति करवा दी ढब कर दो तो वो क्या हो जाए गाई काम जोग or was termed as special treatment अब मैं आपसे बोलता हूं यू वोड बी ट्रीटेड इस्पेशल ट्रीटमेंट वोड बी गिवन तो यू आपको सुनके कैसा लगा बहुत अच्छा लगा लेकिन इसका मीनिंग क्या होता था मास किलिंग लार्ग लेवल पर जब लोगों को मारा जाता था तो उसे क् इंसान है वो भी अपने मन को सैटिस्फाइब कर ले तक नहीं नहीं आइं गिविंग दम इस्पेशल ट्रीटमेंट आया समझ में इंसारी चीजों में मीडिया भी बहुत इंपोर्टन डोल प्ले करती थी आगे पड़ेंगे हम ठीक है तो मास किलिंग वह स्टम्ड अस्पे क्या किया गया था यह प्रोपगेंडा था नाजी प्रोपेगेंडा जिसके चलते चीजों को डिस्टॉर्ट करके दिखाया जा रहा था ठीक है अब देखते हैं फॉर्दी जीऊस तो जैसे जीऊस की जो मास किलिंग वही थी उसे स्पेशल ट्रीटमेंट फाइनल सल्यूश से थक चुका हूं मुझे इक्षा मित्यू दे दी जाए तो वह था यूथिनेशिया क्लियर अब क्या होता था कि जो डिसेबल होते थे तो डिसेबल जब अब चाहें वह नौडिक आरियन हो लेकिन इटलर का क्या मालना था कि सारे एग्रेसिव मस्कलिन होने चाहिए तो जो उन लोगों की चाहे इक्षा हो या ना हो उन लोगों की डिजायर हो या ना हो मरने की लेकिन उने मार दिया जाता था किस नाम से इक्षा मित्यू के नाम से तो यह सारी चीज़े क्या देख रहे हो आपकी जो भी काम हो रहा है यह काम गलत हो लेकिन इसको मतलब उस नाम ऐस अब देखो case with gas chamber, अगर ये gas chamber के साथ में भी हम इस case को पढ़ने की समझने की कोशिच करें कि gas chambers में भी ऐसा ही कुछ किया गया था, distort कि गया था, चीजों को, क्या किया गया था, cover up किया गया था Gas chambers were termed as disinfection area, ठीक है, इस शब्द को समझो, disinfection area, मतलब ऐसा area होगा, जहाँ पर disinfection को क्या किया जाएगा, खतम किया जाएगा लेकिन ultimately होता क्या था, कि लोगों को मार दिया जाता था, वहाँ पर, लेकिन आप gas chamber बोलोगे, या फिर बोलोगे, killing center बोलोगे, तो ये क्या रहेगा, एक negative impact जा रहा है, ठीक है, society के सामने negative impact जाएगा, तो उसे नाम क्या दिया गया, it was termed as disinfection area, disinfection यहाँ पर क्या होता है, infection दूर करते हैं, लोगों को ही अपने सरीर से दूर कर देते हैं, आत्मा बचती थी बस बिचारो की, तो these gas chambers were termed as disinfection area, taking people to gas chamber, ठीक है, अब जब लोगों को gas chamber तक ले जाया जाता था, ठीक है, तो उस process को क्या बोलते थे, this process was known as evacuation, evacuation मतलब क्या होता, किसी को कहीं से बचा के न gas chamber में, तो उस process को evacuation कह दिया, तो आप समझो जाना इस चीज को की naming जो थी, वो यह सार इसलिए किया जा रहा था कि जब newspaper में अगर कुछ आया या पर कहीं official documents में मिले, तो लोगों का से लगना ने चाहिए कि कुछ गलत हो रहा है, ठीक है, they have played with the words, clear है, इस चीज को धियान मे लगा दिये, अब ये fake showers होते हैं, इसमें से पानी वानी कुछ नहीं आता था, ये बस इसलिए कि कोई आदम अगर अंदर जा रहा था, तो सोचे चलो हमें या नहिलाएंगे या फिर ऐसा कुछ भी होगा, मैंने आपको जो piles of clothes बताये थे, ठीक है, मैंने बताये था ना पर क्या होता था, वो bathroom जैसे दिखने वाले जो chambers होते थे, वहाँ पर poisonous gas को release किया जाता था, और slowly and steadily people die, ठीक है, लोग मर जाते थे, तो ये सारी चीज़ है, आपने देखा कि propaganda कितना, मतलब बोल सकते हैं, बहुत तरीके से उसे प्लान किया गया था, ताकि क्या हो कि लोगों को गलत ना लगे, कहीं भी वो समझ में आएं, फिर क्या होता है, use of media in spreading Nazi propaganda, ठीक है, मीडिया का भी बहुत important role रहा है, नाजी propaganda को फैलाने में, मगर कैसे, तो देखो क्या होता था, मीडिया glorify करता था Hitler को, Hitler की ऐसी images दिखाता था, कि Hitler बहुत अच्छा आदमी है, बहुत अच communications डालता था, which were supporting Hitler, अब जैसे देखो, अब क्या है, यह यह नाजी leaflet है, नाजी leaflet मतलब क्या है, कि एक तरह से paper में leaflet डाली गई, या फिर कैसकतो कि ऐसी पर्षे बाट दिये लोगों को, वो क्या बताते है, German farmer, German farmer, you belong to Hitler, why, अब मतलब वही बोल रहे हैंगे, German farmer, जितने भ economic system of Bolshevism, ठीक है, big capitalism and Bolshevism work hand in hand, they are born of Jewish thought, अब देखो, अब इस message के थ्रूँ क्या clear करना चाहरे है, वो बल रहे हैंगे, जर्मनी का जो farmer है, German farmer जो है, वो किसको बिलॉंग करता है, Hitler को बिलॉंग करता, क्यों, क्योंकि उनके सामने आद दो जो अलग blocks दिख रहे है, एक तो American economic system में जो capitalism है, जो क्या कर रही है, हमने पिछले वीडियो मतलब, नई, French revolution में मैंने आपको शायद यह बताया नहीं था, अभी समझातों एक बार और फिर से, कि क्या होता है, capitalism जो communism है, यह Russian revolution में पढ़ा आपने, तो इसको क्या है, इसको ऐसे define किया गाए है, कि capitalism capability पे जादा कमाए खाए, ठीक है, और socialism क्या करता है, कि सारे resources चुड़वा लेता है, तो यहाँ पर Hitler बोलता है कि दोनों ही system गलत है, ठीक है, दोनों system गलत है, they are born of Jewish thought, ठीक है, Jewish thought है, इनके अंदर, अब यहाँ पर उन्होंने क्या कर दिया, capitalism को भी गलत ठेहरा दिया, शोशलिजम को भी गलत ठेहरा दिया, and serve as the master plan of world's Jewishry, ठीक है, और ऐसे बता दिया कि जीउस का जो master plans है, कि लोगों के उपर कभजा करना, उस तरीके से यह काम करता है, तो इसका solution क्या है, who alone can rescue the farmer from this dangerous, national socialism, national socialism मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, क्या है, मतलब नाजी, नाजी party की बा फिर क्या होता, नाजी idea were spread through visual images, वही मैंने जॉब को बताया, films, radios, posters, तो इन सारी चीजों की मदद ली जाती थी, नाजी idea को, जो नाजी ideology थी, उसे लोगों तक पहुचाने के लिए, एक mindset create करने के लिए, एक propaganda को क्या propagate करने के लिए, propaganda को पहुचाने के लिए, लोगों तक, ठीक है, posters, catchy slogans, slogans दिये जाते थे, and leaflets, leaflets अभी हमने discuss करी, enemy of Germans were stereotypes, मतलब जितने भी enemies थे, enemies मतलब कौन होगा है, जैसे कि जर्मनी में और जो दूसरी political parties थी, जैसे communist हो गए, ठीक है, communist के बाद में, क्या सकते है, Democrats हो गए, तो इन लोगों के against में stereotypes बना दी गए, कि ये तो ग socialist और liberals जो थे, तो, they were represented as weak and degenerated, ठीक है, उन्हें क्या बता दिया जाता था, malicious foreign agents बता दिया जाता था, बोला जाता था कि जर्मनी के against में, दूसरे देशों के साथ मिलके क्या, शडियंत रच रहे हैं, ठीक, तो conspiracies रच रहे हैं, तो इस तरह से क्या किया जाता था, इस तरह से लोगों को क्या किया जाता था, stereotype कर दिया जाता था, जो भी Nazi party के against में था, ठीक है, use of movies to stereotype use, ठीक है, अब क्या होता था, movies वगेरा का इस्तमाल किया जाता, जैसे हम अधिकतर क्या रहता है, हम लोग भी movies देखते हैं, तो movies का कहीने कहीं हमारे back of the mind एक imprint रह जाता है, एक प्र हम क्या सकते हैं कि movies वगेरा जो होती तो इनके थूख क्या किया जाता है, इन सारे mediums के थूख लोगों का attention अपनी तरफ attract करने की कोशिश की जाती है, वहीं यहाँ पे भी किया गया, कि Hitler ने क्या किया, बहुत सारी movies वगेरा ऐसी बनवाएं, जिसमें उन्होंने juice के towards क्या stereotypes create करवा है, the eternal Jew was one of the movie, ठीक है, eternal Jew का poster मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे eternal Jew जो movie है, तो movie क्या बताती है, वह stereotypes create करती है juice के towards, ठीक है, अब देखो media being used to popularize Nazism, अब ऐसे बता रहे कि Hitler बच्चों से कितना प्यार करते हैं, इस तरह से, करते भी होंगे, लेकिन वह यह Hitler की image create करन में, Hitler बहुत अच्छे इंसान है, अब यह eternal Jew का जो poster है, तो जीउस को देखो, यहाँ पे आप देखोगे, तो एक communist symbol भी दिख रहा है, ठीक है, यह poster में, और उसके बाद में बता रहें कि गंदे से होते हैं, यह सारी चीजें, उससे compare की गई, तो इन्होंने क्या किया, एक image यह बताना चाहरे थे कि यह Jewish community की जो लोग है बहुत खराब है, ठीक है अब ऐसे तरह से stereotypes बना दो गया तो क्या होगा कि लोग उनको अपने आप hate करना start कर देंगे, यह these all things were the part of Nazi propaganda, ठीक है, तो जो Nazi propaganda था जिस तरीके से वो present कर रहे थे, यह सारा सब कुछ उसी चीज का part था Nazism worked on the minds of people and their emotions, तो Nazism ने क्या करना start किया, लोगों के दिमाग पे और उनके emotions पे काम करना चालू किया, जिसके चलते उन्होंने क्या किया, अपने idea को push किया आगे की तरफ और लोगों के mind को capture करके, Hitler और Nazi party के support को हमेशा बरकरार रखने की कोशिश करी और इसी नाम पे उस सार ordinary citizens की life में से समझेंगे कि वो क्या feel कर रहे थे, अलग-अलग groups में अलग-अलग citizens की कहानी हम समझने वाले हैं, इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते है, magnetbrains.com पर class 4th से class 12th तक, सभी subjects, सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं, जिनने आप बहुत आस official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में, thank you, thank you very much. और आपका क्या सोचने का तरीका होता, तो वही चीज़ें यहां पर बताए गई हैं कि अलग-अलग groups के perspective से बताएगा कि उन्हें कैसा लग रहा होगा, जर्मनी में उस समय जन्म लेने के बाद में, ठीकें, या फिर उनका क्या mindset रहा होगा, तो हम यहां पर basically तीन groups को deal करें पहला, supporter of Nazi, मतलब जो Nazis थे, उन Nazis के perspective से देखेंगे चीज़ों को, दूसरा, non-Nazis, non-Nazis मतलब जो Nazis ideology के supporter में ही थे, वो क्या सोचते थे, और तीसरा group, I.L.E. slide में है, जो है Jews, कि Jews कैसा सोच रहे थे, इन तीन groups पर हम deal करेंगे, study करेंगे, अब देखो, तो सबसे basic सी रहेगी, तो तीनों group के thinking कहीं न कहीं अलग रहेगी एक perspective पर, start करते हम, how did the common people react to the Nazism, ठीके, तो Nazism जो ideology थी, उस ideology को common people ने हुआ कि जो आम जनता थी, उन्होंने कैसे react करा होगा, इस ideology के towards, ठीके, तो सबसे पहले supporter of Nazi अगर देखें, तो Nazi ideology was over ruling their mind, Nazi ideology उनके दिलो दिमाग पर चाही हुई थी, किसके जो Nazi supporters थे, अधिक्ती बात है ना, Nazi supporter है तो Hitler को praise करेंगे, जिस तरीके से नाजी party जो सोचती थी, नाजी leaders जो सोचते थे, Hitler का जो point of view था, क्या, जी उसको hate करना, ठीके, Hitler को praise करना, उसके बाद में अगली चीज़ है और क्या थी, कि purity of race को maintain करना, जो Hitler का perspective था, youth को लेकर, तो वो अपने बच्चों को वैसे ही upbring करेंगे, तो ये सारी चीज़े लालन पालन, Hitler के साब से होगा, ठीके, वही जंग वॉल्क में जाना, वही बच्चों का Hitler, youth में जाना, तो ये सारा सब कुछ क्या रहेगा, बढ़ चल के support करेंगे, कुछ लोग, जो नाजी आइडियोजी को follow करेंगे, जो नाजी follower थे, clear, तो क्या होता था, ठीके, they created a hatred and anger against those who look like Jews, तो जीज़ की तरह लिखने वाले जो लोग होते थे, या फिर जो जीज़ों होते थे, उन लोगों के towards क्या होता था, बहुत जादा hatred और anger होता था था, लोगों के मन में, किस के मन में, नाजी supporters के मन में, अब देखो मैं बता रहा हूं कि ordinary people का perspective, ordinary citizen जो थे उनका perspective क्या रहा होगा, तो Hitler को बहुत जादा वो क्या करेंगे, praise करेंगे, उर्षी के सांसाथ में, जो Hitler ने बताया कि गुसा करना है, hate करना है, किसे Jews को तो वो करेंगे, ठीके, houses of Jews were marked suspicious neighbors reported, ठीके, अब मैंने आपको पिछले वीडियो के slide में बताया था, एक yellow color का star जो रहा था, तो वो मतलब क्या करना पड़ता था, carry करना पड़ता जिउस को ता कि उन्हें identify किया जासा कि हाँ, यह जिउस है, जिउस नहीं है, तो इस तरीके से क्या किया जाता था, जो जिउस के घर थे, तो आब मानलो, मैं एक नाजी सपोर्डर हूँ, मेरे बाजू में कोई family रह रही है, मैं उनसे जान पर चान नहीं है मेरी, लेकिन मुझे ऐसा लगता है, suspicion होता है कि यह जिउस family हो सकती है, यह कहीं से भाग के आई है जर्मनी में, ठीके, तो क्या करते हैं, इस तरह इस तरह के suspicious neighbors को report कर दिया जाता था, बता दिया जाता था नाजी पार्टी के लोगों को कि हमारे घर के पास में साहिद कोई juice रह रहे है, तो यह सारी चीज़ें की जा रही थी, उनको, मैंने बताया था ना, पहला process क्या था exclusion, तो उनको exclude किया जाता था, और exclusion में बढ़के support करते थे कौन जो नाजी followers थे, नाजी ideology के followers थे, they believed that Nazism will bring prosperity and improve general well-being, उनका भी ऐसा सोचना, ऐसा मानना हो गया था, कि Hitler जो कर रहे है, नाजीजम ideology के अंदर में जो भी हो रहा है, वो सही है, और एक दिन इसी के चलते हमारे देश में क्या होगी, general well-being आ जाएगा, prosperity आ जाएग तो अलग-अलग तरीके सा अलग-अलग क्या रहेंगे, arguments रहेंगे लोगों के, वही सारा सब कुछ रहता है यहाँ पे भी, आया समझ में, फिर क्या होता है, non-Nazis के अगर बात करें हम, तो non-Nazis किस तरह से सोचते थे, ठीके, they organized active resistance against Nazism, braving police repression and death, तो कुछ लोग ऐसे थे, जैसे मैंने आपको बताया था कि schools में भी कुछ teacher ऐसे होंगे, जो समझ रहे होंगे चीजों को कि जितना भी हो रहा है, जो भी हो रहा है, गलत हो रहा है, तो वो लोग क्या करते थे, वो actively resist करते थे चीजों को, लेकिन ये कुछ ही लोग होते थे, मतलब कम होते थे, जो resist करत करते थे, पुलिस, मतलब ब्रेविंग पुलिस repression, मतलब जो पुलिस परिशान कर रही है, ठीक है, मार रही है पुलिस लोगों को, तो कुछ लोग इसके अगेंस्ट में आवाज उठाते थे, आवाज जो उठाता थे दिखती बात है कि ऐसा नहीं है कि उसके आवाज को एक आवाज उठाते थे, बाकि many were passive onlookers, बहुत सारे चुपचाप देखते रहते थे चीजों को कि चलो ठीक है, जी उसके साथ हो रहा है, अब मान लोग कुछ नौडिक आरियन ऐसे भी होंगे, जो हिटलर की आईडिलोजी को सपोर्ट नहीं कर रहे होंगे, लेकिन उन्होंने उन्होंने आवाज भी नहीं उठाई होगे, जी उसके against में जब atrocities हो रही होगी, क्योंकि उन्हें ऐसा लगा है, हमारे against में तो हो नहीं रहा है, ठीके मैं तो नोडिक आरियन हूँ, मुझे कुछ नहीं होना है, अब जैसा चल रहा है, चलने दो, तो क्या होगा, कुछ लो scared to act, to differ, to protest, मतलब कुछ लोग बहुत जादा डरे हुए थे कि वो, क्या मतलब अलग अभी जो trend चल रहा है, कि हाँ जी उसको मानना, उसके against में जा सकते, वो, वो protest नहीं कर सकते, तो कुछ डरपोक से भी थे, डरपोक कहना appropriate भी रहेगा, appropriate रहेगा भी, क्यों, क्योंकि ये इन लोगों ने आवाज नहीं उठा ये आपको मैं conclusion statement में बताऊंगा, इस चीज को relate कर वाँगा, इन लोगों ने आवाज नहीं उठा ये चुप चाप अन्याय को सहते गए, तो अन्याय को सहना भी अन्याय करने के बराबर ही होता है, महत्मा गांदी जी का statement, ठीक है, अब क्या होता है, एक pastor थे, ठीक है, pastor मतलब क्या होता है, जो एक तरह से आप Indian context में relate करों तो पुझा रही है, तो ये father जो थे church के, pastor ने मोलर, ठीक है, who wrote against all this, तो जो pastor ने मोलर थे, इनोंने क्या करा है, इन सारी चीजों के against में लिखा भी है, ठीक है, ये चुप रहने वालों मे से नहीं थे, तो उन्होंने क्या लिखा, उनका पोयम जो है, इसको पढ़िएगा काफी अच्छी है, ठीक है, ये pastor ने मोलर है, इनके बारे में समझते हैं हम क्या है, देखो इन्होंने क्या लिखा, first they came for the communist, well I was not a communist, so I said nothing, समझेगा इस पोयम को काफी अच्छा message देके कि कुछ Nordicarians थे, उन्होंने बोला, अपना कुछ नहीं हो रहा है, अपन तो चुपचा बेटर हो, जी उसको पकड़ के ले जा रहे हम तो Nordicarians है, हमारे साथ कुछ होना नहीं है, तो उस तरह से क्या हो गया, first they came for the communist, well I was not a communist, so I said nothing, मैंने कुछ नहीं बोला, then they came for the social democrats, well I was not a social democrat, so I did nothing, मैं social democrat भी नहीं था, तो मैंने कुछ नहीं बोला क्यों, क्योंकि तो social democrat को पकड़ने आए थे, तो communist को भी मारा जब मैं चुप रहा, social democrats को भी पकड़ा मारा तब मैं चुप रहा, मैंने कुछ नहीं बोला, then they came for the trade unionist, ठीके trade unionist मतला मने बोला था ना कि दूसरी इतन मेरे साथ कुछ नहीं होगा, ठीके, and then they came for the juice, but I was not a juice, so I did little, मतलब वो juice के लिए और मैं juice नहीं था, तो मैंने कुछ भी नहीं था, तो मैंने कुछ भी नहीं का, दिख रहा था मुझा, दया आई उस चीज के लिए कि मारे जाएंगे लोग बिचारे, लेकि मैं juice नहीं था, म but I was not a juice, so I did little, clear है, फिर आता है, then when they came for me, अब वो मुझे लेने आगए एक दिन, ठीके, हो सकता है कि अब, मतलब यह एक पोएम के थूप मेसेज देना चाहरे है, then when they came for me, there was no one left who could stand up for me, ठीके, मतलब यह बोलता है कि जब मैं किसी के लिए खड़ा नहीं हुआ, और जब वो मुझे लेने आए, तो जब वो मुझे लेने आए, तो मेरे लिए कोई और खड़ा नहीं हो पाया, क्योंकि कोई बच्चा जी नहीं था, उन्हें सभी को मार दिया, अब जब मुझे लेने आएंगे, तो मेरे लिए कौन खड़ा होगा, क्योंकि मैं भी किसी के लिए खड़ नजी सपोर्टर्स थे नॉन नाजी थे उन्हों ने क्या सफर किया दूसरी चीज़ें वाट जीई हूल अच्छ फोर्ट इन रियोंग जीव किया थिसमें उन्हों ने सारे जीज जिटनी भी प्रॉब्लम्स जिउस चै़िक है जितनी भी प्रॉब्लम्स जीऊस कम्मीरीटी के लोगों ने उस समय फेस कर रहे थे उन प्रॉब्लम्स को एक कह सकते हैं कि एक इमेजिनेटिफ वे में लखने की कोशिश करी जिसके थूर उनना बता है कि जिवस बींग है जिवस कैसा लगेगा आपको उस टाइम पिरेड में मतलब आप नाजी टाइम पिरेड में अगर जर्मनी में रह रहे हो और आप एक जिव हो तो आप क्या सफर कर रहे होंगे, आप कैसा फील कर रहे होंगे, वो सारी चीज़े उन्होंने अपनी बुक में डिस्क्राइब करी, बुक का नाम था 3rd Rich of Dreams, ठीके, रिश्टैक का वो रिश है ये, अब टाइटल उन्होंने ऐसा दिया बुक को तो ये चार्लेट बिराट है, ठीके, और ये उनकी बुक का कवर पेज है थी, 3rd Rich of Dreams, चार्लेट बिराट तो अब इन्होंने क्या बताया, उस बुक में बेसिकली कंटेंट ये था कि क्या प्रॉब्लम सेस कर रहे थे, उसके सांसाथ में उन्होंने ये भी बताया Jews themselves began believing in the Nazi stereotype about them, अब देखो क्या है, एक चीज है simple सी, मैं आपको अगर stereotype कर देता हूँ, मैं बोल देता हूँ, ये जो student है, ये student क्या है, ये बहुत ही lazy है, ये पढ़ने में अच्छा नहीं है, ये क्या कुछ नहीं कर पाएगा जीवन में, इस तरह से मैं बोल रहा हूँ, आप आप भी उसी तरह से सोचने लगोंगे, ठीक, अगर एक कहानी आप लोगों ने सुनिये, क्या होता है, कि एक बार एक शेर का जो बच्चा रहता, वो एक भेड के ग्रूप में चले आता है, ठीक है, अब ये अलग है एक और, जो कल बताई थी पिछले वीडियो में बताई इससे अलग है, ठीक, क्या एक जो शेर का बच्चा रहता है, वो भेड के ग्रूप में चले जाता है, अब भेड के साथ में रहेगा, भेड के बीच में रहेगा, सारी भेडे उसे भेड बोलने लगें, तो शेर का बच्चा क्या कंसिडर करने लगेगा, अपने आपको यहां पर शेर भीड को नहीं लाना है कि शेर कौन था भीड कौन था जूस थे या नाजी थे मैं आपको परस्पेक्टिव दे रहा हूँ तो वैसे यहां पर हुआ क्या हुआ कि जो चार्लेट बेरट अपनी बुक में लिखती है कि जिस तरह से उनके अगेंस्ट में स्टीरियो टाइप्स बनाये जा रहे थे जैसा माहूल बनाया जा रहा था जैसा एट्मॉस्फियर क्रेट किया जा रहा था तो उसके चलते जियूस देंसल्फ बिगें बिल में या फिर जियूस के लिए जो इमेजस प्रिंट की जा रही थी जैसे हुग नोस लंबी-लंबी नाके होती है उनकी ब्लैक हेर ब्लैक आइस तो यह उनका मतलब एक कॉमन आउटलेट बना दिया यह यह दिस्क्रिप्शन देदिया फिजिकल अपीरियंस का कि जियूस ऐसे देखते थे चलते तो सोचते थे कि यार हम सच में क्या जैसा नाजी बोलते हैं वैसे हैं क्या हम सच में एक तरह से कह सकते हैं कि वर्मिंस की तरह हैं रैट्स की तरह हैं ठीक हम क्या इतने गंदे हैं तो ऐसा अपने आपकी इमेज बना ली थी लोगोंने तो जियूस क्या मेंटली बहुत जादा टॉर्चर सहर रहे थे नाजी पिरिड में अब यह लाइन देखो समप करती सारी चीजों को बहुत अच्छी लाइन है यह क्या जियूज डाइड मैनी डेट्स इवन बिफोर दे रीच दी गैस चैमबर्स तो अल्टिमेटली गैस चैमबर्स में ले जा में ले जाकर मारना तो सिर्फ एक तरह का क्या था सेरेमेनिकल स्टेप होता था जिसमें हाँ अल्टिमेटली आप उसको क्या कर रहे हो शडीर को मार रहे हो बाकि आत्मा से बिचारे पहले ही मर चुके थे आया समझ में लंबा ससंग होगे है क्या है तो आपको यह समझ में आप मैंने तीनों गुर्फ बताए कि और डिनरी सिटीजन जो थे तो वह किस तरह से अपनी आइडेंटीटी को प्रिज्यूम कर रहे थे और रियक्टेट डियूरिंगी प्रियोड ऑफ नाजीजम इन जर्मनी ठीक है तो नाजी पिरेड के टाइम पिरेड में उन्होंने क् किया क्या सोचा क्या परस्पेक्टिव रहा होगा तीनों गुरुप बताए मैंने आपको अब जो क्राइम अगेंस हुमेंटी है तो इसको हम नेक्स्ट टॉपिक से रिलेट करेंगे कैसे जो नॉलेज अबाउस्ट वाला टॉपिक है हमारा ठीक है तो हलो कास्ट क्या होता ह कैसे हम उसके बारे में पता चलता है सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियो में डिसकस करेंगे इस चैप्टर की नोट्स आप हमारी ओफिशल वेबसाइट मैगनेटमेंस.com पर जाकर बहुत आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं मैगनेटमेंस.com पर क्लास 4 से क्लास 12 तक सभी सब्जेक्ट्स सभी चैप्टर्स और सभी चैप्टर्स के सब टॉपिक्स एक अरेंज फॉर्मेट में अविलेबल हैं जिनने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों डाउनलोड कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू थैंक यू बेल मच इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे knowledge about the holocaust अब देखिए यह हमारे chapter का last topic है theory part पर ठीक है इसके बाद में हम एक और वीडियो बनाएंगे जिसमें कुछ हम एक अलग वीडियो में पढ़ लेंगे लेकिन उसके पहला आपको ध्यान देना है कि इसी के साथ में हमारा जो theory part है इस वीडियो के साथ में वह complete हो जाएगा clear start करते हैं अब सबसे पहली चीज क्या है सबसे पहली चीजी है कि हमने अभी तक जितने भी वीडियो में डिसकस किया इस chapter को तो हमने क्या पढ़ा crime पढ़ा atrocities पढ़ी juice किस तरह से सफर कर रहे थे जर्मनी में हिटलर ने कैसे पावर में यह सारा सब कुछ पूरी कहानी पढ़ी हमने अभी हमें आज हम यह कहानी अगर सुन पा रहे हैं पढ़ पा रहे हैं तो कैसे ठीक है तो दिखती बात है आप बोलोगे सर हिस्ट्री है हिस्ट्री तो हम आसे 1000 साल पुर सारी चीजों का रिकॉर्ड है और रिकॉर्ड ही होलोकॉस्ट होलोकॉस्ट कुछ यह बेसिकली जिस लेवल पे अत्याचार हुए थे उसके साथ में उन अत्याचारों का एक रिकॉर्ड है मतलब जितनी भी परिशानिया जो भी सफरिंग थी उन सारी चीजों को क्या करके र हार मतलब लाज स्केल पर जब लोगों को मारा जाता है तो वो होता है जिनो साइड तो record ऑफ दी जीनो साइड ऑफ जी उस दूरिंग सेकंड वल्ड वार तो सेकंड वल्ड वार के टाइम परीड में जो जिनोसाइड हुआ था उस जिनोसाइड का रिकॉर्ड जो है वो हमें होलोकॉस्ट से पता चलता है होलोकॉस्ट के दुरों में पता लगता है कि कितना अत्याचार हुआ था अब देखिए क्या है तो most of the information about nazi practices इस चीज़ को ध्यान रखना आप कि आप क्या लिखा है information about nazi practices came out after the world war अब आपके मन में भी इसी तरह से सवाल आया होगा कि second world war के बाद में क्यों पता चली कहानी क्योंकि second world war जब चल रहा था या फिर कह सकते हैं second world war के पहले का जो time period था वहां पर भी अत्याचार हो रहे थे atrocities conduct की जा रही थी उसके उपर लेकिन तब सब कुछ control में था किसके control में नाजी पार्टी के हिटलर के तो वह कुछ भी information को बाहर नहीं जाने देते थे ठीक है लेकिन आज तो क्या है आज इंटरनेट है आपके पास में ठीक है आज आपके पास में connectivity इतनी जादा है कि कुछ भी होता है कैसे भी आप लोगों तक पहुच सकते हो लेकिन पहले इतनी connectivity नहीं थी तो information पहले क्या थी जो भी हो रहा है जो भी सब कुछ जितनी भी atrocities होती थी सब कुछ कहां तक restricted था सब कुछ restricted था सिर्फ और सिर्फ जिउस तक जर्मनी तक ठीक है और इटलर ने चाहा कर भी मतलब उन चीदों को बाहर नहीं जाने दिया जिउस wanted the world to remember the atrocities and suffering they had endured during the Nazi killing operations ठीक है और जब इस तरह से क्या है कि सारी information हमें अधिकतर World War 2 के बाद में मिली लेकिन जो जिउस community उस समय पर इन सारी चीदों को सफर कर रही थी तो community चाहती थी कि सारी information जो जितना भी उन्होंने जो भी मतलब कह सकते थे को यह statement लिखा ना suffering they had endured मतलब जितनी भी sufferings को उन्होंने suffer किया था वो चाहते थे कि सारी suffering क्या हो world तक पहुचे लोगों को जाने इस बारे में क्यूं सोचते होंगे अब आप भी ऐसी सोच रहोंगे कि ऐसा क्यूं चाहते थे कि सारी suffering जो है वो लोगों को पता चले ताकि जियू से बताना चाहते है ठीक हमने जो suffer किया वो किया लेकिन war के बाद में क्या हो कम से कम लोगों को पता तो रही कि हमने कितने अत्याचारों को सहन किया है ठीक है क्या क्या गलत हमने सहन किया है और इस तरह से मतलब वो mankind को बताना चाहते थे कि हमने जो suffer किया तो लोगों के अंदर क्या था एक तरह से मतलब इन सारी चीजों से हम क्या समझ सकते हैं मतलब की जो अत्याचार हो रहे हैं उन सारी चीजों को प्रिजर्व करकर रखना डॉक्यमेंट के फॉर्म में चीजों के लोग चाहते थे कि वो लोगों को बता है कि उनके साथ में क्या गलत हुआ अब जब वो चाहते थे कि वो लोगों को बताएं तो उन्हों ने क्या किया कि पूरी तरह से पूरे प्रयास किया ठीक है कि इन डॉमीटेबल स्पिरिट मतलब क्या कि एक ऐसी स्पिरिट देखने को मिल रहा था उनके अंदर कि आप परिशान कर लो मार लो पीट लो लेकिन एकुछा cycles के छिए तो आश्या में कि लोगों को मारी परिशान के बारे में पता चलेगा और जब जो जब ऐसा लग रहा था कि हाँ लड़ाई खतम होने वाली और नाजी लीडर्स जो है वो हर जाएंगे ठीक है तो नाजी लीडर्स ट्राइट टू डिस्ट्रॉइ दी एविडेंसेस मतलब जितने भी एविडेंसेस थे जो भी गवा था उसे क्या करा नाजी लीडर्स ने आपस में पेट्रोल बटवा दिया अपने फंक्शनरी इसको मतलब जो भी उनके सपोर्टर्स तुम से बोल दिया कि पेट्रोल ले जाओ सब तो उन्हें समझ में आ जाएगा कि कितना जादा गलत हुआ था तो वहां पर बहुत सारे रिकॉर्ड को तो जला दिया गया तो इस तरह से आप समझ सकते हो कि अपना कचरा फैला आया तो उस कचरे को समेटने की कोशिश भी करी नाजी लीडर्स ने लेकिन वह पूरी तरह सक्सेस्फुल नहीं हो पाए बहुत सारे रिकॉर्ड बहुत सारा होलोकॉस्ट हमारे पास बचा हुआ रह गया जिसके थूरू हमें पता लगता है कि कितनी ज्यादा सफ्रिंग्स को फेस किया उस समय पे ज्यूस कमिनिटी ने जैसे कुछ एविदेंसर से यहां पर देखने को मिलता कुछ फोटोग्राफ के थूरू आपको एक मैसेज क्लियर हो जाएगा कि डेन्मार्क सीक्रेटली रेस्क्रेटली रेस्क्रेट देर ज्यूस फॉम जर्मनी इस वन आफ दी बोट्स उस फोर परपस मतलब यह जैसे बोट को प्रिजर्व करके रगा कि इस बोट के थू क्या किया गा है डेन्मार्क ने सीक्रेटली कुछ जियूस को वहां से मतलब देन्मार्क को यूमेंटी इन इन ग्राउंड पे कि जीूस के सांथ अन्या हो रहा त siaka हम आज बहिou भी आफ देख साह्थ इस तरह की मिलक हैं तो यह क्या है इन इनवेटेंट्स ओफ दी वॉर्सां अफियर गिटो का भीडेस रख ऐसे तक्वी मॵन देन्प्राफ़ शॉत उन्ट इन लैएंसरम के यह जब हाट में जब information पहुच जाए as destruction seemed eminent this containers were buried in the cellars of building in 1943 this can were discovered in 1950s तो मतलब अब जैसे पता लगा Nazi leaders को और Jews को भी कि कुछ नहीं हो सकता तो उस तरह से क्या किया गया कैंस वगेरा को भी दबा दिया गया ताकि information leak ना हो आया समझें तो इस तरह से क्या किया जा रहा था लोगों ने उसने पूरी कोशिश करी किस चीज की records को maintain करके रखने की बचाय रखने की और नाजीज ने पूरी कोशिश करी उन्हें खतम करने की फिर भी उस बीच में इस ट्रशल में हमें जो मिल गया जो बच गया उसके थूरू पता लगता कि कितना क्राइम हुआ होगा कितनी atrocities हुई होगी फिर उसके राद में आपने ये जरूर सुना होगा पढ़ा होगा कहीं न कहीं दी डायरी ओफ यंग गर्ल ठीक है एन फ्रेंक की जो डायरी है तो इसमें आपने इंग्लिश लिटरेचर में अधिकतर इंग्लिश जब आप पढ़ते हैं तो इंग्लिश सब्जेक्ट में आपने छोटी क्लासेस में कहीं पढ़ा होगा कि एन फ्रेंक ने उस टाइम पे मतलब एक सफरर थी पंदरा साल की लड़की जिन्होंने अपनी डायरी में सारा बलती है वो डायरी में से फिर क्या बुक लिखी जाती है तो इस तरह से उनकी सफरिंग के बारे में बताए गया ठीक है बाद में फिर इस पर प्ले भी बनता है एक तो उस तरह से कहानी वाल होती है तो इन सारी चीजों के तुर मैं आपको क्या बताया कि कैसे रिकॉर्ट वगेरा को यूज किया गया था किस तरह से जो नौलेश था होलोकॉस्ट का वो लोगों तक पहुचा आया गया ठीक है जहां पर जीज ने ज्यादा इक्षा जाहिर की कि नहीं पता चलना चाहिर हो क्या रहा है अब अगर हम लास्ट में स्टेटमेंट को समझें कि क्या है इ हम लोकॉस जो मङ जानने को मिलता यह चो सफरींग सथिस्पनें थे ओन यावा आइपको बलिदान देधा अपना एं संब्रेटित अ यही सारी जानकारी आज हमें पता है तो उन लोगों के लिए एक एंबरेश्इंग सिच्वेशन क्रीट कर सकते हैं जिन लोगोंने कोलाइबरेट्ट किया था जिन लोगों ने अन्याय किया था मतलब जैसे दिखती बात है ना किसी ने चौरी की दो आप क्या करोगे उसका वो इंसिडेंस उसे बार-बार याद बिलाओगे ताकि उससे समझ में आए कि उसने गलत किया है एंबरेस हो वो ठीक है तो उस तरह से यहां पर होता है कि होलोकॉस्ट के थू हमें जो हमारे पास जो रिकॉर्ड्स हैं उन रिकॉर्ड्स हम बताते हैं क कि आपने गलत किया ठीक है तो यह आपको ध्यान रखना है क्या एंबरेसिंग रिमाइंडर टू दोजू को लाइबरेटेट और यह तीसरे स्टेट्मेंट समझ यह यह क्या बोलता है एंडे वार्निंग टू दोजू वाज इन साइलेंस और जिन लोगों ने चुप चाप क और चाप किया सारा सब कुछ अन्याएं होने दिया उन लोगों के लिए तरह से वार्निंग है वार्निंग कैसे हैं कि यह रिमाइंडर्स जो होलो कॉस्ट के रिमाइंडर्स हैं जो बताते हैं कि जिस प्रकार से एक्रोसिटी परफॉर्म की गई थी जर्मनी में और जो पर पर हमने chapter complete कर लिया है तो यह हमारे लिए एक success है अब इसी के साथ में क्या होगा कि last video जब लास्ट वीडियो बनाएंगे उस वीडियो में कुछ question answers discuss कर लेंगे question answers discuss कर लेंगे देखेंगे कि क्या probable question से जो पूछे जा सकते हैं chapter से chapter कौन सा है हमारा class 9 history का chapter Nazism and the rise of Hitler जो यहां पे क्या होता है complete होता है अब next video में हम कोई सा नया chapter start करेंगे इस chapter के notes आप हमारी official website magnetbrains.com पर जाकर बहुत आसानी से download कर सकते हैं magnetbrains.com पर class 4th से class 12 तक सभी subjects सभी chapters और सभी chapters के subtopics एक arranged format में available हैं जिने आप बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं समझ सकते हों download कर सकते हैं feel free to visit our official website magnetbrains.com मिलते हैं next video में thank you thank you very much hello everybody this is दिग्रास सिंग राजपूद welcome to magnetbrains इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में हम पढ़ेंगे frequently asked questions कुछ question answers को discuss करने वाले हैं किस chapters है तो यह जो question answers है यह है Nazism and the rise of Hitler इस chapter का theory part जो है वो पिछले वीडियो तक हम लोग complete कर जुके हैं पिछले वीडियो तक मैंने आपको सारे topics, sub topics, सारी चीज़ें एक arranged format में explain कर दी है अभी अब मेरा काम यहाँ पे complete होता है आपका काम यहाँ से start होता है कैसे तो मैं आपको कुछ questions देने वाला हूँ आपको answer देना है answer कैसे दोगे, तो आप revise करना, recall करना, ठीक है आप recall करोगे खुद satisfied हो तो मैं भी satisfied हूँ आपसे आपको बनना चाहिए, क्यों क्यों कि हमने पुराने सारे वीडियो में क्या किया इस chapter को तो discuss कर लिया है, लेकिन इस chapter से अब हम देखते हैं कि हमने जो पढ़ा है इसा वाला, ऐसा question तो आया है नहीं है, तो question ऐसे कैसे नहीं आएंगे, question क्या आएंगे, topic यह रहेगा, उस पर से twist होके, turn होके question पूछे जा सकते हैं, ठीक है, तो topics से आपको दिये हुए हैं, इन topics से related questions पूछे जाएंगे, तो जो भी topics हमने पढ़े हैं, आपको हर topics पर बता आते चलूँगा, कि क्या question पूछा जा सकता है, clear हैं यहां तक चीजें, start करते हैं, देखो, who was helmet, सबसे पहला question, मतलब जैसे chapter start किया था, हमने helmet से ही start किया था, helmet की कहानी से, तो who was helmet, explain the reason for his fear, तो what we have discussed in this question, या फिर this specific part of the chapter, तो वह आपको लिखना है सारा, answer मैं नहीं था, उसका क्या डर था, चलो बता देता हूं, उसका डर था ना, जैसे उसके parents को ऐसा लग रहा था, कि जो उनोंने Jews और दूसरी communities के साथ में किया है, अब शायद सेम उनी के साथ repeat हो सकता है, तो यह उनका डर था, ठीक है, तो वो जो हमने discuss किया था, वही सारी चीजे, फिर विमर रिपब्लिक को जर्मनी के ही लोगों ने appreciate नहीं किया, welcome नहीं किया, कारण क्या था, कारण वोई सारी चीजें, कि लोग सोचते थे कि जर्मनी के साथ जो भी disgrace हुआ है, जर्मनी के citizens यह सोचते थे, उसके लिए responsible कान होगा, उसके लिए responsible यह विमर रिपब्लिक है, थि इसी चीज़ को और extend करें तो आगे जो हमने topics पढ़े थे कि there were some inherent defects in VMA Republic तो वो inherent defects क्या थे उस पर भी हाँ पर question बन सकता है कि why people didn't receive VMA Republic very well and what were the inherent defects in it? क्या inherent defects थे? तो inherent defects आपको अगर ध्यान हो हमने आगे पढ़ें चैप्टर में क्या article 48 और proportional representation यह सारी चीज़ है VMA Republic को क्या बनाती थी? बहुत fragile बनाती थी, बहुत कमजोर बनाती थी, weak बनाती थी तो वही सारी चीज़ है VMA Republic और उसके अंदर जितनी भी परेशानी थी, उसके अंदर जो भी खराबी थी उस पे अगर question आता है, बनना चाहिए ठीक है? यह हो गया, अब हम देखते का है treaty of ourselves, बहुत important question है, direct question आता है, what were the provisions in treaty of ourselves तो उस तरह से direct question आता है, आपको direct question बनना चाहिए यहाँ पर ठीक है? तो यह treaty of ourselves हो गया हमारा फिर आते हैं, who were November criminals? यह भी एक important question है, काफी important question है और आपको ध्यान हो, तो जो विमर Republic के लोगों को ही क्या कहा जाता है, mockingly they were known as November criminals endeavor the easy targets, ठीकि लोग इनके उपर हमला कर दिया करते थे, क्यों? क्योंकि लोग इन्हे responsible मानते थे, किस चीज का? इन्हे responsible मानते थे, कि जो भी disgrace हुई है जर्मनी के साथ में, वो November criminals ने लाए हैं, क्यों ना तो यह treaty sign करते हैं, ना परिशानिया होती, तो वो November criminals पे 1 marks, 3 marks में question इसके बाद में economical impact क्या रहा तो उस sense में आ सकता है, psychological impact क्या रहा था कि लोग बदले की भावना में जूज रहे थे, तो trench life was glorified, ध्याने सारी चीजें discuss की थी हमने, तो वो सारे points की impact क्या रहें war के जर्मनी के उपर, अब इसको open sense में अगर question आएगा तो ऐसे what were the economic impact of war on Germany, तो लेको topic तक specific मत रखना, यहां पर आप वो लिगदो सारा की लोग trench life को glorify करते थे, लोग बदले की भावना में जुलज रहे थे, वो सारी चीजें, economic impact भी थे, economic impact यह थे कि economically बहुत कमजोर हो चुकी थी, war के बाद में repressions pay करना पड़ता था, ठीक है, जो war guilt clause हमने treaty of ourselves में Political क्या है कि वीमर रिपबली को लोग support नहीं करते थे, Spartacist League वगरा जैसे alternative institutions, alternative polls, alternative political options खड़े हो रहे थे, जिसके चलते क्या है, conflicts देखने को मिलते थे, तो वो सारी चीजें, what were the impact of war on Germany, ठीक है, तो impact सारे लिखना आपको, economic, political, psychological सब लिख दो, clear है, अब देखो आगे क्या है, Political Radicalism after war, तो यह important है कि Political Radicalism कैसे बढ़ता चले गया, कि sense of insecurity हो गया, develop, लोग वीमर रिपबली को क्या करते थे, oppose करते थे, और उस opposition के चलते अलग-अलग organizations बन रही थी, Spartacist League which was based on Soviet style of governance, तो Soviet style of governance पे based एक Spartacist League बने गई गी, ठीक है, फिर वो यहाँ पे लिखो गया, आप उसक से कैसे चीज़ें बदलती चले गी, तो वो Political Radicalism वाला जो एक section है, उसे पूरा यहाँ पे लिखना, हमने specific वीडियो में discuss किया इस चीज़ को, फिर इसी के साथ जोड़ा होगा topic कौन सा आता है, reasons for economic crisis, what were the reasons for economic crisis, तो अब इस reason में सारी चीज़े लिखो आप, क्या, कि repression pay करना करता, pay करना पड़ता था, सारे gold reserves खाली हो गए, currency की value गिरते चले गई, currency की value गिरते चले गई, उल्टा क्या, Rheinland को भी capture कर लिया, यह सारी चीज़े हो रही थी, ठीक है, तो reasons for economic crisis, वो हो गया, फिर यहाँ पे एक point वो भी आ सकता है, कि how, what helped Germany to overcome its economic crisis, तो जब US enter करती है, और recovery start होती ही, जर्मनी की, अभी क्या हो रहा है, एक तरीके सम चप्टर भी पूरा revise करते ही चल रहे है, आपको questions भी देते जा रहा हो में, और आपको चप्टर का भी revision हो जा रहा है, तो आपको तो बड़ी मज़े आ रही है, लेकिन आपको answer recall करना है, जैसी question देखते हो, मैं प और economic crisis हो गया हमारा, फिर आते हैं, and how did the crisis got converted into great economic depression, अब वो depression में कैसे turn हो गया, crisis economic crisis depression में कैसे turn हो है, connect करो इस चीज़ को, कि US entry करता है, मदद करता है, डेवस्ट प्लान इंटिड्यूस करता है, लेकिन वो खुशी लंबे समय तक नहीं जल पाती है, क्यों, क्योंकि US की economic condition बि कर दिये, Germany की economy जो अभी धीरे-धीरे build-up होना start हो थी वापिस से collapse हो जाती है, अब what was the situation during it, तो situation वही सारी लिखना है कि unemployment बढ़ गया बहुत जादा, ठीक है, currency की value कम हो रही है, लोग परेशान है, robbery और यह सारी चीज़े बढ़ गई है, लोग मतलब किसी भी तरह के काम को क करने के लिए तयार है, और उस बीच में politically क्या है कि बहुत अनिस्टिबिटी आ गई, लोग वीमर रिपब्लिक को सपोर्ट नहीं कर रहे है, तो जो inherent defect वाली बात की थी, हमने वीमर रिपब्लिक की वह यहीं पर discuss की थी, इसी पार्ट में, ठीक है, तो पूरी चीज़े, करने क्या है कि, collapse of Wall Street exchange of US, ठीक है, यह हो गया, अब brief account of Hitler's struggle to power, देखो अब यहां से नहीं picture चालू होती है, इस question के बाद से, कि Hitler rise to power, Hitler's rise to power को अगर समझा जाए, या फिर वहाला जो section हमने पढ़ा है कि, जिसमें Hitler क्या करते हैं, धीरे-धीरे, एक-एक करके क्या करते हैं, ए तो वह यहां पर आप लिख सकते हैं, ठीक है, इस तरह से question में, या फिर explain the rise of Hitler, ठीक है, as a dictator of Germany, फिर क्या आता है, what was his strategy to gain support of Germans, ठीक है, Germans का support gain किया, तभी तो वो 32% के साथ में single largest party बनते हैं, रिस्टेग में, रिस्टेग क्या थी, रिस्टेग क्या थी, यह आपका homework हो गया, homework हो गया, comment section के लिए, आप comment section में मुझे बताएंगे, कि what do you understand by restack, ठीक है, यह हो गया, अब देखो जहाँ पर क्या है, brief account of Hitler's struggle to power, इसमें हम क्या लिखेंगे, कि Hitler की किस तरह से journey रही है, कैसे power में आए, अब यहाँ पर क्या है, what was his strategy to gain support of Germans, ठीक है, तो उनकी strategy क्या थी, Hitler की strategy simple सी थी, कि उन्होंने क्या करा, अपने, he devised a new style of politics, जिसमें उन्होंने क्या massive release, ठीक है, round of applause, उसके बाद में release होती थी, red banners, और यह सारी चीज़ें, ऐसे depict किया कि he is a messiah, ठीक है, ऐसे अपने आपको depict किया कि, वो क्या है, एक messiah बन क्या है, एक severe बन क्या है, जो क्या करें देश को, जर्मनी को संकट से निकाल लेंगे, तो वो image construction वाला काम था, ठीक है, तो वो यहाँ पे लिखना है कि कैसे उन्होंने support gain किया Germans का, clear है, आगे लेखते है, explain the whole episode, how the democracy was distracted in Germany, अब वो जो destruction of democracy वाला topic है आपका, जो हमने discuss किया है, वो पूरा topic यहां से आ जाएगा, कि कि इस तरह से चांसलर्शिप मिलती है, एक और question देता हूं, चांसलर्शिप किसने offer करी थी book में, डूंड एगा जरा, ठीक है, who was the president at that time, who offered चांसलर्शिप to Hitler, ठीक है, name that president in comment section, comment section में नाम बताईएगा उनका, अब देखो, तो whole episode of democracy तो वही चांसलर्शिप मिलती है, चांसलर् अनिमीज रहते हैं, उन्हें हटाना चालू करते हैं, communist को हटाते हैं, ठीक है, फिर power अपने control में ले लेते हैं, फिर enabling act पास किया जाता है, enabling act पास करने के बाद में फिर वो क्या करते हैं, rule by decrease start कर देते हैं, ध्यान आ रही हैं सारी चीज़ें, फिर वो क्या करते हैं, एक तर तो वो, what were the strategies adopted by him to control the opposition, तो secret police, gastropor, ये सारी चीज़ें ठीक हैं, तो वो आपको ध्यान रखना है यहां पे, और questions देखते हैं, और क्या क्या questions हैं, तो reconstruction पर question आएगा, Hitler के पास power आ गई है, उन्होंने destruct किसको कर दिया है, democracy को, लेकिन challenge क्या था उनके सामने, कि उन्हें अपन एकनॉमिक को reconstruct करना है, तो अब वो economic reconstruction कैसे करेंगे, political reconstruction कैसे करेंगे, तो को in general question आ जाएगा, what were the steps taken by Hitler for the reconstruction of Germany as a whole, मतलब politically भी, economically भी, कैसे उन्होंने अपनी country को reconstruct किया, तो उसमें आपको पूरी कहानी लिखना है, हजल मर्सेच से चालू करना है, और Poland पे हमला हुआ तब तक, ठीके, हजल मर्सेच, ठीके, उन्होंने फिर क्या करा, full production, full employment के प्रोग्राम चालू करें, उसके बाद में उन्होंने अपनी territories को expand करना चालू करा, foreign policy कैसी थी, तो देखो मैं बता रहो, economic reconstruction में आप हजल मर्सेच और वो आला सारा point, political reconstruction में, he pulled Germany out of League of Nation, ठीके, League of Nation से बाहर नि construction plan था, अब क्या होता है, इसी topic से जुड़ा हो, हमारा एक अगला question ने बन सकता है, कि what were the reasons for the outbreak of second world war, तो आपको लिखना कि as the Germany invaded Poland, Poland में जिसी invasion होता है, तो Poland के invasion के बाद से क्या होता है, चीज़े बदल जाती है, कैसे बदलती पॉलें के invasion के बाद से, कि अब जो axis powers और allies powers थी तो उनके बीच में आपस में लड़ाय चालू हो जाती है, allies power मदद के लिए उतराती, Poland की इधर से बदलाल लेना चालू करते है, जर्मनी, तो डिशुम डिशुम और पूरी सारी countries एक साथ लेंडने लगती है, तो वो यहाँ पर होता है, reasons for the outbreak of second world war, तो invasion of Germany in Poland, ठीक है, या Hitler's invasion in Poland, फिर वहाँ से आप step by step लिख सकते हैं, तो हमने क्या देखा, कहानी के part पर पूरे questions क्या क्या बन सकते थे, एक एक topic को मैंने revise करवा दिया, snap फटावर जल्दी से, और उसी के साथ में questions भी बता दिये, अब दूसरा dimension देखे हैं, अगर हम और क्या क्या questions आ सकते हैं, त आइडिकल लिखा है, यहाँ पर इसे racial कर लीजिगा, ठीक, तो racial supremacy, racial supremacy मतलब क्या है, कि explain the idea of racial supremacy of Nazi, तो जो उनका racial idea था, ठीक है, मतलब racial हम देखा जाए, तो एक stereotype बना कर रहा था ना, कि Nordic German Aryans जो हो सबसे उपर रहेंगे, racial hierarchy बना दिये, सबसे नीचे जिउज रहेंगे, उस हिसाब से, तो racial hierarchy का पूरा idea आपको explain करना है, यहाँ पर racial supremacy का, फिर उसके बाद में, this idea of racial hierarchy, फिर this idea of racial supremacy was borrowed from the natural scientists, such as Charles Darwin and Herbert Spencer, Herbert Spencer और Charles Darwin की theory से बौरो किया था ना, तो यहाँ पर वही चीज लिखना है, कि Charles Darwin और Herbert Spencer की जो theory थी, वो क्या थी, वो theory किस बारे में थी, क्या बोलती थी थी, वो theory, clear है, तो यहाँ पर आप लिखना चालू करेंगे उसके बारे में, कि Charles Darwin की theory कौन सी थी, survival of the fittest और यह ध्यान आया कुछ-कुछ, तो वो सारी theories के बारे में specific question पूछा जा सकता है, कि what was the theory given by Charles Darwin, what was the theory given by Herbert Spencer, and how did the theories given by these natural scientists were adopted by Nazi party, ठीके, to establish a racial state, clear है, तो वो सारी जो सारे topic है, उस पर से देखो, क्या-क्या question बन सकते है, मैं आपको बता रहा हूँ, शब्द कैसा भी आएगा अब, किसी भी sense में, मतलब question पूछने का तरीका अलग-अलग हो सकता है, क्या आपने पानी पी लिया, ठीक है, पानी पिया था, क्या आपने, बात तो पानी की की जारी न, तो उस sense में क्या है कि content आपको पता है, तो शब्द कैसा भी गुमा दो आप, हम लिख लेंगे answer, clear है, चलो, be confident about that, तो इस तरह से racial supremacy वाली बात, फिर आते हैं, Hitler's idea of geopolitical concept, लेबन सरम, explain करो इस चीज़ को, तो Hitler का idea क्या था, geopolitical concept को लेके, लेबन सरम वाला idea जो था, तो Hitler का idea geopolitical concept को लेके, जो था, मतलब यह उसी चीज़ को लेबन सरम कहा गया था, जिसमें क्या बोलते थे कि अगर आपको अपनी territory को बढ़ाते जाओगे, तो उसका आपको फाइदा मिलेगा, आपके पास जादा जगा होगी, जादा resources होगी, ठीक है, अपने लोगों को बस specific एक एक वीडियो बनाए हैं हमने, I hope आपने सारे वीडियो देखें और answer आप recall कर रहे हैं, खुश हो रहे हैं, वहापे मुस्कुराना नहीं है बस, बैटे बैटे, आपको answer recall करना है, what were the steps taken by Nazi party to establish racial state, क्या steps लिए गये थे, वो सारे steps लिखना है, फिर discrimination in Nazi schools, तो किस प्रकार क discrimination किया जाता था Nazi school में, तो आपको ध्यान होगा, teachers को निकाल दिया जाता था, Jews बच्चे जो थे तो उन्हें क्या कर दिया जाता था, उन्हें aside किया जाता था, उनके सांट discrimination होता था, ये सारे चीज़ें, फिर हम देखते हैं कि और क्या discrimination होता था, फिर किस तरह से schools में propaganda को फ होती है, और they are required to praise Hitler and hate Jews, तो इस तरह कि ideology जो impose की जाती थी, तो इस तरह से discrimination होना था, नाजी स्कूल में, फिर वो आर्मी में service देना, तो वो जो पूरा stage हमने discuss किया एक अलग वीडियो में, वो वाली चीज़ें पूरा, तो इस पर question आ सकता, youth और Germany, नाजी जर्मनी में youth का क्या relation था उस पर, फिर यहाँ पर women वाला जो section है, उस पर important question आएगा, women या फिर what, explain the Nazi cult of motherhood, अगर heading पर सही question मना दे आपको तो, तो उसमें भी वोई लिखना आपको Nazi cult of motherhood में, क्या Hitler considered women as the most important citizen of his empire, ठीक है, his country, तो women को important क्य मानते थे, क्योंकि women के उपर यह responsibility डाल गई, कि they should be good mothers, उन्हें pure Nordic Aryan German race के बच्चों को bear करना है, ठीक है, फिर उसके बाद में वो सारा provision लिखो कि किस प्रकार से women के साथ discrimination होता था, if they, if they went against the ideology of Nazi, ठीक है, Nazi party के ideology के against, अगर जाती थी महला है, तो what were the problems which they used to face, तो पूरी ची अगरा जो उस पर कालिक लगा दी जाती थी, they were paraded through the town, यह सारी चीजें, फिर उसके बाद में यह भी कैसे incentives दिये जाते थे, what incentives were being provided to women to bear more and more Nordic German Aryans, ठीक है, तो क्या incentives दिये जाते थे, medal, जो batches दिये जाते थे, अलग-अलग, copper, silver, gold के, तो यह question बन के आ सकता है, यहाँ पर, what was the Nazi art of propaganda, यह भी important question है, बहुत जादा, Nazi art of propaganda में क्या, जैसे हमने देखा कि no doubt, जो भी हुआ, बहुत गलत हुआ, जी उसके साथ हुआ, ठीक है, दो juicy communities के साथ हुआ, जितना भी हुआ, सब अत्याचार था, लेकिन किस तरह से Nazi party ने उस चीज़ को propagate किया, what were the chilling terms used by them, ध्याने, युथेनेशिया, special treatment, final solution, media के थू, movie के थू, उन्होंने क्या क्या, जी उसको stereotype क्या, तो जो भी propaganda उन्होंने इस्तेमाल किया था, उस पर question आ सकता है, what was the Nazi art of propaganda, direct question, clear है, तो आपको उसमें सारी content लिखना है, फिर आता है Holocaust के बारे में, Holocaust के उपर भी एक सवाल आएगा आप, Holocaust, 1 marks में, 3 marks में, what do I understand by Holocaust, फिर इसी चीज़ को extend करते है, question क्या, पुछे जाएगा, कि what are the evidences which shows that Nazis committed crime against humanity, explain them, तो evidences क्या है, evidences में हमने देखा कि जो भी sufferers थे, ठीक है, all those who suffered during Nazi period, ठीक है, they kept records, diaries के form में, letters के form में, archives में रखी साही चीज़ें, समाल के रखी, क्यों, they just wanted to explain to the coming generation, यह बताना चाते थे, वो explain करना चाते थे, कि what they have suffered in Nazi period, तो इस sense में क्या है, कि हमें वहाँ से evidences मिलते हैं, holocaust से evidences मिलते हैं, कि क्या-क्या सफर किया था, Jews community ने, और भी दूसरी communities ने, यह सारे questions, एक basic set of questions है, जो आप से, पूछे जा सकते हैं, ठीक है, तो I have discussed them all, अभी क्य community tribunal के उपर सीधे question मनेगा, why it was appointed, starting में ध्यान करो, तो जिसने क्या किया था, नाजी war criminals को सजा सुनाई थी न, वो international war tribunal, genocidal war क्या होता है, जब किसी एक group के लोगों को large scale पे मारा जाता है, genocidal war होता है, फिर wall street exchange crash, इसके बार में specific question आ सकता है, what do you know about wall street exchange crash, या फिर what do you know about wall street exchange तो उस पर question आ सकता है, article 48 of Vimmer Constitution, तो article 48 क्या था, ध्यान करो, कि rule by decree वाला president ध्याने, तो article 48 जो inherent defect में भी हमने discuss किया, उस पर article 48 पर question आ सकता है, concentration camps पर question पूछा जा सकता है, what do you understand by enabling act, enabling act किसने पास किया था, Hitler ने पास किया था, क्यों, ताकि वो अपने आपको या dictator की position पे क्या कर सके, establish कर सके, parliament को क्या कर दिया, sideline कर दिया, and started rule by decree, तो enabling act पर question आएगा, who was, हजलमर सैच, हजलमर सैच पर question आता है, तो वो आप से बनना चाहिए, हजलमर सैच पर question अगर आता है, कि हजलमर सैच कौन थे, और economist थे, appoint किसने कर आता है, Hitler ने, economic reconstruction के लिए, वो सारी चीज़े, getoization पर भी question आएगा, what do I understand by getoization, तो आप क्या करते हैं, जब किसी एक group को, when you are forcing them to leave in a specific particular area, ठीक है, जहां पर poor amenities होती है, कोई facilities के नाम पर कुछ नहीं होता था, वो getoization हो गया, junk wall पर question आएगा, फिर एक, junk wall पर question क्या आएगा, कि what do I understand by junk wall, तो एक organization थी, जो youth के लिए बनी थ थी दियाने, सारी चीज़े हमने discuss करी, एक भी चीज़ ऐसी नहीं है, जो मैंने discuss नहीं करी और फिर आपको question दे रहा हूँ, तो धियान रखना है, junk wall, फिर hitler youth, hitler youth पर question आएगा, जैसे junk wall पर, विसे hitler youth पर आएगा, and over undesirable in Nazi Germany, Nazi Germany undesirable किसे consider किया जाता था, फिर simple सा लिखने को जाएगा, explain the term undesirable under Nazis, तो वो सारी चीज़े, ये सारे questions हैं, जो आपको attempt करना है, जो मैंने आपको questions यहां से दिया, आपको recall करना है, और आपको बनना चाहिए, ठीक है, chapter पूरा पड़ा है, तो ये सारे questions जितने भी discuss किये, सारे questions बनना चाहिए, clear है, इसी के साथ हमारा chapter पू नोर्स चाहिए, तो आप हमारी official website पर visit कर सकते हैं, और हमें बताइएगा जरूर कि आपको chapter समझ में आया, अच्छे से नहीं आया, कैसा लगाए, clear है, comment section में we will be waiting for them, for your comments, clear, तो अब next chapter हम नया chapter start करेंगे, history में ही start करेंगे, thank you, thank you very much.